Hey champs, welcome back to a new video of organic heuristic series. और आज के इस वीडियो में हम लोग को एल्डिहाइड और Ketone के केमिकल रिएक्शंस देखने थे, तो बिना कोई देरी के वीडियो स्टार्ट करते हैं। और इससे पहले कि हम लोग इसके रिएक्शंस देखें, हम लोग को कुछ थियरी पॉइंट्स देखने हैं केमिकल रिएक्शन में, उसको देखते हैं। ठीक है, सबसे पहली चीज़ आपको यहाँ पे देखने को मिलती है कि जो एल्डिहाइड और Ketone है, आपको मैंने बताया था पिछली वीडियो में कि दोनों के पास कार्बोनिल फंक्शनल ग्रुप होती है। कार्बोनिल फंक्शनल ग्रुप किसको बोलते हैं? ये जो C double bond O group है, इसी को ये कार्बोनिल ग्रुप बोल रहे हैं और ये दोनों के पास होता है। आपने पहले देखा होगा कि जो केमिकल रिएक्शन है किसी भी चीज़ का, वो कौन डिटरमाइन करता है? उसका फंक्शनल ग्रुप। तो आप सोच सकते हो कि एल्डिहाइड और Ketone जो है वो दोनों अलग अलग फंक्शनल ग्रुप्स हैं, तो वो अलग प्रॉपर्टीज दिखाएंगे। लेकिन एल्डिहाइड और Ketone दोनों के पास जो ग्रुप है कार्बोनिल ग्रुप ही होता है, इसीलिए उनके केमिकल रिएक्शन सेम ही होते हैं, सिमिलर होते हैं। यही चीज़ यहाँ पे NCERT ने लिखी है और ये पॉइंट लोग कंफ्यूज कर सकते हैं जो अच्छे से पढ़ के जाएगा, उसको लगेगा ये फंक्शनल ग्रुप अलग होने पे तो केमिकल रिएक्शन अलग होता है, तो ये अलग ही दिखाएगा। लेकिन NCERT ने लाइन लिखी है क्योंकि दोनों के पास कार्बोनिल ग्रुप है, इसलिए ये सिमिलर केमिकल रिएक्शन दिखाते हैं। अब कैसे केमिकल रिएक्शन दिखाते हैं उसके ऊपर हम लोग बात करते हैं। सबसे पहली रिएक्शन जो हमें डिस्कस करनी है वो है न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन। अब समझो, अगर आपको याद है एल्कीन्स में, तो वहां पे हमने डिस्कस किया था कि alkenes majorly electrophilic addition reaction दिखाती हैं। क्यों? क्योंकि एल्कीन्स के पास अपना पाई बॉन्ड था, जिसके पास पाई बॉन्ड मतलब लूजली हेल्ड इलेक्ट्रॉन था। तो लूजली हेल्ड अगर इलेक्ट्रॉन किसी के पास है तो मतलब उसके पास इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है, तो उसके ऊपर कौन अटैक करना चाहेगा? जिसको इलेक्ट्रॉन चाहिए होगा। तो इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन वो दिखाता था, क्योंकि इलेक्ट्रोफाइल जो होता था उस पर अटैक कर पाता था इजीली, क्योंकि इलेक्ट्रोफाइल को क्या चाहिए? इलेक्ट्रॉन चाहिए। वैसे ही अगर आप कार्बोनिल ग्रुप को देखोगे तो वहां पे ऑक्सीजन के प्रेजेंस के कारण कार्बन पे एक पार्शियल पॉजिटिव चार्ज डेवलप हो जाता है। ठीक है, और इसी के कारण अब इस पे कौन अटैक करेगा? जिसके पास पॉजिटिव चार्ज है उसके पास कोई ऐसा अटैक करेगा जिसको पॉजिटिव चार्ज चाहिए होता है। तो आपको पता है उस वैसे स्पीसीज को हम लोग न्यूक्लियोफाइल्स बोलते हैं। न्यूक्लियोफाइल्स मतलब कि ऐसी स्पीसीज जिसको पॉजिटिव चार्ज पसंद। तो इसीलिए यहाँ पे जो रिएक्शन होता है वो न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन होता है। इतना सबको समझ में आएगा, बहुत कंसेप्चुअल चीज है। वही चीज मैंने यहाँ पे लिखी है कि जो इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन है वो एल्कीन्स दिखाती है, लेकिन न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन की अगर आप बात करोगे तो एल्डिहाइड Ketone दोनों ही आपके न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन दिखाती हैं। क्यों दिखाती है? क्योंकि उनके पास कार्बोनिल ग्रुप है। कार्बोनिल ग्रुप में ऑक्सीजन इलेक्ट्रोनेगेटिव होने के कारण कार्बन से इलेक्ट्रॉन खींचता है और एक पार्शियल पॉजिटिव चार्ज कार्बन पर डेवलप हो जाता है। समझ में आया ये चीज? अगर मान लो कभी कोई बेसिक क्वेश्चन पूछता है कि एल्डिहाइड Ketone इनमें से कौन सा रिएक्शन दिखाता है, उनमें से एक ऑप्शन होगा इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन, एक होगा electrophilic substitution reaction, nucleophilic substitution reaction और न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन। तो आपको आंसर टिक करना है न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन। ठीक है, ये मैंने समझा दिया आपको। अब आगे आओगे तो NCERT ने इसी चीज को कैसे समझाया है। NCERT बोलती है कि जो न्यूक्लियोफाइल है वो अटैक करता है electrophilic carbon of the polar carbonyl group. ठीक है, ये जो कार्बोनिल ग्रुप है ये पोलर है, मैंने आपको समझा दिया क्योंकि ऑक्सीजन इलेक्ट्रोनेगेटिव और चार्ज को खींच रहा है कार्बन से। तो इसको NCERT कह रही है कि जो न्यूक्लियोफाइल है किस पे अटैक कर रहा है? कार्बन पे, जिसके पास पॉजिटिव चार्ज है। और वैसे स्पीसीज उसको कैसा बोलोगे आप? उसको बोलोगे इलेक्ट्रोफिलिक कार्बन। ठीक है, जो चीज जिसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज होगा वो कैसा होगा? इलेक्ट्रोफिलिक होगा। क्यों? क्योंकि जो पॉजिटिव है वो इलेक्ट्रॉन चाहता होगा अपने पास, और जो इलेक्ट्रॉन चाहता है वो कैसा, उसको क्या बोलते हो? इलेक्ट्रोफाइल बोलते हो। इसलिए यहाँ पे कार्बन को इलेक्ट्रोफिलिक बोला गया है क्योंकि वो खुद पॉजिटिवली चार्ज यहाँ पे दिख रहा है, और क्योंकि वो खुद पॉजिटिवली चार्ज है तो उसको इलेक्ट्रॉन रिच पसंद होगा, इसीलिए यहाँ पे कार्बन को इलेक्ट्रोफिलिक मतलब इलेक्ट्रॉन लविंग बोला गया है। ठीक है, ये तो सिंपल चीज है, बस बोलने का तरीका है। या तो आप बोल दो कि न्यूक्लियोफाइल पॉजिटिव चार्ज कार्बन पे अटैक कर रहा है, या तो बोल दो कि न्यूक्लियोफाइल इलेक्ट्रोफिलिक कार्बन पे अटैक कर रहा है, दोनों एक ही बात है। अच्छा, उसके बाद अगर मैं आपको बोलता हूँ यहाँ पे हाइब्रिडेशन बताओ तो कार्बन की हाइब्रिडेशन क्या होगी? sp2 होगी।
लेकिन अटैक होने के बाद उसका हाइब्रिडेशन चेंज हो जाता है किसमें, sp3 में। वही चीज़ NCERT यहाँ पे बताती है कि जब न्यूक्लियोफाइल अटैक कर रहा होता है तब तो कार्बन की जो हाइब्रिडेशन है वो sp2 होती है, इसलिए ये प्लेनर होता है। और ये जो अटैक होता है वो परपेंडिकुलर होता है, या तो ऊपर से आएगा या तो नीचे से आएगा, और प्लेन के परपेंडिकुलर अटैक होता है। वही चीज़ मैंने यहाँ पे मार्क किया है कि जो अटैक है वो परपेंडिकुलर हो रहा है, लेकिन मेन चीज़ वो है कि अटैक होने के बाद ये हाइब्रिडेशन sp2 से चेंज हो रहा है किसमें, sp3 में। आपको दिख रहा है यहाँ पे कितने सिग्मा बॉन्ड है, चार सिग्मा बॉन्ड है, यहाँ पे आपके तीन ही सिग्मा बॉन्ड है, ठीक है, इसलिए हाइब्रिडेशन sp2 से sp3 हो गया। तो ये याद रखना है कि जब न्यूक्लियोफाइल का अटैक होता है उसके बाद जो इंटरमीडिएट बन रहा है उसमें हाइब्रिडेशन कैसा होता है, sp3 होता है, ठीक है। न्यूक्लियोफिलिक एडिशन में जो इंटरमीडिएट बन रहा है उसका हाइब्रिडेशन sp3 होता है, जो कि sp2 से चेंज होने के बाद बना होता है। उसके बाद ये जो इंटरमीडिएट बना इसका नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको हम लोग बोलते हैं टेट। ये तो पहला तो आपको दिख रहा है sp3 है तो टेट्राहेड्रल तो हो गई, तो इस चीज़ का कोई मतलब नहीं है कि, कि मैं आपको बताऊं कि टेट्राहेड्रल क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि sp3 है, ठीक है। अब ये इंटरमीडिएट इसको बोलते क्या है, इसको बोलते हैं हम लोग एल्कोक्साइड इंटरमीडिएट, ठीक है। वही चीज़ मैंने यहाँ पे हाईलाइट की है कि जो यहाँ पे इंटरमीडिएट बन रहा है उसको अगर मैं बोलूँ कि इनमें से nucleophilic addition reaction of aldehyde ketones में कौन सा इंटरमीडिएट बनता है, एक ऑप्शन होगा टेट्राहेड्रल एल्कोक्साइड इंटरमीडिएट, एकदम सही चीज। अगर मैं आपको बोलता हूँ कि न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन में क्या हाइब्रिडेशन चेंज होता है, तो हाँ चेंज होता है sp2 से sp, ठीक, इतना समझ में आ गया। न्यूक्लियोफाइल कहाँ अटैक कर रहा है, इलेक्ट्रोफिलिक कार्बन में अटैक कर रहा है। ये लाइन आपको याद नहीं करनी, आप जैसे देखोगे आपको समझ में आएगा हाँ न्यूक्लियोफाइल जो है वो पॉजिटिवली चार्ज कार्बन पर अटैक कर रहा है और पॉजिटिवली चार्ज चीज को हम लोग इलेक्ट्रोफिलिक ही बोलेंगे। तो ये जो अभी आपने देखा ये स्टेप वन देखा। तो अगर मैं आपको बोलता हूँ कि न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन कितने स्टेप्स में होता है, तो आप बोलोगे दो स्टेप में, स्टेप वन और स्टेप टू। स्टेप वन में क्या हुआ, न्यूक्लियोफाइल ने अटैक किया है, और यही ध्यान से देखो स्लो स्टेप है, तो आपको पता है जो स्लो स्टेप होता है वही रेट डिटरमाइन करता है, उसी के बारे में हम लोग नीचे बात करेंगे कि रेट कैसे पता करेंगे इस रिएक्शन में। तो पहली चीज आपने ध्यान दी कि ये दो स्टेप का रिएक्शन है, पहला स्टेप स्लो होता है जिसमें न्यूक्लियोफाइल अटैक कर, ठीक है। अच्छा, दूसरे स्टेप में क्या होगा, कुछ नहीं, यहाँ पे आपको दिख रहा है ऑक्सीजन के ऊपर नेगेटिव चार्ज है और आपको पता है कि नेगेटिव चार्ज स्पीसीज से न्यूट्रल स्पीसीज ज्यादा स्टेबल होता है, इसलिए इसको न्यूट्रलाइज करने के लिए ये मीडियम से एच प्लस ले लेता है और न्यूट्रलाइज हो जाता है, ठीक है। वही चीज NCERT यहाँ पे लिखती है कि अगले स्टेप में क्या होगा कि जो इंटरमीडिएट है वो प्रोटॉन कैप्चर कर लेगा मीडियम से और इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल हो जाएगा, ठीक है। तो अगर नेट रिजल्ट में आपको बोलूं क्या हुआ है, नेट रिजल्ट ये हुआ है कि यहाँ पे जो कार्बन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन था इसमें से एक बॉन्ड टूटा है, कार्बन पॉजिटिवली चार्ज था तो इस पर नेगेटिवली चार्ज स्पीसीज मतलब न्यूक्लियोफाइल आके अटैक हो गया, मतलब इस पर अटैच हो गया, तो आपको दिख रहा है कार्बन पे यहाँ पे न्यूक्लियोफाइल अटैच हुआ है, और जो नेगेटिवली चार्ज ओ नेगेटिव है उस पर आपका क्या हो जाएगा, पॉजिटिव चार्ज एच प्लस आके अटैच हो गया। तो ये आपको दिख रहा है कि मतलब जो नेट रिजल्ट है वो ये है कि आ, कार्बन ऑक्सीजन बॉन्ड के अक्रॉस एक तरफ न्यूक्लियोफाइल अटैच हो गया, एक तरफ आपका एच प्लस अटैच हो गया, ठीक है। तो ये मैंने आपको सारे थियरी पॉइंट बता दिए जो यहाँ से पूछ सकते थे। अब आते हैं हम लोग मेन कंसेप्चुअल पार्ट, इससे क्वेश्चन पूछने के चांस सबसे ज्यादा है और इससे दो AR के क्वेश्चन बन के आ सकते हैं, ठीक है, इसको ध्यान से समझना। अभी आपने बात की कि एल्डिहाइड Ketone दोनों ही सिमिलर रिएक्शन दिखा दें, क्यों? क्योंकि दोनों के पास कार्बोनिल ग्रुप, लेकिन सिमिलर रिएक्शन दिखा दें इसका मतलब ये थोड़ी कि रेट भी सेम होगा, रेट इनका अलग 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 होता है, मतलब रेट एक का ज्यादा होता है एक का कम होता है। तो किसका ज्यादा होता है किसका कम होता है, पहला क्वेश्चन ये। तो अगर मैं आपसे पूछता हूँ कि न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन में किसका रेट ज्यादा होता है, तो आप बोलोगे इजिली एल्डिहाइड का ज्यादा रेट होता है Ketone से। अब ये मैं ऐसे ही नहीं बोल रहा हूँ, इसको मैं आपको समझाता हूँ। देखो रेट डिटरमाइन करते समय मैंने बोला था कि ये जो स्लो स्टेप होता है इसमें न्यूक्लियोफिलिक का एडिशन होता है। अब मैंने आपको ऊपर बोला था कि जो स्लो स्टेप है उसमें क्या होता है, न्यूक्लियोफाइल का एडिशन होता है। तो ये जो स्टेप है यही डिटरमाइन करेगा आपका रेट कैसा होगा।
अब देखो, जब न्यूक्लियोफाइल अटैक कर रहा था उसने दो चीज देखी थी, ठीक है। एक कि कार्बन पे कितना पॉजिटिव चार्ज है, जितना ज्यादा पॉजिटिवली चार्ज कार्बन होगा उतना इजीली न्यूक्लियोफाइल अटैक करेगा, क्योंकि न्यूक्लियोफाइल को क्या चाहिए, पॉजिटिव चार्ज कार्बन चाहिए। तो एक तो रेट इस पर डिटरमाइन होगा कि जो कार्बन है वो कितना ज्यादा पॉजिटिव चार्ज है, इसी चीज को यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक रीजन लिखा हुआ है। दूसरा इस पर डिटरमाइन करेगा कि जो कार्बन के आसपास ग्रुप्स है वो कितना ज्यादा स्टेरिक हिंड्रेंस दे रही है। अगर ज्यादा बल्कि ग्रुप्स लगे होंगे तो ज्यादा स्टेरिक हिंड्रेंस होगा, तो न्यूक्लियोफाइल को आने में दिक्कत होगी, इसलिए रेट कम होगा, ठीक है। दूसरा ये रीजन हो सकता है, तो इसको बोल देंगे स्टेरिक रीजन, ठीक है। अब दोनों के अकॉर्डिंग हम लोग डिटरमाइन करेंगे कि एल्डिहाइड का ज्यादा होता है Ketone का। अभी मैंने बोल तो दिया आपको कि एल्डिहाइड का ज्यादा होता है, अब इस दोनों को इस पर अप्लाई करके देखेंगे। पहला बात करते हैं हम लोग स्टेरिक रीजन के बारे में। आपको पता है कि एल्डिहाइड के एक तरफ आपका आर ग्रुप लगा होता है जिसमें कोई भी एल्काइल चेन हो सकता है, और एक तरफ इसमें एच होता है, ठीक है। एक तरफ एच होगा ये तो पक्का एल्डिहाइड में, लेकिन Ketone में हर दोनों ही तरफ आपका आर ग्रुप होता है। तो अगर मैं आपसे पूछता हूं कि किस में कार्बन के दोनों तरफ बल्कि ग्रुप्स लगे हैं, तो आप बोलोगे Ketone में, क्योंकि Ketone के जो कार्बन है उसके दोनों तरफ आपको एल्काइल ग्रुप देखने को मिल रहा है। लेकिन एल्डिहाइड में ये पक्का है कि एक तरफ एच होगा, एक तरफ हो सकता है आर, लेकिन एक तरफ पक्का एच होगा। तो इसका मतलब बल्कि ग्रुप्स लगे हैं किसमें, Ketone में। इसी कारण न्यूक्लियोफाइल को आने में दिक्कत देगा कौन, Ketone, इसलिए Ketone का रेट कम होगा। एक तो ये आपने समझाया स्टेरिक रीजन से। दूसरा आपको समझाना था इलेक्ट्रॉनिक रीजन से। अब आपको पता है कि ये जो आर ग्रुप होता है वो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग होता है, ठीक है, वो कार्बन को इलेक्ट्रॉन देता है, ठीक है। आपने पढ़ा है आई प्लस आई इफेक्ट से, हाइपर प्लस एच इफेक्ट से देता है इलेक्ट्रॉन। तो जितना ज्यादा आर ग्रुप होगा मतलब वो उतना ही ज्यादा इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा कार्बन को, जो कि यहाँ पे हल्का सा पार्शियल पॉजिटिव चार्ज लेके बैठा है। अब आपको पता है कि न्यूक्लियोफिलिक अटैक उतना ज्यादा होगा जितना कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज ज्यादा होगा, ठीक है, क्योंकि न्यूक्लियोफाइल को क्या चाहिए, पॉजिटिव चार्ज चाहिए। अब अगर ये जो आर ग्रुप आपने लगा रखा है इसने इलेक्ट्रॉन दे दिया कार्बन को, तो उसका तो जो, जो पार्शियल पॉजिटिव चार्ज है वो कम हो जाएगा, कम हो जाएगा तो न्यूक्लियोफाइल अटैक करना नहीं चाहेगा। और आपको दिख रहा है कि Ketone के केस में दो दो आपके आर ग्रुप्स लगे हुए हैं, तो ये ज्यादा इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा कार्बन को और इस पर जो पार्शियल पॉजिटिव चार्ज है वो कम हो जाएगा। लेकिन इसमें एक ही लगा है तो ये उतना ज़्यादा इलेक्ट्रॉन डोनेट नहीं करेगा कार्बन को, इसलिए इसमें बचा रहेगा पॉजिटिव चार्ज। इसीलिए इलेक्ट्रॉनिक रीजन के कारण भी कीटोन्स का न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन की तरफ रेट जो है वो कम होता है। तो इसी चीज़ को NCERT क्या समझाती है कि Ketone में रेट क्यों कम होता है। पहला ये बोलती है कि दो रिलेटिवली लार्ज सब्स्टिट्यूएंट्स लगे होते हैं कीटोन्स में जो कि न्यूक्लियोफाइल की अप्रोच को हिंडर करते हैं, ठीक है। और दूसरा ये लिखती है कि जो दो एल्काइल ग्रुप्स लगे हैं Ketone में वो इलेक्ट्रोफिलिसिटी ऑफ कार्बोनिल कार्बन को कम करती है एज कंपेयर टू एल्डिहाइड, ठीक है। मैंने आपको ये चीज़ समझा दिया, तो ये ए आर क्वेश्चन बन के यहाँ पे आ सकता है, आपको देख लेना है। याद इतना रखना है कि एल्डिहाइड का रेट न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन की तरफ ज़्यादा होता है, क्यों? क्योंकि उसमें स्टेरिक हिंड्रेंस कम है जब न्यूक्लियोफाइल अटैक कर रहा है। दूसरा उसमें इलेक्ट्रॉनिक रीजन के कारण जो पार्शियल पॉजिटिव चार्ज है वो उतना कम नहीं होता है जितना कीटोन्स में हो जाता है, क्योंकि उसमें दो दो एल्काइल ग्रुप्स आपके लगे रहते हैं। ये चीज़ आपको यहाँ पे समझानी है। तो इससे आपको समझ में आया कि वो आपको एग्जाम में कैसे क्वेश्चंस बना के दे सकते हैं। वो आपको चार ऑप्शन दे देंगे और बोलेंगे कि बताओ इनमें से कौन सबसे ज़्यादा न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन जल्दी दिखाएगा, या फिर पूछ लेंगे कौन सबसे स्लो न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन दिखाएगा। ऐसे क्वेश्चंस आपको आ सकते हैं और दोनों में आपको अप्लाई क्या करना है, स्टेरिक हिंड्रेंस का कंसेप्ट या फिर इलेक्ट्रॉनिक रीजन का कंसेप्ट, जो, जो कि मैंने आपको समझा दिया। बेसिकली आपको याद रखना है बस इतना कि न्यूक्लियोफिलिक एडिशन उतना ज़्यादा होगा जितना स्टेरिक हिंड्रेंस कम होगा, या फिर जितना जो डोनेटिंग ग्रुप्स हैं, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप्स है वो कम होंगे तो उतना ज़्यादा न्यूक्लियोफिलिक एडिशन ज़्यादा होगा, ठीक है।
नीचे आते हैं, नीचे आपको एग्जांपल 8.3 में एक क्वेश्चन देखने को मिलता है जहाँ पे इन्होंने बोला है कि मुझे बेंजल्डिहाइड और प्रोपेनल में, ठीक है, मैंने यहाँ पे नीचे बना दिया है, बेंजल्डिहाइड में और प्रोपेनल में बताओ कौन ज़्यादा तेज रिएक्शन दिखाएगा न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन की तरफ, ठीक है। तो मैंने आपको बोला था सिंपल देखो कि, अ, कैसे चेक करना है आपको। तो मैंने आपको बोला था दो तरीका चेक करने का, एक तो देख लो कि कौन पॉजिटिव चार्ज जो कार्बन पर डेवलप होगा उसको कम कर रहा है, तो जो ज़्यादा कम करेगा वो उतना स्लो एडिशन रिएक्शन दिखाएगा। तो अगर आप यहाँ पे बनाते हो तो इस पर पॉजिटिव चार्ज यहाँ पे आएगा, इसको मैं बना के दिखाता हूँ, तो यहाँ पे बनाया NCERT ने, तो इस पर पॉजिटिव चार्ज मान लो यहाँ पे डेवलप होता है, इस पर पार्शियल पॉजिटिव चार्ज यहाँ डेवलप होगा जब आप बेंजल्डिहाइड की बात करोगे, और वैसे ही जब आप प्रोपेनल की बात करोगे तो यहाँ पे भी पार्शियल पॉजिटिव चार्ज डेवलप होगा, ठीक है। अब देखो यहाँ पे जो बेंजीन लगा है ये रेजोनेंस के कारण, अ, अपने कार्बन पे ये जो, अ, पार्शियल पॉजिटिव चार्ज है उसको कम करेगा, और यहाँ पे ये आपके प्लस आई इफेक्ट के कारण कम करेगा। तो कौन ज़्यादा कम करता है? आपको पता है कि जो आपका रेजोनेंस इफेक्ट है वो ज़्यादा स्ट्रांग होता है, इसलिए ज़्यादा कम करेगा एज कंपेयर टू आपके, अ, प्रोपेनल में। और क्योंकि आपके बेंजल्डिहाइड में ज़्यादा पॉजिटिव चार्ज कम हो रहा है तो न्यूक्लियोफाइल को क्या चाहिए था? प्लस चार्ज चाहिए था। अब वो जा-, क्योंकि वो कम हो चुका है प्लस चार्ज की डेंसिटी, तो न्यूक्लियोफाइल अटैक करना नहीं चाहेगा, इसीलिए आपका बेंजल्डिहाइड स्लो रिएक्शन दिखाता है एज कंपेयर टू प्रोपेनल, ठीक है। वही चीज़ NCERT यहाँ पे लिखती है कि जो पोलैरिटी ऑफ कार्बोनिल ग्रुप है वो ज़्यादा कम हो जाती है इन बेंजल्डिहाइड, क्यों? बिकॉज ऑफ रेजोनेंस, ठीक। तो ये A/R क्वेश्चन बन के आ सकता है। पहला एसर्शन दे देंगे कि benzaldehyde shows less reactivity towards nucleophilic addition reaction as compare to propanal, ये एसर्शन हो गया। रीजन क्या हो जाएगा? Because the polarity of carbonyl group is much more reduced in benzaldehyde due to resonance. ये आपका A/R क्वेश्चन ऐसे इजीली बन के आ सकता है। आपने कंसेप्ट इसमें यही लगाया कि दो चीज़ें हो सकती थी, एक आपका स्टेरिक हिंड्रेंस, दूसरा आपका इलेक्ट्रॉनिक रीजन। अगर आप स्टेरिक हिंड्रेंस में भी देखोगे तब भी आपको दिख रहा है कि जो फिनाइल ग्रुप है ज़्यादा बल्कि ग्रुप है, तो उसमें भी दिक्कत देगा ही। दूसरा आपने मेन अच्छा जो यहाँ पे इंपॉर्टेंट रीजन था वो था आपका रेजोनेंस वाला, क्योंकि यहाँ पे जो बेंजल्डिहाइड है उसमें रेजोनेंस के कारण इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम कर रहा है कार्बन पे, और क्योंकि प्रोपेनल में आपका प्लस आई इफेक्ट के कारण कम करेगा तो आपको पता है कि जो रेजोनेंस इफेक्ट है वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है, इसलिए वो ज़्यादा कम करेगा। और जो ज़्यादा कम करेगा न्यूक्लियोफाइल को क्या चाहिए? पॉजिटिव चार्ज चाहिए। अब पॉजिटिव चार्ज ही कम हो गया तो वो अटैक नहीं करना चाहेगा in benzaldehyde as compare to propanal, ठीक है। यही रीजन है इसका रेट ऑफ रिएक्शन कम होने का, ठीक है। ये अच्छा क्वेश्चन था, ये आपका बन के आ सकता है एग्जाम में, इसको ध्यान देना। तो अपने रिएक्शन कॉपी भी चलते हैं और सबसे पहला रिएक्शन देखते हैं। तो लास्ट के कुछ वीडियोज में हमने जहाँ तक कंप्लीट कर लिया था, आज हमें 13 नंबर रिएक्शन से देखना था, ठीक है। सबसे पहला आपको दिख रहा है कि यहाँ पे एक कार्बोनिल ग्रुप है जो कि एल्डिहाइड से हो सकता है या फिर Ketone का हो सकता है। इसमें रिएक्शन आपको दिख रहा है कि सी एन नेगेटिव का यहाँ पे रिएक्शन हो रहा है इसके साथ, कार्बन ग्रुप के साथ। तो पहले स्टेप में कुछ बन रहा है और उसके बाद हम लोग उसमें H प्लस डाल रहे हैं तो सेकंड स्टेप में कुछ बन रहा है। तो दोनों में क्या क्या बन रहा है वो हमें बताना है। अब देखो ऐसे रिएक्शन हमने ऑलरेडी कर लिया है, जहां पे भी पार्शियल पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज डेवलप होता है उसमें हम लोग क्या करते हैं, पॉजिटिव वाले के साथ नेगेटिव पार्ट जोड़ देते हैं और नेगेटिव वाले के साथ प्लस वाला पार्ट जोड़ देते हैं। तो वही करते हैं यहाँ पे, कुछ नहीं करना है आपको। जब भी ऐसा क्वेश्चन, क्वेश्चन दिखे आपको क्या करना है, एक बॉन्ड तोड़ना है। आपको पता है ओ पे आएगा पार्शियल नेगेटिव चार्ज, कार्बन पे आएगा पॉजिटिव चार्ज, ठीक है। एक बार आपने चार्ज डेवलप कर दिया, अब आपको क्या करना है, पॉजिटिव वाले के साथ नेगेटिव पार्ट जोड़ देना है। तो यहाँ पे आपका पहले स्टेप में क्या बनेगा, सी ओ नेगेटिव वैसा ही रहेगा और यहाँ पे आपने जोड़ दिया क्या, सी एन, ठीक है। अब अगर याद है आपको मैकेनिज्म जो अभी मैंने दिखाया था, उसमें मैंने आपको दिखाया था कि पहले स्टेप में आपका बनता है एल्कोक्साइड इंटरमीडिएट। तो आपको दिख, दिख रहा है कि पहले स्टेप में आपने क्या बनाया, एल्कोक्साइड इंटरमीडिएट बनाया। अब इसमें आप क्या करोगे, कुछ नहीं, नेगेटिव वाले के साथ आप प्लस वाले जोड़ दोगे। यहाँ पे इन्होंने इसको दो स्टेप में कराया ताकि ये आपको समझा पाए कि यहाँ पे बीच में क्या बनता है, एल्कोक्साइड इंटरमीडिएट बनता है। उसके बाद जब आपने देखा था उसमें क्या करता है, मीडियम से प्रोटॉन ले लेता है और चार्ज स्पीसीज से न्यूट्रल स्पीसीज में कन्वर्ट हो जाता है। तो वही यहाँ पे होगा आपका फाइनली क्या होगा कि ओ पे आपका जुड़ जाएगा एच और यहाँ पे आपका सी एन तो था ही पहले। तो इसको क्या बोलते हैं, इसको, इसका नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको बोलते हैं हम लोग साइनोहाइड्रिन, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं हम लोग, साइनोहाइड्रिन बोलते हैं, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट। तो इस सेक्शन में आपको क्या क्या देखना है, जैसे ही आपको दिखे कोई कार्बोनिल ग्रुप, इसमें क्या क्या हो सकता है रिएजेंट, वो आपको मैं अभी NCERT खोल के दिखाता हूँ। अगर आपको सी एन नेगेटिव दिखता है तो आपको पहले स्टेप में बनाना है, मान लो ए और बी करके दिया है, मान लो अगर सीधे दिया है कि मुझे फाइनल प्रोडक्ट बनाओ, तो आप क्या करोगे, कुछ नहीं, पाई बॉन्ड तोड़ोगे, ओ पे आपने डाल दिया नेगेटिव चार्ज, कार्बन पे डाल दिया पॉजिटिव चार्ज। आपको पता है ऐसे ही टूटेगा क्योंकि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी किसका ज़्यादा होता है, ऑक्सीजन का ज़्यादा होता है। उसके बाद नेगेटिव चार्ज स्पीसीज पे पॉजिटिव को जोड़ दोगे, पॉजिटिव वाले पे नेगेटिव को जोड़ दोगे, तो आपको पता है सी एन नेगेटिव है तो उसको आपने जोड़ दिया कार्बन पे, तो यही आपने बनाया था यहाँ पे एल्कोक्साइड। उसके बाद H प्लस को आपने जोड़ दिया किस पे, नेगेटिव वाले पे, तो यहाँ पे आपका बन गया ये साइनोहाइड्रिन। ये आपको ध्यान रखना है कि किसका नाम क्या है। तो पहले आपका इंटरमीडिएट जो बना वो है आपका टेट्राहेड्रल एल्कोक्साइड इंटरमीडिएट, और आपका जो फाइनल प्रोडक्ट बना वो बना साइनोहाइड्रिन, ठीक है। इसको NCERT से खोल के देखते हैं, NCERT क्या क्या लिखती है इसके बारे में। तो पहला तो मैं आपको बताता हूँ कि क्या क्या रिएजेंट आपको देखने को मिल सकता है। पहला वो क्या कर सकते हैं, आपको कोई भी एल्डिहाइड Ketone दे देंगे और उसका रिएक्शन आपको बोल देंगे एच सी एन के साथ करवा दो। आपको पता है एच सी एन क्या क्या देगा, एच प्लस और सी एन नेगेटिव, तो उसमें आपको सेम वही चीज़ करनी है जो भी मैंने आपको बताया। अब दिक्कत क्या है कि NCERT लिखती है अगर आपने प्योर एच सी एन ले लिया तो रिएक्शन तो हो जाएगा, लेकिन रिएक्शन बहुत स्लो होगा। वही चीज़ लिखती है, ये जो रिएक्शन होगा अगर प्योर एच सी एन आप लेते हो बहुत स्लो रिएक्शन होगा। इसलिए हम लोग क्या करते हैं, इस एच सी एन का रिएक्शन पहले हम लोग एक बेस के साथ करवा देते हैं और इससे हम लोग को जो सी एन नेगेटिव मिलता है वो ज़्यादा स्ट्रॉन्गर न्यूक्लियोफाइल होता है, ठीक है। वही चीज़ यहाँ पे आपको दिख रही है कि एच सी एन का रिएक्शन यहाँ पे ओ एच नेगेटिव जो कि एक बेस से आया होगा उसके साथ करवाया गया, और उसके बाद जो यहाँ सी एन नेगेटिव डेवलप हुआ है वो ज़्यादा स्ट्रॉन्गर न्यूक्लियोफाइल है एज कंपेयर टू उस सी एन नेगेटिव के जो कि आपको डायरेक्टली एच सी एन मतलब एक वीक एसिड से जो आपको सी एन नेगेटिव मिलता उससे ज़्यादा बेटर न्यूक्लियोफाइल आपका होता है जब आपको एक सॉल्ट से मिलता है। वही चीज़ NCERT यहाँ लिख रही है कि ये जो आपको सी एन नेगेटिव मिल रहा है एक बेस से कैटलाइज करवाने के बाद एच सी एन को, वो ज़्यादा स्ट्रॉन्गर न्यूक्लियोफाइल होता है as compare to H C N से जो डायरेक्टली आपको सी एन नेगेटिव मिल रहा है। क्यों बता दिया मैंने, क्योंकि एच सी एन आपका एक वीक एसिड है और जो आपका यहाँ पे एसिड और बेस रिएक्शन से जो बन रहा होगा सॉल्ट बन रहा होगा, और सॉल्ट से जो सी एन नेगेटिव निकल रहा है वो ज़्यादा एक स्ट्रॉन्गर न्यूक्लियोफाइल होता है, ठीक है। तो ये आपका एक अच्छा ए आर क्वेश्चन बन के आ सकता है कि इस रिएक्शन में जहाँ पे हम लोग कार्बोनिल ग्रुप में एच सी एन का एडिशन करवा रहे हैं, हाइड्रोजन साइनाइड का एडिशन करवा रहे हैं, इसमें हम लोग प्योर एच सी एन नहीं लेते हैं। क्यों, रीजन क्या होगा? रीजन आपको दो तरीके से दे सकते हो। एक की जो एच सी एन से सी एन नेगेटिव निकल रहा है वो एक वीक न्यूक्लियोफाइल है, और इसी न्यूक्लियोफाइल को स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए हम लोग इसका रिएक्शन बेस के साथ करवाते हैं ताकि उसमें जो सॉल्ट बनेगा फिर उससे जो सी एन नेगेटिव निकलेगा वो ज़्यादा स्ट्रॉन्गर न्यूक्लियोफाइल, ठीक है। समझ में आ गई चीज़। तो अब ये रीजन क्या क्या दे सकते हैं, आपको डायरेक्टली एच सी एन दे सकते हैं, यहाँ भी आपको सेम चीज़ करवानी है। दूसरा आपको क्या कर सकते हैं, वो एच सी एन का रिएक्शन जैसे इन्होंने बेस के साथ करवाया तो आपको एच सी एन और ओ एच नेगेटिव दोनों लिख के दे सकते हैं। इसमें भी आपको करवाना क्या है, वही नेगेटिव चार्ज पॉजिटिव चार्ज कर देना है कार्बन और ओ पे, उसके बाद नेगेटिव के साथ पॉजिटिव जोड़ दो, पॉजिटिव के साथ नेगेटिव, ठीक है। या यहाँ पे इन्होंने रिएक्टेंट लिख के दे दिया आपको। दूसरा आपको ये प्रोडक्ट लिख के दे सकते हैं सी एन नेगेटिव और एच टू, उसमें भी आपको सेम चीज़ करवानी है। अब इसी का ये जो आपने देखा एच और ओ एच नेगेटिव का, इन्होंने यहाँ पे ओ एच नेगेटिव डायरेक्टली दे दिया था बेस से, या तो ये पूरा बेस भी लिख के दे सकते हैं आपको एच और एन और क्या लिख के दे सकते हैं आपको, ये ये भी लिख के दे सकते हैं कि इन्होंने सॉल्ट लिख दिया जो आपका बनेगा यहाँ पे एच और एन के रिएक्शन का एन बनेगा, तो एन और एच टू लिख के दे सकते हैं, ठीक है। यहाँ से आपका सी एन नेगेटिव आ गया, एच टू से आपका एच प्लस आ जाएगा। और फाइनली आपका ये भी लिख के दे सकते हैं, मतलब या तो एन को पूरा लिख दिया, एच टू से आपका एच प्लस लिख के रख दिया। तो किसी भी केस में आपको रिएक्शन सेम ही करवाना है जो कि मैंने अभी आपको दिखाया। क्या क्या बनता है इसमें, पहले स्टेप में आपका बनता है टेट्राहेड्रल इंटरमीडिएट जो कि एल्कोक्साइड आयन था, और उसके बाद आपका बनता है साइनोहाइड्रिन। तो ये नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको याद रखना। और जो A/R क्वेश्चन यहाँ से बन सकता था वो, वो भी मैंने आपको बता दिया कि प्योर एच क्यों यूज़ नहीं करते जब हम लोग कार्बोनिल ग्रुप का रिएक्शन हाइड्रोजन साइनाइड के साथ करवाते हैं। अब चलते हैं हम लोग अगले रिएक्शन पे, इसको मैं थोड़ा साफ कर लेता हूँ। हाँ, तो अगला रिएक्शन है आपका 14 नंबर रिएक्शन। जैसे आप 14 देखते हो तो आपको क्या दिख रहा है कि यहाँ पे कार्बोनिल ग्रुप है, इसका रिएक्शन NaHSO3 के साथ हो रहा है। NaHSO3 क्या है आपका, सोडियम हाइड्रोजन सल्फाइड है। क्या करना होगा इसमें, कुछ नहीं, वही चीज़, प्लस निकालो, नेगेटिव निकालो, प्लस को नेगेटिव के साथ जोड़ दो, नेगेटिव को प्लस के साथ जोड़ दो। तो ये करना इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपको यहाँ पे एक इंटरमीडिएट बनाना है, तो मोस्टली चांस है इस रिएक्शन में आपसे इंटरमीडिएट वो पूछे। अब देखो, अगर मैं आपको बोलता हूँ NaHCO3 है और इसको प्लस नेगेटिव में तोड़ो, तो आपके दिमाग में सबसे पहले आएगा कि मैं Na प्लस तोड़ देता हूँ, आएगा ये चीज़, क्योंकि अगर मैं आपको NaCl देता तो भी आप ऐसे ही तोड़ते हैं Na प्लस Cl नेगेटिव, और ये दिमाग में आना ही चाहिए, आएगा तभी आप सही से आपका अपना जो इंटरमीडिएट है वो बना पाओगे इसी कंसेप्ट। ये मैं आपको यहाँ पे आंसर निकालना सिखा रहा हूँ, ठीक है, ये असली मैकेनिज्म ऐसा नहीं होता है। अच्छा देखो, तो क्या करोगे आप, सबसे पहले आपने यहाँ पे बॉन्ड तोड़ा, नेगेटिव चार्ज ऑक्सीजन पे, इस पे प्लस चार्ज, ठीक है, इसको आपने कर दिया Na प्लस और HSO3 को आपने कर दिया नेगेटिव, प्लस को नेगेटिव के साथ जोड़ दो, नेगेटिव को प्लस के साथ जोड़ दो, तो कैसा दिखेगा आपका, सी ओ नेगेटिव वैसा का वैसा रहेगा, प्लस आपने जोड़ दिया किसके साथ, नेगेटिव वाले के साथ, तो यहाँ बन गया ओ एन ए, और प्लस के साथ आपने जोड़ दिया नेगेटिव, तो ये बन गया आपका एच एस ओ थ्री। तो एच एस ओ थ्री को आपको लिखना ऐसे नहीं है, आपको लिखना है इसको ओ एस ओ टू, ठीक है, ऐसा आपका बनेगा। अब जैसे ही आप ये बनाओगे ना, आपके दिमाग में आना चाहिए अरे ये तो रिएक्शन जो था इसमें जिसमें कार्बोनाइल ग्रुप के साथ सोडियम हाइड्रोजन सल्फाइड का रिएक्शन होता था, इसमें पहले तो हम लोग इंटरमीडिएट बना लेते थे, उसके बाद हम लोग प्रोटॉन का ट्रांसफर करवाते थे। तो कहाँ से कराओगे, कुछ नहीं, ये जो एच दिख रहा है इसको यहाँ पे भेज दो, इस एनओ को यहाँ पे भेज दो, तो आपका फाइनल प्रोडक्ट यहाँ पे बन जाएगा। तो कैसा दिखेगा final product, C C O N A को आपने नीचे भेज दिया तो ओ के साथ क्या आ गया, एच आ गया, और नीचे आ गया आपका ओ एस ओ टू। इस तरीके से अगर बनाओगे ना तो आपको ये रिएक्शन ज्यादा लंबे समय तक याद रहेगा, ठीक है। आपको याद क्या रखना है, जैसे मेरे को सोडियम हाइड्रोजन सल्फाइड दिखा, क्या करूंगा, कुछ नहीं, एक बॉन्ड तोड़ूंगा सीओ के भी, पार्शियल नेगेटिव चार्ज ऑक्सीजन पे डाल दिया, पार्शियल पॉजिटिव चार्ज कार्बन पे डाल दिया। उसके बाद NaH3 को मैं कैसे तोड़ूंगा, जैसे मेरे दिमाग में आएगा सबसे पहले Na प्लस और HSO3 नेगेटिव, प्लस आ गया Na पे, तो हमने उसको जोड़ दिया O के साथ, जो कि आपने यहाँ पे देखा, और नेगेटिव चार्ज आया था HSO3 पे, लेकिन उसको जोड़ते समय ध्यान ही रखना है कि उसमें OSO2H जोड़ना है, ठीक है। कुछ नहीं किया हमने, हमने यहाँ से एक O को आगे कर दिया, ये बन गया। तो ये आपका बनता है इंटरमीडिएट, पहला चीज। उसके बाद क्या करना होता है, इसमें होता है आपका यहाँ पे प्रोटॉन ट्रांसफर। प्रोटॉन का क्या होता है, बेसिकली यहाँ पे जो SO2 पे H है वो आ गया आपके O Na के पास, और Na यहाँ से उठ के नीचे आ गया, तो आपका ये बन जाता है। अब ये जो आपने यहाँ पे बनाया NCERT, इसका कोई डायरेक्टली नाम नहीं लिखती है, NCERT कहती है कि बाईसल्फाइड एडिशन कंपाउंड है, तो वो बस आप ध्यान रखो कि बाईसल्फाइड एडिशन कंपाउंड है। अब NCERT खोल के देखते हैं कि इसके बारे में क्या क्या चीज। पहला तो आपने क्या करवाया यहाँ पे, सोडियम हाइड्रोजन सल्फाइड का एडिशन करवाया, ठीक है। सोडियम हाइड्रोजन सल्फाइड क्या होता है, NaHSO3, SO3 होता है, ये आपको कैसे करवाना है मैंने आपको बता दिया पहले स्टेप में कैसे बनाओगे, ठीक। उसके बाद आपको मैंने बताया कि यहाँ पे क्या होता है, प्रोटॉन ट्रांसफर होता है, जिसके जिसके कारण यहाँ पे एच यहाँ पे आ गया और एन यहाँ पे चल जाता है, ठीक है। ये देखो यहाँ पे एक्सचेंज सा हो गया, ठीक। मैंने बताया था इसको क्या बोलते हैं, बाइसल्फाइड एडिशन कंपाउंड बोलते हैं। अब ये जो वो क्या पूछ सकते हैं आपको कि ये रिएक्शन दे देंगे कि मान लो कार्बोनिल कंपाउंड है, इसके साथ सोडियम हाइड्रोजन सल्फाइड का रिएक्शन कराया, फाइनली मेरा प्रोडक्ट बना आपका एक एक्स, ठीक है। आप बोल रहे हैं कि एक्स की इनमें से कौन सी प्रॉपर्टी सही है, तो दो प्रॉपर्टी आपको ध्यान रखनी है कि एक्स पहला तो क्रिस्टलाइन होता है और दूसरा ये वाटर सॉल्युबल होता है, ठीक है। याद रखो जो बाइसल्फाइड एडिशन कंपाउंड बनता है वो क्या होता है, क्रिस्टलाइन, और दूसरा वो वाटर सॉल्युबल होता है, ठीक है, इंपॉर्टेंट। उसके बाद NCERT यहाँ पे इनडायरेक्टली बहुत इंपॉर्टेंट चीज बताती है और डायरेक्टली नहीं बोलती है, ठीक है। NCERT यहाँ पे क्या लिख रही है कि ये जो आपने रिएक्शन देखा, आपको यहाँ दिख रहा है कि रिएक्शन इक्विलिब्रियम में है, तो ये अगर आप इस रिएक्शन में जो आप यहाँ कार्बोनिल ग्रुप ले रहे हो ये एल्डिहाइड का कार्बोनिल ग्रुप है, उसके लिए ये जो इक्विलिब्रियम है वो मोस्टली राइट हैंड साइड पे रहता है, मतलब इसका मतलब ये है कि प्रोडक्ट बनेगा अगर आप एल्डिहाइड ले रहे हो। और दूसरी लाइन NCERT ये लिखती है कि अगर आप यहाँ पे Ketone ले लेते हो तो स्टेरिक रीजंस के कारण, स्टेरिक हिंड्रेंस के कारण ये जो रिएक्शन है मोस्टली लेफ्ट साइड रहता है, मतलब कि प्रोडक्ट बनने में दिक्कत आती है और ये रिएक्शन मोस्टली आपके रिएक्टेंट साइड ही रह जाता है अगर आपने जो ये कार्बोनिल ग्रुप लिया है वो Ketone से लिया है। और अगर ये कार्बोनिल ग्रुप एल्डिहाइड का है तब ये रिएक्शन मोस्टली राइट साइड रहता है, मतलब ये प्रोडक्ट बनाता है। तो इसका अगर आप सही से इंटरप्रिटेशन देखो तो ये है कि मैं आपसे बोलता हूँ कि सोडियम हाइड्रोजन सल्फाइड के साथ रिएक्शन Ketone क्या दिखाते हैं, तो आप बोलोगे सारे नहीं दिखाते हैं, सिर्फ मिथाइल Ketone दिखाते हैं, मतलब कि एक तरफ दो आर ग्रुप होता है, एक जो आर ग्रुप होगा वो सी एच थ्री होगा। अगर ऐसा Ketone है तब वो दिखाएगा रिएक्शन, ठीक है। इसका रीजन क्या दोगे, ए आर क्वेश्चन बन के आ सकता है, रीजन क्या दोगे, बिकॉज ऑफ स्टेरिक रीजन, ठीक है। यही चीज आपने ऊपर भी डिस्कस किया था। तो ये जो आपने यहाँ लाइन दिखा ना, ये बहुत प्यारा ए आर बन के आएगा और बच्चों को समझ में आएगा क्या बोल रहे हैं कि इक्विलिब्रियम राइट साइड में है लेफ्ट साइड में है। तो अगर मैं आपसे मान लो पूछता हूँ कि मुझे बताओ कीटोन्स के लिए सोडियम हाइड्रोजन सल्फाइड का जब मैं रिएक्शन कराऊंगा तो इक्विलिब्रियम राइट साइड में रहेगा या लेफ्ट साइड में रहेगा, तो आपको ध्यान देना है कि अच्छा राइट साइड बोल रहा है मतलब प्रोडक्ट बना रहा है, तो हम लेकिन हमें पता है कि Ketone जो है ये रिएक्शन ऑलमोस्ट नहीं दिखाता है, इसमें सिर्फ एक ही है जो दिखाता है मिथाइल Ketone, मतलब ये रिएक्शन राइट साइड नहीं जाएगा लेफ्ट साइड जाएगा अगर मैं Ketone की बात कर रहा हूँ। उसका रीजन लिखा होगा स्टेरिक हिंड्रेंस, जो कि एकदम सही होगा। तो इस तरीके से आपको ए आर क्वेश्चन में सॉल्व करना है। वहीं पर अगर एल्डिहाइड की बात करेंगे तो उसके लिए लिखा होगा कि इक्विलिब्रियम जो है मोस्टली आपका राइट हैंड साइड रहता है, वो सही रहेगा। अब क्योंकि आप यहाँ पे देख पा रहे हो कि ये रिएक्शन मोस्टली एल्डिहाइड दिखा रहे हैं और कीटोन्स नहीं दिखा रहे हैं, इसीलिए हम लोग इस मेथड को यूज कर सकते हैं as a method of separation and purification of aldehyde. तो ये सही लाइन है। अगर कहीं पे आता है आपको कि जो सोडियम हाइड्रोजन सल्फेट के साथ रिएक्शन कार्बोनिल करवा रहे हैं, इसको हम लोग as a method of separation of aldehyde use कर सकते हैं, तो एकदम सही लिखा है वो। अब देखो एक इंपॉर्टेंट चीज जो कि लाइन मिस कर जाएंगे बच्चे, इसको NCERT ने दिखाया नहीं है लेकिन NCERT लिखती है कि अगर मैं ये जो आपका फाइनल प्रोडक्ट बना है इसमें फाइनली डाइल्यूट एसिड या डाइल्यूट एल्कली डाल देता हूँ, मतलब या तो आपको एच सी ओ प्लस लिख के दे दें, इसका मतलब क्या है डाइल्यूट एसिड है, तो क्या करना है आपको वापस से जो, जो आपका रिएक्टेंट था वही आपका बन के आ जाएगा। तो वही यहाँ पे लिख रहे हैं कि अगर हम लोग इसमें डाइल्यूट मिनरल एसिड से एल्कली डाल दें तो वापस से आपका कार्बोनिल कंपाउंड बन जाएगा, ठीक है, इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो अगर आपसे मान लो यहाँ तक बनवाते हैं, ठीक है, और उसके बाद यहाँ पे आगे लिख दिया एच थ्री ओ प्लस, तो आपको क्या करना है वापस से कार्बोनिल कंपाउंड जिससे आपने ये बनाया था वही लिख देना है आंसर, मतलब आपका फाइनल आंसर वही हो जाएगा। ये सेम चीज़ आप नीचे वाले रिएक्शन में भी देखो। अब चलते हैं हम लोग अगले रिएक्शन पे, ठीक है, फिफ्टीन नंबर रिएक्शन हमें देखना है। अब देखो अभी तक आपने ऊपर देखा कि मेरे को अगर कार्बोनिल ग्रुप दिया हो जो कि एल्डिहाइड का हो सकता है या फिर Ketone का हो सकता है। उसमें अगर HCN का रिएक्शन करवाना है हाइड्रोजन साइनाइड का, तो कैसे करना है, और अगर सोडियम हाइड्रोजन सल्फाइड का रिएक्शन करवाना है तो कैसे। अब हम लोग को देखना है कि अगर वही कार्बोनिल ग्रुप है, क्योंकि फिर एल्डिहाइड का हो सकता है, Ketone का हो सकता है, तो यहाँ पे उन्होंने डायरेक्टली लिख के दे दिया एल्डिहाइड Ketone, क्योंकि उसका इंपॉर्टेंस है कि जो फाइनल प्रोडक्ट बनेगा उसका क्या नाम बनेगा डिपेंड करता है कि आपका इनिशियल रिएक्टेंट क्या था, ठीक है, ये भी हम लोग देखेंगे। तो अगर आपका मान लो एल्डिहाइड दिया हुआ है और इसमें रिएक्शन किसके साथ हुआ है, अल्कोहल के साथ, और HCl गैस लिखा हुआ है यहाँ पे, ठीक है। तो अगर रिएजेंट में आपको अल्कोहल दिख जाए और HCl दिख जाए और रिएक्टेंट आपका या तो एल्डिहाइड हो या Ketone हो, तो समझ जाना है आपको कि इस सेक्शन में हमको क्या करना है, एसिटल या फिर कीटल बनाना है, ठीक है। अभी क्या नाम मैंने ये जो मैंने बोला इसका क्या मतलब है अभी देखेंगे। तो आपको सिंपल पहले ये समझना है कि रिएक्शन करना कैसे है, ठीक है, फाइनल आपको आंसर निकालना है। तो इसमें आप याद रखो कि जैसे ही आपको दिखे एल्डिहाइड या Ketone, आपको रीएजेंट दिखे अल्कोहल या HCl गैस, समझ जाना है इसमें मेरे को एसिटल, कीटल या फिर हेमी एसिटल, जो भी हेमी कीटल ये सब बनाना है, ठीक है। कैसे बनाते हैं, कुछ नहीं करना है, जो डबल बॉन्ड ओ होता है कार्बोनिल ग्रुप का उसको हटाओ और ओ आर जोड़ दो, जो भी आपको अल्कोहल का यहाँ पे ओ आर ग्रुप दिख रहा है वो जोड़ना है। अब अगर एक बार आपने अल्कोहल लिया है तो एक बार ओ आर डैश जोड़ोगे, अगर दो बार लिया है तो दोनों बॉन्ड हटा के आपको दो ओ आर डैश लगा देने। तो ऐसे समझ नहीं आएगा, मैं आपको करके दिखाता हूँ कैसे करना है। सबसे पहले इसको खोल के लिख लो, R C double bond O. करना क्या है, कुछ नहीं, आपको ओ हटा देना है यहाँ से। ओ हटाओगे तो दो आपका बॉन्ड बच रहा है, तो आपको दोनों बॉन्ड में कुछ ना कुछ लगाना है। क्या लगाना है, अगर एक मोल आर डैश ओ एच है तो आप एक बार ओ आर डैश लगाओगे, और दो मोल दिया है तो दो बार O R dash R R C H O आपने हटा दिया था तो उसमें दो बॉन्ड बचे। अब आपको करना क्या है दोनों बॉन्ड के साथ, मैंने बोला कि अगर आपका एक मोल अल्कोहल है तो आप एक ही बार ओ आर डैश जोड़ोगे, तो यहाँ पे आपने एक बार तो जोड़ दिया ओ आर डैश, दूसरे के साथ क्या जोड़ोगे तो दूसरे बार आप जोड़ोगे ओ एच, ठीक है। ये आपका क्या बनता है, इसको आप बोलते हो हेमी एसिटल। अब इस वर्ड का मतलब समझो, एसिटल क्यों आया, क्योंकि यहाँ पे जो इनिशियल रिएक्टेंट था वो एल्डिहाइड था। अगर यहाँ पे ये Ketone होता तो, तो आप यहाँ पे लिखते हेमी कीटल, ठीक है। दूसरा पॉइंट, हेमी कहाँ से आया, तो हेमी आप तब लगाओगे जब, जब आपको एक OH दिखे। अगर आपको एक भी OH नहीं दिख रहा है तो आप हेमी नहीं लगाओगे, ठीक है। उसी का हम लोग आगे देखते हैं। तो मैंने आपको बोला था कि अगर आपका एक मोल आर ओ एच के साथ रिएक्शन हो रहा है तो आप एक बार ओ आर लगाओगे, लेकिन आपको यहाँ पे दिख रहा है कि अगले बार फिर से बोला है कि आर ओ एच के साथ रिएक्शन कराओगे, तो अब आप क्या करोगे, आप इस ओ एच को हटा के वापस से ओ आर लगा दोगे, तो आपका फाइनल बन रहा है R C H O R dash, और आपने एक और जोड़ दिया तो आपका यहाँ पे ओ आर डैश और एक जुड़ गया। अब आपको क्या इसमें एक भी ओ एच दिख रहा है, नहीं दिख रहा है, तो अब आप हेमी वर्ड नहीं लगाओगे, लेकिन अभी भी आपका इनिशियल रिएक्टेंट तो सेम है, एल्डिहाइड ही है, इसलिए आप इसको बोलोगे एसीटल। आगे समझ में, तो नाम कैसे देना है ये समझ में आ गया। नाम आपको देना है डिपेंडिंग ऑन कि रिएक्टेंट क्या था। अगर आपका एल्डिहाइड था तो आप नेम में एसिटल लगाओगे। अब या तो वो हेमी एसिटल हो सकता है या तो सिर्फ एसिटल हो सकता है। हेमी कब लगाओगे, जब आपको एक ओ एच दिखे, मतलब अगर एक मोल अल्कोहल के साथ आपने रिएक्शन किया तो आप एक ही ओ आर डैश लगाओगे, जो कि आपने यहाँ पे किया था, तो दूसरा आपका बॉन्ड किससे फिल होगा, ओ एच से, तो इसको आप बोल दिया आपने हेमी एसिड। लेकिन अगर आपने यहाँ पे दो मोल आर डैश ओ एच ले लिया होता यहीं पे, तो आप सीधे सीधे आप ये फाइनल प्रोडक्ट बनाते जिसको आप क्या बोल रहे हो, एसिटल बोल रहे हो। पहचानना कैसे इस रिएक्शन को, कार्बोनिल ग्रुप दिख जाए चाहे एल्डिहाइड का Ketone का, रीएजेंट आपको दिख जाए अल्कोहल और एच सी एल गैस, तो आपको ये चीज करनी। अब ये तो आपने तब किया जब आपने मोनोहाइड्रिक अल्कोहल लिया था, मतलब आपने ले लिया मान लो C H three O H methanol, या आपने ले लिया ethanol C two H five O H, ये सारे आपके क्या है, मोनोहाइड्रिक अल्कोहल है, जिसमें ये आपका हो जाता ओ आर डैश ग्रुप, इसको आप जोड़ते। और मोनोहाइड्रिक क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि इस ग्रुप में सिर्फ एक ही ओ एच है, ये आपने देखा था जब आपने अल्कोहल चैप्टर किया था। लेकिन अगर आप ले लेते मान लो इथाइलिन ग्लाइकॉल, आपको पता है इथाइलिन ग्लाइकॉल एक डाईहाइड्रिक अल्कोहल है। अब देखते हैं इसका रिएक्शन करना कैसे है।
देखो सबसे पहले आप इसमें पहचानो कि ओ आर ग्रुप आपको कैसा दिख रहा है इसमें। अगर आप यहाँ से ये एच हटा दो तो आपको दिख रहा है ओ आर ग्रुप, ठीक, इसी को आपको जोड़ना है। कैसे जोड़ोगे आप, इसको बनाओ आर सी आर, मैंने बोला था आपको ओ हटा दो और जो दो बॉन्ड बच रहे हैं उसको ऐसा लिख दो। अब आपको इसमें क्या जोड़ना था, ओ आर ग्रुप, तो आपको दिख रहा है ओ, ओ आर ग्रुप ऐसा दिखेगा सी एच टू, और ये आपस में जुड़े हुए हैं ओ, और आपको दिख रहा है कि अच्छा यहाँ पे दो ओ पहले से आ रहे हैं तो इसको मेरे को सिर्फ जोड़ देना है। तो ये बन गया आपका फाइनल आंसर। ये क्या बना है, एसिटल या कीटल, तो आपको दिख रहा है कि इनिशियल रिएक्टेंट आपका कीटल, Ketone है, तो आपका जो फाइनल बनेगा वो कीटल ही बनेगा। और क्योंकि यहाँ पे इथाइलिन ग्लाइकॉल के साथ रिएक्शन हो रहा है इसलिए इसको बोलते हैं हम लोग इथाइलिन ग्लाइकॉल, ठीक है। इस तरीके से आपको नाम पता करना है। अब मान लो मैं इसी रिएक्शन में इथाइलिन ग्लाइकॉल के साथ रिएक्शन ना करा के मिथनॉल के साथ रिएक्शन करवाता, ठीक है, सी एच थ्री ओ एच, मतलब ये क्या हो गया, basically R O H group हो गया। इसमें क्या करते हैं, इसमें आपका फाइनल आंसर ये नहीं बनता, आपका आंसर बनता है इसमें आर सी आर ओ हटा के दो बॉन्ड खाली करते और फिर आप क्या जोड़ते, ओ आर ग्रुप जोड़ते, तो एक बार जोड़ते यहाँ पे ओ सी एच थ्री और फिर यहाँ जोड़ते ओ सी। अब इन दोनों में आपको डिफरेंस दिख रहा होगा, यहाँ पे जो आर ग्रुप्स थे ये आपस में जुड़े हुए थे क्योंकि ये पहले से जुड़े थे, लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं हुआ, यहाँ पे खाली है। तो ये जो बना आपका ये साइक्लिक कीटल बना है, लेकिन ये साइक्लिक कीटल नहीं है, ये आपको ध्यान देना है, ठीक है। ये चीज़ NCERT पे लिखती है, मैं आपको दिखा देता हूँ। और बनाना कैसे मैंने बता दिया, ओ हटाओ, फिर दो बॉन्ड खाली रहेंगे कार्बन के साथ, उसके साथ आप ओ आर जोड़ दो। अगर दो मोल दिया हुआ है, मान लो ऑप्शन में कहीं हेमी एसिटल है ही नहीं, ठीक है, एक ही बार लिखा है। अब ये पहचानना कैसे है, देखो, ऐसे क्वेश्चन में जहाँ डाउट आ सकता है कि एक मोल में क्या करना है, दो मोल में क्या करना है, इसमें ऑप्शन देखा करो। मान लो एक ही बार लिखा है आर ओ एच, ठीक है, और ऑप्शन में आपको हेमी एसिटल दिख रहा है, तो उस केस में तो आप हेमी एसिटल टिक करोगे। लेकिन मान लो कि एक बार आर ओ एच लिखा है, मतलब एक ही मोल दिया है, लेकिन ऑप्शन में कहीं हेमी एसिटल है ही नहीं, तो आप खुद का थोड़ी बनाओगे, तो फिर उस केस में आप एसिटल ही टिक करोगे। तो ये आपको ध्यान देना है खुद। अब आओ NCERT में क्या लिखता है वो देख। अब इसमें एक मैं बहुत प्यारा एक AR बताऊंगा, उसको देख लेना, बहुत बच्चे इसमें मिस करेंगे। उससे पहले हम लोग जो बेसिक पॉइंट्स अभी हमने डिस्कस कर लिया उसको NCERT से देख लेते हैं। सबसे पहला पॉइंट हमने देखा था कि अगर हम लोग one equivalent of monohydric alcohol लेते हैं तो उस केस में आपका हेमी एसिटल बन रहा है, अगर क्यों अगर इनिशियल रिएक्टेंट जो है आपका एल्डिहाइड है। लेकिन अगर इनिशियल रिएक्टेंट आपका Ketone होता उस केस में आपका हेमी कीटल बनता, ठीक है। बेसिक हेमी कब लगाओगे, जब एक OH आपको दिखे, नहीं दिख रहा है तो आप हेमी वर्ड यूज नहीं करो, मैंने बताया था। जैसे आपको यहाँ पे OH नहीं दिख रहा है तो आपने यहाँ पे हेमी वर्ड यूज नहीं किया। एसिटल या कीटल कब यूज करोगे, एसिटल तब करोगे जब एल्डिहाइड आपका इनिशियल रिएक्टेंट है, और कीटल तब करोगे जब आपका इनिशियल रिएक्टेंट Ketone हो। उसके बाद इंपॉर्टेंट चीज, मान लो अगर एक मोनोहाइड्रिक अल्कोहल है तो उस केस में चांस है कि हेमी एसिटल या हेमी कीटल बने, लेकिन अगर one mole of dihydric alcohol है तो उस केस में आपका हेमी हेमी नहीं आता है, ठीक है। अभी आपने देखा था अगर इसमें डाईहाइड्रिक है, एक ही मोल है, तो आपका ये एक ही मोल दो एच का सोर्स है, है ना। इस केस में आपका क्या बनेगा, सीधे सीधे आपका कीटल या एसिटल बनेगा, और ये दोनों ही आपके साइक्लिक प्रोडक्ट्स होंगे, ये आपको ध्यान देना इंपॉर्टेंट। साइक्लिक प्रोडक्ट्स बनता है जब भी आप डाईहाइड्रिक अल्कोहल यूज करते हो और उसमें कोई हेमी हेमी नहीं आता, क्योंकि इसमें एक ही मोल में दो एच आ रहे हैं, इसमें कोई भी आपका हेमी वाला प्रोडक्ट नहीं बनता। उसके बाद इसी को अलग अलग तरीके से लिखा है कि आपका जो हेमी एसिटल है वो एल्कोक्सी अल्कोहल है, लेकिन जो आपका एसिटल है वो जेम डाई एल्कोक्सी है, ठीक है। मतलब कि एक ही कार्बन पे आपके दो ओ आर ग्रुप लगे हैं, तो इसको बोलते हैं जेम डाई एल्कोक्सी। लेकिन इसमें क्या है, एक एल्कोक्सी ग्रुप है, एक अल्कोहल वाला ग्रुप है, इसलिए इसको एल्कोक्सी अल्कोहल बोल रहे हैं। बस बोलने का तरीका स्टेटमेंट पे आ जाएगा, आपको कंफ्यूज नहीं होना है, आपको बस पता होना चाहिए कि हाँ इसको ये बोलते हैं, इसको ये बोलते हैं, सब कुछ याद नहीं करना होता है। अगर पता है तो मान लो उस दिन स्टेटमेंट आया तो आप पढ़ के समझ सकते हैं हाँ ये सही बोल रहे हैं गलत बोल रहे हैं। तो हेमी एसिटल समझ जाओगे OH देखते ही। हेमी एसिटल को ही एल्कोक्सी अल्कोहल बोलते हैं, क्योंकि हेमी एसिटल में आपको पता है एक OH आता है, इसलिए इसमें एल्कोक्सी भी आएगा क्योंकि एक OR ग्रुप है और अल्कोहल भी आएगा क्योंकि एक OH ग्रुप। लेकिन एसिटल को आप अल्कोहल तो वर्ड यूज ही नहीं करोगे एसिटल में, क्योंकि इसमें अल्कोहल आ ही नहीं रहा, उसको आप बोलोगे जेम डायल्कोक्सी। जेम मतलब एक ही कार्बन पे दो OR ग्रुप। तो यहाँ वही चीज़ NCERT यहाँ लिखती है कि जेम डायल्कोक्सी को हम लोग एसिटल बोलते हैं। उसके बाद NCERT यहाँ लिखती है कि Ketone को अगर हम लोग इथाइलिन ग्लाइकॉल जो कि एक डाईहाइड्रिक अल्कोहल है उसके साथ रिएक्ट करवाएंगे तो यहाँ पे साइक्लिक प्रोडक्ट बनता है। अभी मैं बताया था आपको कि साइक्लिक प्रोडक्ट कब बन रहा है और साइक्लिक कब नहीं बन रहा है, ठीक है। साइक्लिक बनाने के लिए आपको डाईहाइड्रिक अल्कोहल लेना ही पड़ेगा, तभी आपका बन पाएगा। जैसे ये साइक्लिक नहीं है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे ये आपस में नहीं जुड़े हुए हैं। उसके बाद एक बहुत प्यारा क्वेश्चन जो उठ के आएगा और आप बहुत लोग मिस कर देंगे, वो ये है कि अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे हमने रिएजेंट में दो चीज़ यूज़ की थी, एक तो अल्कोहल और एक आपका HCl गैस। तो NCERT लिखती है कि ये जो आपका HCl गैस है इससे आपका प्रोटॉन निकलता है और ये ऑक्सीजन को प्रोटोनेट करवाता है। जो कार्बोनिल ग्रुप पे जो ऑक्सीजन है उसको ये प्रोटोनेट करवा देता है। अब प्रोटोनेट करवा देगा तो क्या होगा, उस पर एक प्लस चार्ज आएगा। अब ऑक्सीजन पे प्लस चार्ज आ गया तो अब मैंने आपको बताया था एक बार कि अगर मान लो आपसे कोई इलेक्ट्रॉन छीन रहा है तो आप आगे वाले से और छीनोगे, तो ऑक्सीजन पे प्लस चार्ज आने के बाद वो और ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव हो जाता है, ठीक है। तो वो कार्बन से और ज़्यादा इलेक्ट्रॉन खींचता है, कार्बन से और ज़्यादा इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन अगर खींचेगा तो इसमें जो पार्शियल पॉजिटिव चार्ज डेवलप होता था पहले वो और ज़्यादा बढ़ जाएगा, मतलब ये और ज़्यादा इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर हो जाएगा और न्यूक्लियोफाइल इस पर अच्छे से अटैक करना चाहेगा। वही चीज़ NCERT यहाँ पे लिखती है कि जो ड्राई हाइड्रोजन क्लोराइड है वो ऑक्सीजन को प्रोटोनेट करवा देता है और इसके कारण जो कार्बोनिल ग्रुप का कार्बन था उसकी इलेक्ट्रोफिलिसिटी बढ़ जाती है और जिसके कारण जो न्यूक्लियोफिलिक अटैक है वो ज़्यादा अच्छा हो पाता है, ठीक है, इंपॉर्टेंट। उसके बाद जो हमने ऊपर डिस्कस किया था कि अगर हम लोग ये फाइनल प्रोडक्ट में वापस से एच थ्री ओ प्लस या एक्वस एसिड या अल्कली डाल देते हैं तो वापस से जो आपका इनिशियल रिएक्टेंट था वही बन जाएगा। जैसे कि मान लो मैंने आपसे पूरा रिएक्शन करवाया जिसमें मैंने इनिशियल रिएक्टेंट से आपसे पहले ए बनवाया, फिर बी बनवाया और बोला कि जब मैंने बी में वापस से एच थ्री ओ प्लस डाल दिया तो मेरा सी बन रहा है, मुझे सी बताओ, तो सी वही होगा जो आपका इनिशियल रिएक्टेंट था, ये आपको ध्यान देना है। वही चीज़ NCERT यहाँ लिखती है कि अगर मैंने यहाँ पे एक्वस मिनरल एसिड के साथ हाइड्रोलिसिस करवा दिया तो मेरा वापस से एल्डिहाइड Ketone बन के आ जाएगा जिससे हमने स्टार्ट किया। वेरी इंपॉर्टेंट, यहाँ से क्वेश्चन बन के आएगा। लोग सोच रहे तो NCERT ने रिएक्शन दिया ही नहीं था, लेकिन NCERT यहाँ कुछ चीज़ थियरी में लिख के चली जाती है, ठीक है, ये आपको ध्यान देना। उसके बाद यहाँ चलते हैं एडिशन ऑफ अमोनिया देखते हैं। अब ये बहुत प्यारा रिएक्शन है, ठीक है, इससे क्वेश्चन आने के चांस बहुत ज़्यादा है। मतलब अगर इस पार्ट से क्वेश्चन बनाएंगे तो सबसे ज़्यादा चांस होता है या तो वो आपके एडिशन ऑफ अल्कोहल से पूछेंगे या फिर आपका addition of ammonia in its derivative. हाँ, तो चलते हैं हम लोग रिएक्शन कॉपी खोल के देखते हैं इसमें कैसे रिएक्शन पूछते हैं। सबसे पहले 17 नंबर रिएक्शन जैसे आप देखोगे तो आपको क्या दिखेगा कि यहाँ पे कार्बन ग्रुप है जो कि एल्डिहाइड का हो सकता है, Ketone का हो सकता है। इसमें रिएक्शन में आपको कुछ भी दिख सकता है ऐसा जिसमें एन एक आपको दिखेगा ही, ठीक है, या तो अमोनिया होगा या तो फिर उसके डेरिवेटिव्स होंगे कुछ। इसमें आपको कैसे पहले प्रोडक्ट बनाना है ये आपको बताना चाहिए, उसके बाद बाकी जो कंसेप्ट है वो देखेंगे। प्रोडक्ट कैसे बनाना है आप पहले सबसे पहले समझो कि अमोनिया जो है या फिर मैं उसके जो डेरिवेटिव्स है उसको सिंपल इस तरीके से लिख एन एच, ठीक है, कैसे लिख सकता हूँ एन एच टू जेड। अब ये जेड वेराई कर सकता है, या तो ये जेड एच हो तो एन एच टू एच क्या हो जाएगा, ये एन एच थ्री हो जाएगा, तो इसको अमोनिया बोल रहे हैं। या फिर इसमें जेड कुछ भी हो सकता है, आर ग्रुप हो सकता है तो उसको आप एमाइन बोलोगे, ठीक है, ओ एच होगा तो इसको हाइड्रोक्साइल एमाइन बोलेंगे, कुछ भी हो सकता है, वो हम लोग अभी टेबल में देखेंगे। लेकिन बेसिकली आप अमोनिया एन एच डेरिवेटिव्स को ऐसे लिख सकते हो एन एच टू और जेड से। रिएक्शन में आपको कैसे आंसर जब भी निकालना होगा तो क्या करोगे, कुछ नहीं, जो भी एन एच टू जेड आपने लिखा है उसमें से एच टू हटाना है, इससे आपको ओ हटाना है और डबल बॉन्ड से एन को जोड़ देना है। इसको मैं करके दिखाता हूँ, करके दिखाता हूँ तब समझ में आएगा। सबसे पहले तो आपने पहचाना रिएक्शन क्या है कि कार्बोनिल ग्रुप है, इसमें अमोनिया का रिएक्शन हो रहा है, ठीक। क्या बोलता है इसमें से आपको एच टू हटाना है, तो एच टू हटाने के बाद क्या दिखेगा आपको, एन एच, उसके बाद ये जो एन है इससे आपको जोड़ देना है कार्बन डबल बॉन्ड को, तो सी डबल बॉन्ड ओ आपने हटा दिया और जो आपने एच टू हटाने के बाद जो चीज़ निकाली है उसको यहाँ पे आपने जोड़ दिया, तो क्या बन गया आपका एन प्रोडक्ट। सबका नाम जो है मैं आपको फाइनली जब टेबल बताऊंगा तब दिखाऊंगा, या अभी आप समझो प्रोडक्ट बनाना कैसे। फिर यहाँ देखते हैं एन एच टू आर है, क्या करोगे, एच टू हटा दोगे, जो बचा उसमें एन से कार्बन डबल बॉन्ड को जोड़ दोगे, C double bond N R बचा है तो एन आर आपने जोड़ दिया। आगे चलते हैं, एच टू हटा दिया, ठीक है, एन के साथ जो एच टू है उसको हटाना है, एच टू हटा दिया, फिर जो बचा आपका एन ओ एच उसको आपने कार्बन डबल बॉन्ड के साथ जोड़ दिया एन, ठीक। आगे चलते हैं, यहाँ पे तो चलो दोनों एक ही जैसा था, एकदम सेम, चाहे किसका हटाते सेम ही चीज़ बनता। कभी कभी है कि दोनों में से अगर किसी एक को हटाओगे तो कुछ अलग बनेगा, दूसरे को हटाओगे तो कुछ और प्रोडक्ट बनेगा, तो कौन सा हटाना पड़ता है वो हम लोग अभी देखें। तो अभी आपने इसमें से एच टू हटा दिया, जो बचा उसको आप जोड़ोगे C C double bond C double bond N, ठीक है। आगे चलते हैं, अब यहाँ पे देखो इसमें तो एच टू है नहीं तो इसको तो हटाओगे नहीं, सिंपल यहाँ से एच टू आपने हटाया और जोड़ दोगे इसमें डबल बॉन्ड एन आपने जोड़ दिया, एच टू हटाने के बाद जो बचा है। आगे चलते हैं, यहाँ से देखो अब यहाँ पे आपको कोई एन एच टू कहाँ कहाँ दिख रहा है, सिर्फ एक जगह दिख रहा है, तो आपने यहाँ से एच टू हटा दिया, उसके बाद आप जोड़ दोगे तो carbon double bond N N H N O two दिख रहा है। आगे चलते हैं, अब यहाँ देखो यहाँ पे आपको डाउट आ सकता है, या तो मैं यहाँ से एच टू हटा सकता हूँ या तो मैं यहाँ से हटा सकता हूँ, किसको हटाऊंगा। अब अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे एन के पास होगा लोन पेयर, ठीक है, और ये लोन पेयर होगा इस कार्बन ऑक्सीजन के साथ रेजोनेंस में, तो पाई सिग्मा लोन पेयर, यहाँ रेजोनेंस है, लेकिन यहाँ पे रेजोनेंस नहीं है, तो इसीलिए आप इसको यूज करोगे ना कि, ठीक है, क्योंकि इसका लोन पेयर जो है वो डीलोकलाइज है, उसका एच टू आप नहीं लगा सकते। जब भी डाउट आए तो आप यहाँ देख लेना किसमें रेजोनेंस हो रहा है, जिसमें रेजोनेंस हो रहा है उस वाले एच टू को आप यूज नहीं करोगे। तो आपको अटैक कहाँ से करवाना है, इस साइड से अटैक करवाना है, तो यहाँ से आप एच टू हटा दो, ठीक है, और इधर से जोड़ दो, तो कैसा दिखेगा आपको, सी डबल बॉन्ड, यहाँ से आप जोड़ रहे हो तो एन, फिर N H C C double bond, ठीक है। ये कंफ्यूज मत होना कि भैया यहाँ डबल बॉन्ड ओ कैसे बच गया, इसको तो आपने जोड़ा है, डबल बॉन्ड ओ तो आपको इस जो आप जिसमें आप जोड़ रहे थे जो आपका कार्बोनिल कंपाउंड था उसका हटाना था, उसका आपने हटा दिया, बस आपको देखना था कि कौन सा एच टू लेना है, तो आपको पता चल गया कि यहाँ पे डीलोकलाइजेशन हो रहा है लोन पेयर का बिकॉज ऑफ रेजोनेंस, इसलिए आपने ये वाला एच टू यूज़ नहीं किया, आपको इधर से अटैक करवाना था, ये आपने कंफर्म किया, ठीक है। इस इस तरीके से आपने प्रोडक्ट बनाना, लेकिन हो सकता है वहाँ पे आपको वो नाम दे दे, तो नाम क्या है इन सारी चीज़ों का वो आपको पता होना चाहिए। जैसे आपको मान लो ये रिएक्टेंट लिख के ना दे, इनका नाम दे दे, ठीक है, तो वो भी आपको पता होना चाहिए। प्रोडक्ट का नाम दे दे आपको कि इनमें से कौन सा प्रोडक्ट बनेगा, ठीक है। आपको प्रोडक्ट बनाना तो आता है लेकिन उसका नाम नहीं आता तो आप आंसर टिक नहीं कर पाओगे। उसको देखने के लिए हम लोग टेबल खोलते हैं। सबसे पहले मैंने आपको बताया था कि जब भी आपको जेड पहचानना है तो जेड कैसे पहचानोगे, एन एच टू के अलावा जो भी है वो जेड है। वही चीज़ NCERT ने यहाँ पे जेड अलग से लिख के दिया है। जैसे कि अगर मैं बोलता हूँ एमोनिया है तो एमोनिया क्या होता है, एन एच थ्री है, एन एच थ्री को आप लिख सकते हो एन एच टू और एच, तो एन एच टू हटाने के बाद जो चीज़ दिख रहा है वो जेड है, ठीक है, वही चीज़ यहाँ पे लिखी हुई है। तो अगर कभी आपको पूछ सकता है कि इस चीज़ में कि हाइड्राजीन में बताओ जेड क्या है, तो सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए हाइड्राजीन होता क्या है। तो हाइड्रोजन होता है आपका एन एच टू एन एच, ठीक है। जेड कैसे पता करते हैं, एन एच टू हटाने के बाद हटा दो तो जो बचा आपका हाइड्रा जेड हो गया हाइड्रोजन का, तो वही यहाँ पे लिखा। इस तरीके से आप अपना जेड पहचान सकते हैं। पहली चीज़ तो ये हो गई। अब प्रोडक्ट बनाना कैसे है, जो भी आपका रिएजेंट दिया हुआ है उसमें से दो एच हटाना है, मतलब एच टू हटाना है, और आप अपना जो भी एन जेड बचेगा उसको जोड़ देना है। वही मैंने यहाँ पे दिखाया हुआ है, देखो एच टू यहाँ पे है, ये ओ लेके एच टू बन के वाटर बना के नीचे निकल जाएगा और आपका फाइनली जो एन जेड बच रहा है वो यहाँ पे कार्बन के साथ जुड़ जाएगा। आगे समझ में। उसके बाद प्रोडक्ट तो मैंने बना दिया था। अब हम लोग को नाम देखना है। सबसे पहले नाम, पहला नाम जो सबसे बेसिक नाम है एन एच थ्री अगर है उसको क्या बोलते हैं, अमोनिया बोलते हैं। इस केस में जो आपका ये बन रहा था जिसमें कार्बन और एन के बीच डबल बॉन्ड है और एन के साथ एच है अपना, ठीक है, इसको आप बोलते हो इमाइन। वहीं पे सेम चीज़ हो, कार्बन और एन के बीच डबल बॉन्ड है लेकिन एच जो है रिप्लेस हो गया आर से, इसको आप बोलोगे सब्स्टिट्यूटेड इमाइन। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका एक नाम है जिसको आप बोलते हो शिफ्ट बेस। क्वेश्चन आने का चांस बहुत ज़्यादा है। मान लो आप ये प्रोडक्ट बना लोगे और या फिर पूछ देंगे मान लो इनमें से कौन सा यूज़ करने पे, बहुत सारे ऑप्शंस आपको दे देंगे, एक बार अमोनिया दे देंगे, एक में एमाइन दे देंगे, हाइड्रोक्सिल एमाइन दे देंगे, हाइड्राजीन दे देंगे, पूछेंगे इनमें से कौन सा यूज़ करने पे हमें शिफ्ट बेस मिलेगा, तो ऑप्शन टिक करोगे आप एमाइन, ये पता होना चाहिए। इनमें से कौन सा यूज़ करने पे हमें एमाइन मिलेगा, तो ऑप्शन टिक करोगे आप अमोनिया। घुमा सकते हैं, इनमें से कौन सा यूज़ करने पे हमें सब्स्टिट्यूटेड एमाइन मिलेगा, एमाइन टिक करोगे। कौन सा यूज़ करने पे हमें ऑक्साइम मिलेगा, तो हाइड्रोक्सिल एमाइन टिक करोगे। हाइड्रोक्सिल एमाइन या तो लिख के दे सकते हैं या फिर आपको ऐसे बना के दे सकते हैं, तो आपको सब पता होना चाहिए कि इसका स्ट्रक्चर क्या है, किसका नाम क्या है, ठीक है, ये आपको याद करना पड़ेगा। हाइड्रोक्सिल एमाइन ये नहीं है, सॉरी ये तो प्रोडक्ट है, हाइड्रोक्सिल एमाइन आपका ये है, ठीक है। तो ये दो आपने देख लिया। अब देखते हैं हम लोग थर्ड नंबर। थर्ड में क्या है आपका, हाइड्रोक्सिल एमाइन के साथ जब रिएक्शन करवाएंगे तो क्या बनेगा, तो आपको याद होना चाहिए कि हाइड्रोक्सिल एमाइन के साथ बनता है आपका ऑक्साइम। तो ये तो प्रोडक्ट आप बना लोगे, तो इस प्रोडक्ट का आप बोलते क्या हो, ऑक्साइम बोलते हो, आपको पता होना चाहिए। जहाँ पे आपका कार्बन डबल बॉन्ड के साथ एन ओ एच जुड़ा है, समझ जाना है ऑक्साइम बना है। अब या तो वो आपको बना के दे देंगे कि रिएजेंट आपका ये है, या फिर आपको बोलेंगे कि हाइड्रोक्साइल एमाइन के साथ रिएक्शन है, तो हाइड्रोक्साइल एमाइन ऐसा दिखता है, आपको पता होना चाहिए। अब बहुत इंपॉर्टेंट हाइड्राजीन, हाइड्रोजन सबको पता होगा mostly, N H two N H two single bond को हम लोग क्या बोलते हैं, हाइड्राजीन बोलते हैं। इसका रिएक्शन कराओगे तो प्रोडक्ट तो बना लोगे। इसका नाम क्या होता है, तो कुछ नहीं करना है, सिंपल, जितने भी हाइड्राजीन से एंड हो रहे हैं उनको सिर्फ लास्ट में जीन हटा के जोन लगा देना है। तो हाइड्राजीन से जो फाइनल प्रोडक्ट बनता है वो आपका बनता है हाइड्राजोन। वैसे ही इसका नाम क्या है, कुछ नहीं, आपको दिख रहा है एन एच टू एन एच के भी सिंगल बॉन्ड है और इधर कुछ लगा हुआ है, तो कुछ नहीं बोलोगे आप इसको, सिंपल है, फेनाइल हाइड्राजीन, फिनाइल हाइड्राजीन। जितने भी जीन से एंड होने वाले रिएजेंट है उससे आप क्या बनाओगे, जोन लगा दोगे। तो जैसे आपने हाइड्राजीन से हाइड्रोजोन किया था वैसे ही आप फिनाइल हाइड्राजीन से फिनाइल हाइड्राजोन कर दोगे अपना प्रोडक्ट। मतलब रिएजेंट था आपका फिनाइल हाइड्राजीन और प्रोडक्ट बन गया आपका फिनाइल हाइड्राजोन। फिर आगे चलते हैं, इसका नाम देखते हैं, कुछ नहीं आपको दिख रहा है हाइड्राजीन वाला जो आपका ग्रुप है वो है यहाँ पे, तो बस आपको इसका नाम पता होना चाहिए। जैसे आपने यहाँ देखा था फिनाइल था, यहाँ पे आपका क्या है ये टू कॉमा फोर डाईनाइट्रोफिनाइल है, ठीक है। तो वही चीज़ यहाँ पे लिखी है two comma four dinitrophenyl hydrazine, ठीक। प्रोडक्ट क्या बनेगा आपका, कुछ नहीं, जीन हटाओ जोन लगाओ, तो ये बन गया आपका two comma four dinitrophenyl hydrazone, two comma four dinitrophenyl hydrazone, ठीक है, समझ में आ गया। <clears throat> लास्ट आपका बचा, ये तीन तो अब बहुत आसान है, बस आपको हाइड्रोजन कौन सा ग्रुप होता है पता होना चाहिए। एन सिंगल बॉन्ड एन दिखे आपका हाइड्रोजन हो गया, ठीक है, उसे फाइनल प्रोडक्ट कैसे बनाना बता दिया मैंने। अब देखना है आपको ये, ये जो आपने रिएक्टेंट यूज़ किया है इसका नाम क्या है, इसका नाम है सेमी कार्बाजाइड, ठीक है। जैसे आपको दिखे ये ग्रुप समझ आने क्या है, सेमी कार्बाजाइड है। जहाँ पे आप देख सकते हो कि जो हाइड्रोजन वाला हम लोग देख रहे थे ऊपर ये ग्रुप में, इसमें आपका सी ओ एन एच टू लगा हुआ है, इसको आप क्या बोलते हो, सेमी कार्बाजाइड बोलते हो। और इससे जो प्रोडक्ट बनता है वो सेम जैसा आपने जीन हटा के जोन किया था वैसे इसमें लास्ट का जो जाइड है सेमी कार्बाजाइड, उसको आप कर देना है सेमी कार्बाजोन। तो ये जो बना ये आपका क्या बना, सेमी कार्बाजोन बना। और जिस जो आपका रिएजेंट था उसको आपने क्या बोला, सेमी कार्बाजाइड बोला, ठीक है। पहचानना कैसे हमने बता दिया, आपका हाइड्राजीन वाला ग्रुप है और यहाँ पे सी ओ एन एच टू लगा हुआ है बगल में, समझ जाना है क्या है, सेमी कार्बाजाइड है। फिर मैंने ये आपको समझा दिया था कि कौन सा एन एच टू से अटैक करवाना है, इससे अटैक क्यों नहीं करवा रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे डीलोकलाइजेशन ऑफ लोन पेयर है तो यहाँ से अटैक नहीं होगा, इसलिए आप इस वाले एन एच टू से अटैक करो। कर, ऐड कैसे करना है, एच टू हटाओ, जो बचा हुआ प्रोडक्ट है उसको डबल बॉन्ड कार्बन के साथ जोड़ो। अब एक चीज़ क्या कर सकते हैं, यहाँ पे जो टू कॉमा फोर डाइनाइट्रोफिनाइल है उसको two comma four D N P भी लिख सकते हो। इसको मैं यहाँ पे लिख देता हूँ ताकि आप कंफ्यूज ना हो। ये जो two comma four dinitrophenyl hydrazine है इसका एक और नाम है two comma four D N P, ठीक है। तो या, या तो आपको two comma four D N P लिखे या फिर two comma four dinitrophenyl hydrazine लिखे, दोनों में आपको सेम रिएक्शन करवाना है, ठीक है। इंपॉर्टेंट ध्यान रखना ये, ठीक है। यहाँ पे बहुत लोग गलती करेंगे या फिर कंफ्यूज हो जाएंगे। अब एक इंपॉर्टेंट चीज़, ये जो two comma four D N P के साथ जब आप रिएक्शन करवाते हो तो जो आपका हाइड्रोजोन बनता है, तो इसको भी बोल रहे हैं कि जो two comma four D N P derivatives होते हैं वो तीन कलर की पीपीटी देते हैं, येलो, ऑरेंज और रेड। येलो, ऑरेंज और रेड, इसको आप योर पीपीटी के तरह याद रख सकते हो कि आपका, ठीक है। तो two comma four D N P आपका पीपीटी देता है जिसका नाम है योर पीपीटी। येलो हो सकता है, ऑरेंज हो सकता है, रेड हो सकता है। और क्योंकि ये पीपीटी दे रहा है अलग अलग कलर का और सिर्फ ये कार्बोनिल ग्रुप के साथ दे रहा है, इसलिए ये एक कैरेक्टराइजेशन की तरह, मतलब एक टेस्ट की तरह यूज़ कर सकते हैं हम लोग एल्डिहाइड और कीटोन्स के लिए। तो ये आपको ध्यान देना है, two comma four D N P को हम लोग यूज़ कर सकते हैं as a test for aldehyde ketones, क्योंकि वो पीपीटी देता है अलग अलग कलर का, येलो, ऑरेंज या रेड। या फिर ये भी पूछ सकते हैं इनमें से कौन सा कलर का पीपीटी नहीं देगा two comma four D N P derivative, तो आपको याद रखना है येलो, ऑरेंज, रेड, मतलब योर पीपीटी देता है, इसके अलावा नहीं देगा। ये क्यों इंपॉर्टेंट था बता दिया, क्योंकि इसमें दो जगह से अटैक करवा सकते हैं, किससे अटैक करवाना है ये समझा दिया मैंने। अब एक अब एक इंपॉर्टेंट पॉइंट जो मुझे आपको ऊपर बताना था, जहाँ से आपको क्वेश्चन पूछ सकते हैं, वो ये है कि अगर आप देखोगे कि यहाँ पे एक इक्विलिब्रियम है तो इक्विलिब्रियम आपका राइट में फेवर कर सकता है या फिर लेफ्ट में, तो राइट साइड ही क्यों फेवर करता है? वो इसलिए करता है क्योंकि जो आपका इंटरमीडिएट बन रहा है इसमें से क्या होता है, रैपिड डिहाइड्रेशन होता है, OH और H निकल जाता है यहाँ से H2O बन के, और इसीलिए इस रैपिड डिहाइड्रेशन ऑफ इंटरमीडिएट के कारण ये जो आपका इक्विलिब्रियम है वो आपका प्रोडक्ट साइड फेवर करता है, ठीक है, इंपॉर्टेंट चीज़ है। और आप ये भी देख लेना कि इंटरमीडिएट क्या पता है, इंटरमीडिएट वो सिंपल याद रखना है, कुछ नहीं, एन एच टू जेड है, ठीक है। और जैसे ही आप partial positive charge partial negative charge develop कराओगे, ठीक है, एच को जोड़ दोगे आप ओ के साथ तो आपका यहाँ पे OH और बाकी जो बचा हुआ पार्ट है एन एच जेड वो आपका यहाँ पे आएगा। इस तरीके से आप इंटरमीडिएट भी बना सकते हो। और ये आपका फाइनली प्रोडक्ट क्यों देता है, क्यों, because of rapid dehydration of water, मतलब यहाँ से OH और H निकल के वाटर देता है, इसलिए ये प्रोडक्ट साइड जाना चाहता है। तो ये हमने जितने भी न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन वो देख लिए। अब हमें जाना है रिडक्शन पे। तो सबसे पहले हम लोग जैसे ही रिडक्शन पे आते हैं तो रिडक्शन में आपको सबसे पहला दिखता है रिडक्शन टू अल्कोहल्स। एल्डिहाइड और Ketone को हम लोग रिड्यूस कर सकते हैं अल्कोहल में। आपको पता है अल्कोहल का जब ऑक्सीडेशन करते हैं तो पहले एल्डिहाइड बनता है या फिर Ketone बनता है, उसके बाद फाइनली आपका कार्बोक्सिलिक तक जा सकता है। तो पता है जब रिड्यूस करने जाओगे तो एल्डिहाइड से आपका रिड्यूस होगा अल्कोहल में, या फिर Ketone से आपका अल्कोहल, है ना।
तो जब एल्डिहाइड Ketone का रिडक्शन करवाते हो तो आप कैसे कैसे करवा सकते हो, कोई भी रिडक्शन हो L I H four, N A B H four या फिर कैटलिटिक हाइड्रोजन कराओगे। और ये चीज़ हमने ऑलरेडी अल्कोहल में डिस्कस कर लिया, मैं यहाँ पे बस आपको एक समरी दे रहा हूँ। तो क्या होगा कि जब जब आप एल्डिहाइड से रिड्यूस कराओगे तो एल्डिहाइड में जो ग्रुप है वो एंड में लगा जाता है, तो आपको क्या मिलेगा, प्राइमरी अल्कोहल। और Ketone में ग्रुप बीच में लगा होता है, इसलिए जो अल्कोहल मिलेगा वो आपका सेकेंडरी अल्कोहल मिलता है। तो वही चीज़ यहाँ पे NCERT में लिखी है कि आप एल्डिहाइड Ketone को जब रिड्यूस करवाते हो तो आपको प्राइमरी या फिर सेकेंडरी अल्कोहल, डिपेंडिंग कि आपने एल्डिहाइड लिया है Ketone लिया है। मेन जो हमें चीज़ देखनी है वो ये है, क्योंकि इसमें दो दो नेम रिएक्शन है, रिडक्शन टू हाइड्रोकार्बन, मतलब कि हम लोग कार्बोनिल ग्रुप को रिड्यूस करवा सकते हैं अपने सी एच टू ग्रुप में, और आपका क्या बन जाएगा, आपका नॉर्मल एल्केन बन जाएगा। वो कैसे करवाते हैं, दो तरीका है, उसको देखने के लिए आप पहले आते हैं रिएक्शन कॉपी में। आपको यहाँ पे दिख रहा है कोई भी कार्बोनिल ग्रुप दिया हुआ है, या तो एल्डिहाइड का हो सकता है या फिर Ketone का हो सकता है। जैसे आपका उसका रिएक्शन दिखे कि जिंक एमलगम और HCl के साथ रिएक्शन हो, समझ जाना है कि ये रिएक्शन कौन सा है, क्लेमेंसन रिडक्शन। अब याद कैसे रख सकते हो, मैंने इसको याद रखा था कि जिंक एमलगम में वो हल्का सा जो प्रोनाउंस करना क्लेमेंसन मैच करें, जिंक एमलगम क्लेमेंसन, वो ऐसा मैंने याद रखा था कि एमलगम जैसे आएगा वो क्या है, क्लेमेंसन रिडक्शन है। तो मैं जब भी पढ़ता था इसको, कार्बोनिल ग्रुप है, अच्छा कोई एल्डिहाइड Ketone है, उसका रिडक्शन जिंक एमलगम और HCl के साथ हो रहा है, अच्छा ये क्लेमेंसन रिडक्शन। ठीक है, करना क्या है, कुछ नहीं करना होता इसमें, CO हटाओ CH2 लगाओ, ठीक है, तो ये आपका बन गया सी, ठीक है, CO हटा के मैंने CH2 यहाँ पे लगा दिया, आपका बन गया ये एल्केन। ये तो हो गया आपका क्लेमेंसन रिडक्शन। याद याद कैसे रखना है, जैसे आपने देखा जिंक एमलगम HCl के साथ रिएक्शन हो रहा है कार्बोनिल ग्रुप का, क्या बनेगा आपका, नॉर्मल एल्केन बन जाएगा, CO हटाओ CH2 लगाओ। अच्छा, दूसरा रिएक्शन पे आते हैं हम लोग 19 नंबर रिएक्शन में। इसमें क्या दिख रहा है आपको, फिर से कार्बोनिल ग्रुप दिख रहा है। पहले आपका रिएक्शन हो रहा है N H two N H two के साथ, मतलब हाइड्राजीन के साथ। तो ये रिएक्शन तो अभी आपने करना सीखा, क्या करोगे इसमें, कुछ नहीं, H2 हटाओगे और कार्बन डबल बॉन्ड ओ के साथ N को जोड़ दोगे, तो आपका पहले स्टेप में जो बनता है वो तो आपको ऑलरेडी आता है, C डबल बॉन्ड N, ये आपने H2 हटा दिया यहाँ से, एन एच, ये आपका, ठीक है, ये तो आपको ऑलरेडी आता है। इसमें जब आप क्या करते हो, K O H in the presence of ethylene glycol and heat डालते हो, तो आपका फाइनली क्या बनता है, कुछ नहीं, ये पूरा हट जाएगा और मतलब ये पूरा ग्रुप हट जाएगा और यहाँ पे आपका सी एच टू लग जाएगा। मतलब फाइनली अगर आप देखने जाओगे तो कुछ नहीं हुआ है, सी ओ हट के सी एच टू लगा है। क्या रिएजेंट डला होना चाहिए था, अगर आपको हाइड्रोजन दिख जाता in the presence of K O H, ethylene glycol, heat, ये सब आपको दिखता, मतलब हाइड्रोजन दिखे, के ओ एच दिखे, इथाइलिन ग्लाइकॉल दिखे, तो आपको समझ आना अरे ये तो वुल्फ किश्नर रिडक्शन, क्या है ये वुल्फ किश्नर रिडक्शन है। इसमें क्या करना है, कुछ नहीं, सी ओ हटाओ सी एच टू लगाओ, ठीक है, ये आपको ध्यान देना है। इसमें एन टू भी निकलता है, ये भी आपको देखना है एक चीज, ठीक है। NCERT में देखो यहाँ पे एच टू निकलता था, लेकिन यहाँ पे आपका एन टू निकलता है। ये तो आप देख लोगे यहाँ पे हाइड्रोजन है, दो दो एन है, तो एन टू निकालो। अब याद कर सकना है, देखो मैं अपने टाइम में मेरे को सबसे ज़्यादा इन्हीं दो रिएक्शन में कंफ्यूज होता था, मतलब रिएक्शन आता था मैं पहचान नहीं पाता था कौन सा रिएक्शन है, और ये पूछने के चांस ज़्यादा है, डायरेक्टली आपको रिएक्शन देके पूछ लेंगे ये कौन सा रिएक्शन है, अलग अलग नेम रिएक्शन के नाम लिखे होंगे, या फिर वो बोलेंगे कि इनमें से कौन सा क्लेमेंसन रिडक्शन है, ठीक है, या फिर पूछेंगे इनमें से कौन सा वुल्फ किश्नर रिडक्शन है। तो इस इन दोनों रिएक्शन को बार बार लिख के याद करो, तभी याद हो पाएगा ये। या फिर इसको अपने जो भी टेबल है स्टडी टेबल उसमें चिपका दो, रोज रिवाइज करो। जैसे रोज रिवाइज करोगे दस दिन के अंदर आपको याद हो जाएगा। पहचानना कैसे बता दिया, जिंक एमलगम एचसीएल दिखे क्लेमेंसन रिडक्शन, सीओ हटाओ सी एच टू लगाओ, हाइड्राजीन दिखे, इथाइलिन ग्लाइकोल दिखे, के ओ एच दिखे, समझ जाना है वुल्फ किश्नर रिडक्शन है, सीओ हटाओ सी है, बस इतना। तो रिडक्शन तक तो हमने देख लिया था, अब हमें ऑक्सीडेशन रिएक्शन करना है एल्डिहाइड Ketone का। सबसे पहली चीज जो हमने देखी थी वीडियो के स्टार्ट में वो ये था कि एल्डिहाइड Ketone जो है ना मोस्टली सिमिलर रिएक्शंस दिखाते हैं क्योंकि दोनों के पास कार्बोनिल ग्रुप प्रेजेंट है, ठीक है। लेकिन कहीं तो डिफरेंस आता होगा, तो डिफरेंस आता है आपके ऑक्सीडेशन रिएक्शन में। तो अगर आपसे मैं पूछता हूं कि बताओ एल्डिहाइड कीटोन्स मोस्टली तो सिमिलर रिएक्शन दिखाते हैं, कहाँ डिफर करते हैं, तो आप बोलोगे ऑक्सीडेशन रिएक्शन में वो डिफर करते हैं, ठीक है। कैसे डिफर करते हैं ये समझना है। सबसे पहले समझो कि जो एल्डिहाइड होते हैं वो ईजिली ऑक्सीडाइज हो जाते हैं किसमें, कार्बोक्सिलिक एसिड में। ये सबको अभी तक समझ में आ जाना चाहिए। हमने अल्कोहल चैप्टर से ये डिस्कस करते हुए आए हैं कि अल्कोहल को जब ऑक्सीडाइज करते हो तो वो एल्डिहाइड बनता है, एल्डिहाइड से फाइनली बनता है कार्बोक्सिलिक एसिड। वो हमने वहां भी देखा था कि अगर हम लोग स्ट्रॉन्ग डाल देते थे ऑक्सीडाइजिंग एजेंट तो अल्कोहल से बन जाता था कार्बोक्सिलिक एसिड, लेकिन अगर हम लोग माइल्ड डालते थे तो एल्डिहाइड पे रुक जाता था, ठीक है। तो मतलब ऑक्सीडेशन का रूट जो है वो ऐसे होता है कि अल्कोहल से एल्डिहाइड और एल्डिहाइड से कार्बोक्सिलिक एसिड, ठीक है, इतना सबको पता है। अब अगर आपको एल्डिहाइड को कार्बोक्सिलिक एसिड में ऑक्सीडाइज करना है तो आप उसमें स्ट्रॉन्ग तो डाल सकते ही हो, स्ट्रॉन्ग तो कर ही देगा, आप माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट डाल के भी उसको कार्बोक्सिलिक एसिड में बदल सकते हो। वही चीज़ यहाँ पे लिखी है कि आप चाहे तो स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट जैसे कि H N O three nitric acid, K M N O four, K two C R two O seven डाल सकते हो, या फिर माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट जैसे कि टॉलेंस रिएजेंट या फिर फेलिंग्स रिएजेंट भी डाल सकते हो, ठीक है, इंपॉर्टेंट। इसमें से एक क्वेश्चन मैं बना सकता हूं आपके लिए कि आपको याद है मैंने अल्कोहल में आपको लिखाया था कि ये सारे आपके माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होते हैं, जिस-, जिसमें पीसीसी था, सी आर ओ थ्री था, है ना, कॉपर था, और अभी आपने पढ़ा कि दो और माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होते हैं, एक टॉलेंस रिएजेंट, एक फेलिंग्स रिएजेंट, ठीक है। तो अभी अगर कभी क्वेश्चन आता है which of the following is a mild oxidising agent, तो उनमें से टॉलेंस और फेलिंग्स एलडी होते हैं, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अगर वो ऑप्शन में हो तो उसको टिक कर सकते हो। और H N O three, K M N O four, K two C R two ये आपके स्ट्रॉन्ग है। तो आपने देखा कि अगर एल्डिहाइड को कार्बोक्सिलिक एसिड में ऑक्सीडाइज करना है तो आप उसके लिए स्ट्रॉन्ग तो यूज कर ही सकते हो, साथ ही साथ माइल्ड से भी हो जाता है। लेकिन कीटोन्स के साथ ऐसा नहीं है। कीटोन्स को अगर ऑक्सीडाइज करना है तो आपको विगरस कंडीशन लेनी पड़ती है और खासकर स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स लेने पड़ते हैं। मतलब कि आप टॉलेंस और फेलिंग्स से कीटोन्स को कार्बोक्सिलिक एसिड में ऑक्सीडाइज नहीं कर सकते हो, ठीक है। ये इनडायरेक्टली NCERT यहाँ पे बताती है, वही चीज़ मैंने यहाँ पे दिखा, लिखा भी है कि टॉलेंस टेस्ट कौन नहीं दिखाता तो Ketone, Ketone नहीं दिखाता है, ठीक है। अच्छा, इसको तो हम लोग बाद में डिस्कस करेंगे, अभी हम लोग आगे चलते हैं। तो ये आपको समझ में आया कि कैसे ये डिफर करता है, कैसे ऑक्सीडेशन रिएक्शन कीटोन्स और एल्डिहाइड का अलग होता है, ठीक है। अब ऑक्सीडाइज करने जाओगे तो हमेशा चाहे एल्डिहाइड हो या Ketone हो, आपको बनाना क्या है, कार्बोक्सिलिक एसिड बनाना है, ठीक है। इतना तो सिंपल है। अब कैसे बनाना, देखो ये तो सिंपल है। अगर एल्डिहाइड का रिएक्शन है जिसमें आपको ऑक्सीडेशन करना है, जिसमें कोई भी रिएजेंट डाला हो सकता है, H N O three, K M N O four, K two C R two O seven, ये तो आपको पता चल गया कि ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है ये सारे। तो इसमें करना क्या होगा आपको, कुछ नहीं, सी एच ओ हटाओ, सी ओ एच लगाओ, मतलब कि बेसिकली एल्डिहाइड को कार्बोक्सिलिक में चेंज कर दो। अब यहाँ पे आपसे क्या क्या पूछ सकते हैं, मेन चीज अगर उनको पूछना होगा, वैसे तो NCERT ने मेंशन नहीं किया, लेकिन अगर उनको पूछना होगा कि वो दे देंगे ऐसा Ketone और बोलेंगे इनका, इसका ऑक्सीडेशन हो रहा है, तो बताओ इसमें से मेजर प्रोडक्ट क्या है। अगर मान लो उन्होंने एक ही ऑप्शन दिया तो आपको एक टिक करना होगा, चार तो बना के आ नहीं सकते, तो कैसे करोगे। तो इसमें हमेशा ध्यान रखो, मान लो अगर मैं आपके लिए यहाँ पे Ketone बनाता हूँ एक, तो एक दो तीन C double bond O C, ठीक है। ये अब आपके पास दो ऑप्शन है, या तो आप ये वाला बॉन्ड तोड़ो या फिर आप ये वाला बॉन्ड तोड़ो। अब इसमें से कौन सा बॉन्ड तोड़ोगे? तो हमेशा ये, ये याद रखो कि आपको हमेशा उस बॉन्ड को तोड़ना है जिसको, जिसके तोड़ने से जो सी ओ ग्रुप है वो छोटे अल्काइल ग्रुप के साथ रहे। मतलब कि अगर मैं ये वाला बॉन्ड तोड़ता हूँ तो उस केस में जो सी ओ ग्रुप है वो एक छोटे अल्काइल ग्रुप के साथ रह रहा है, लेकिन अगर मैं ये वाला बॉन्ड तोड़ता हूँ तो उस केस में जो सी ओ ग्रुप है वो बड़े अल्काइल ग्रुप के साथ रह रहा है। तो इसीलिए मुझे ये बॉन्ड नहीं तोड़ना है, मुझे कौन सा तोड़ना है, ये बॉन्ड तोड़ना है। तो ये हमेशा आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो फाइनल किया कि मुझे ये वाला तोड़ना है ताकि ये जो कार्बोनिल ग्रुप है वो छोटे वाले के साथ रहे। तो इस केस में आप जो आंसर दोगे वो दोगे C C C O O H और इधर से आएगा सी सी ओ ओ एच। आपको कार्बन नंबर चेंज नहीं करना है, यहाँ दो कार्बन वाला कार्बोक्सिलिक एसिड बना दोगे, इधर तीन कार्बन वाला कार्बोक्सिलिक एसिड बना दोगे, ऐसे आपको कर लेना है, ठीक है। तो ये मैंने आपको यहाँ पे बेसिक समझा दिया। इस पॉइंट से क्वेश्चन पूछने के चांस कम है। मेन जो क्वेश्चन अगर इनको पूछना होगा यहाँ से वो टॉलेंस टेस्ट, फेलिंग्स टेस्ट और जो अपना हेलोफॉर्म रिएक्शन है उससे पूछते हैं। तो सबसे पहला पॉइंट जो मैंने आपको बताया कि अगर मैं आपको बोलता हूँ इनमें से कौन सा माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है तो उसमें ध्यान रखना है कि टॉलेंस और फेलिंग्स दोनों ही माइल्ड में ही आते हैं, ठीक है। तो अभी जो आप यहाँ नीचे रिएक्शन देखने वाले हो वही यहाँ लिखा है कि माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के साथ अगर मैं रिएक्शन कराऊंगा तो मैं एल्डिहाइड और Ketone को डिस्टिंग्विश कर सकता हूँ। क्यों? क्योंकि आपको पता है Ketone जो है वो माइल्ड के साथ रिएक्शन नहीं देता है, ठीक है। अभी वही चीज़ आपने ऊपर डिस्कस किया था कि Ketone कैसे डिफर करता है एल्डिहाइड से। अच्छा, अब पहला टेस्ट देखते हैं जो कि है टॉलेंस टेस्ट। अब सबसे पहले जैसे ही टॉलेंस टेस्ट देखोगे तो चाहे टॉलेंस टेस्ट हो या फिर फेलिंग्स टेस्ट, दोनों में एक रिएजेंट आता है, तो दोनों का रिएजेंट डिस्कस करना सबसे इंपॉर्टेंट है पहले। तो अगर मैं पूछता हूँ कि टॉलेंस टेस्ट में कौन सा रिएजेंट यूज होता है तो आप बोलोगे सिंपल टॉलेंस रिएजेंट यूज होता है। तो टॉलेंस रिएजेंट होता क्या है, क्वेश्चन आ सकता है which of the following is Tollens reagent. सबसे पहले तो टॉलेंस रिएजेंट को बोलते कैसे हैं, तो वो होता है एमोनिकल सिल्वर नाइट्रेट आपका होता है टॉलेंस रिएजेंट। तो टॉलेंस रिएजेंट क्या होता है, एमोनिकल सिल्वर नाइट्रेट, ये आपको याद होना चाहिए क्योंकि अगर ये नाम याद है तो आप ऑलमोस्ट ऑप्शन तक पहुंच जाओगे, सही वाले ऑप्शन तक। एमोनिकल सिल्वर नाइट्रेट मतलब आपका एजी आएगा, एनओ थ्री दिखेगा, और एमोनिकल मतलब कुछ एन एच थ्री से रिलेटेड दिखेगा। इस तरीके से आप ऑप्शन तो एलिमिनेट कर ही सकते हो। अच्छा, अब अगर इसमें इसका मैं एग्जैक्ट आपको बताता हूँ तो दो तरीके से आपको लिखा हुआ दिख सकता है टॉलेंस रिएजेंट। एक तो ऐसा, ठीक है, A G N H three whole twice, और ये प्लस वाला आपको कैटायन बना के दे सकते हैं, या फिर दूसरा A G N O three plus N H four O H, ठीक है, दोनों ही आपके टॉलेंस रिएजेंट ही है। तो अगर आपको कभी भी क्वेश्चन आया उसमें रिएक्शन करवाने के लिए दिया होता है तो उसमें या तो ये लिख के दे सकते हैं या फिर ये, दोनों में आपको टॉलेंस रिएक्शन करवाना है, ठीक है, टॉलेंस टेस्ट जो होता है वही करवाना है आपको। एक तो पॉइंट आपने ये डिस्कस किया कि टॉलेंस रिएजेंट होता क्या है। टॉलेंस रिएजेंट होता है आपका एमोनिकल सिल्वर नाइट्रेट, या तो वो A G N O three plus N H four O H लिख के दे सकते हैं या फिर वो आपको A G N H three whole twice plus लिख के दे सकते हैं। दूसरा पॉइंट, अगर आप इसके रिएक्शन को ध्यान से देखोगे तो इसके प्रोडक्ट साइड में आपको सिल्वर बनता हुआ दिखेगा, और इसीलिए अगर आपको मान लो कभी क्वेश्चन में आता है कि टॉलेंस टेस्ट में आपको सिल्वर मिरर क्यों दिखता है, क्यों प्रोड्यूस होता हुआ दिखता है, तो आप बोलोगे कि because of the formation of silver metal, ठीक है, आगे आंसर। अच्छा, दूसरा पॉइंट, अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखोगे टॉलेंस रिएजेंट को तो यहाँ पे टॉलेंस रिएजेंट में सिल्वर एजी जो है वो प्लस वन ऑक्सीडेशन स्टेट में है और फाइनल प्रोडक्ट में वो जीरो में हो गया। वैसे ये सिंपल है, अगर मैं आपको कंसेप्ट समझाऊँ तो आप बता ही दोगे। अगर मैं आपसे पूछता हूँ कि टॉलेंस रिएजेंट कैसा एजेंट है ऑक्सीडाइजिंग एजेंट या रिड्यूसिंग एजेंट? आप बोलोगे हाँ माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, तो मतलब वो दूसरे को ऑक्सीडाइज करेगा, खुद क्या होगा, रिड्यूस होगा, तो रिड्यूस हो रहा है। बाकी प्लस वन से जीरो जा रहा है, ये मैंने आपको यहाँ पे दिखा दिया, क्योंकि यहाँ पे सिल्वर जीरो में है, यहाँ पे प्लस वन में, तो यहाँ पे रिड्यूस हो रहा है, ये भी आपने देख लिया। दूसरा, अगर मैं आपको बोलता हूँ मान लो रिएक्शन करवाना है, तो रिएक्शन किसका कराओगे? आपको पता है टॉलेंस जो है Ketone के साथ तो रिएक्शन देगा ही नहीं, पहली बात, एल्डिहाइड के साथ देता है। तो अगर एल्डिहाइड के साथ रिएक्शन आ रहा है और आपने देख लिया अच्छा ये तो टॉलेंस एजेंट दिया है, तो करवाओगे कैसे रिएक्शन? तो आपको करवाना कुछ नहीं होता है, सिंपल एल्डिहाइड जो है उसको आपको चेंज करना होता है कार्बोक्सिलिक एसिड में, बेसिकली सी एच ओ से सी ओ ओ एच होगा क्योंकि ऑक्सीडाइज करवा रहा है। लेकिन क्योंकि यहाँ पे एल्कली प्रेजेंट होता है इसलिए आप यहाँ पे कार्बोक्सिलिक एसिड ना बना के कार्बोक्सिलेट एनायन बनाते हो, ठीक है, आर सी ओ नेगेटिव, मतलब सिंपल बनता आर सी ओ एच, लेकिन क्योंकि यहाँ पे बेस भी है तो एसिड बेस रिएक्शन होगा तो सॉल्ट सा बनेगा, ठीक है, तो इसलिए कार्बोक्सिलेट एनायन आप यहाँ पे आंसर देते हो, तो ये आपको ध्यान देना है। तो वही मैंने लिखा है कार्बोक्सिलेट एनायन क्यों बनता है, क्योंकि यहाँ पे मीडियम जो है वो एल्कली मीडियम है। आपको अगर ध्यान से याद है तो एन एच फोर ओ एच हमने यहाँ पे लिया था टॉलेंस एजेंट में, उसी का ओ एच नेगेटिव आपको यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है। तो वही चीज़ यहाँ पे भी NCERT ने लिखी है कि ये जो रिएक्शन है वो एल्कलाइन मीडियम में होता है और इसमें बनता क्या है, कार्बोक्सिलेट एनायन बनता है, ये आपको ध्यान देना है। अच्छा, तो आपने टॉलेंस टेस्ट के जितने इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लिए कि टॉलेंस एजेंट होता क्या है, अमोनिकल सिल्वर नाइट्रेट होता है, आ, दो टाइप्स लिख के दे सकते हैं, A G N O three plus N H four O H या फिर A G N H three whole twice plus alkali medium में होता है, इसमें कार्बोक्सिलेट एनायन बनता है, ठीक है। माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, इसमें कौन कौन टॉलेंस टेस्ट देते हैं ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आपको ऑप्शन में बहुत सारे बना के दे देंगे और पूछेंगे which of the following gives Tollens test, तो आपको पता होना चाहिए बेसिकली एलिफेटिक एल्डिहाइड देता है, मतलब स्ट्रेट चेन वाले एल्डिहाइड जो है वो देंगे आपके, एरोमेटिक एल्डिहाइड्स देते हैं, कीटोन्स नहीं देते, सिंपल याद रखोगे इतना। अच्छा, ये तो आपको सीधे से याद रखना है कि Ketone तो नहीं आपका टॉलेंस देता है, नहीं फेलिंग्स देता है, तो Ketone तो दोनों में आपका कटा हुआ है। एलिफेटिक एल्डिहाइड दोनों ही देते हैं, ठीक है, क्योंकि माइल्ड है बेसिकली। चेंज बस एरोमेटिक एल्डिहाइड का आपको याद रखना है कि एरोमेटिक एल्डिहाइड आपका टॉलेंस तो देता है लेकिन फेलिंग्स नहीं देता, और ये चीज़ आपकी NCERT ने यहाँ पे मेंशन किया है, ये चीज़ हमें अभी हम लोग डिस्कस करेंगे। तो ये हो गया टॉलेंस खत्म। अब आते हैं हम लोग फेलिंग्स टेस्ट पे। तो फेलिंग्स टेस्ट में आपको ध्यान देना सबसे पहले कि जैसे हमने बात किया टॉलेंस टेस्ट में कोई टॉलेंस रिएजेंट होता होगा, वैसे ही फेलिंग्स टेस्ट में भी फेलिंग्स रिएजेंट होता है। तो याद रखना है कि फेलिंग्स रिएजेंट दो सॉल्यूशंस का बना होता है, Fehling solution A, Fehling solution B, ठीक है। उसके बाद याद रखना है कि फेलिंग सॉल्यूशन ए क्या होता है, फेलिंग सॉल्यूशन बी क्या होता है। तो फेलिंग सॉल्यूशन ए याद रखना है आपको एक्वस कॉपर सल्फेट, ये ऐसे भी याद रख सकते हो कि ए फॉर एक्वस, ठीक है, ऐसे भी याद रख, लेकिन अगर एक्वस नहीं दिया हो तो आपको ध्यान रखना है कि ए छोटा है एज कंपेयर टू बी, इसलिए जब ये स्टार्ट होता है वो सी से स्टार्ट हो रहा है, कॉपर में सी आता है, लेकिन जो फेलिंग सॉल्यूशन बी है उसमें एन आता है, ठीक है। सोडियम पोटेशियम टार्टरेट है ये, एन ए के टी, इसको लिख के आप याद रख सकते हो। और इसको बोलते हैं क्या, रॉशल सॉल्ट बोलते हैं, तो याद रखो इसको। फेलिंग्स एजेंट क्या होता है, दो चीज़ से बना होता है, Fehling solution A, Fehling solution B. Fehling solution A आपका एक्वस कॉपर सल्फेट है, स्मॉल लेटर आता है सॉल्यूशन ए में, ए आ गया स्मॉल, इसलिए स्टार्ट जो होगा वो एक्वस कॉपर सल्फेट याद रखो, या फिर सी भी स्मॉल में ही आता है। अगर आप कंपेयर करने बैठोगे एन ए और सी में तो सी स्मॉल है, इसलिए फेलिंग सॉल्यूशन ए में कॉपर सल्फेट आता है, ठीक है। फेलिंग सॉल्यूशन बी में आपका सोडियम पोटेशियम टार्ट्रेट आता है, जिसको रॉशल सॉल्ट भी बोलते हैं, ठीक है, ये आपको ध्यान देना है, एन ए के टी, इसको लिख लिख के याद करो, बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद इन दोनों ही सॉल्यूशन को इक्वल अमाउंट में मिक्स करते हैं, तब जाके आपका फेलिंग्स रिएजेंट बनता है, इसी को यूज करते हैं हम लोग फेलिंग्स टेस्ट में। उसके बाद आपने यहाँ देखा था कि इसमें टॉलेंस टेस्ट में क्या बनना था? सिल्वर मेटल बनना था, जिसके कारण एक सिल्वर मिरर प्रोड्यूस होता था। लेकिन अगर आप फेलिंग्स टेस्ट में देखोगे, क्योंकि टेस्ट है तो कुछ तो कुछ ऐसा ऑब्जर्वेबल चीज बनना चाहिए। तो इसमें क्या होता है, इसमें रेड ब्राउन प्रेसिपिटेट बनता है, जो कि असली में क्या होता है, कॉपर का ऑक्साइड होता है, ठीक है। और ये अगर आपको पूछना होगा इनको कि ये पूछेंगे कि फेलिंग्स टेस्ट में रेड ब्राउन प्रेसिपिटेट ऑब्जर्व होता है बिकॉज ऑफ, ऑप्शन में बहुत सारे उन्होंने कंपाउंड बना के दिए होंगे, उसमें से एक ऑप्शन होगा सी यू टू ओ का, वो आपका सही आंसर होगा। ये आपको पहला ध्यान देना है। दूसरा, ये दूसरा पूछ सकते हैं फेलिंग्स रिएजेंट इनमें से कौन सा है, ठीक है, वो अलग से आपको मिक्सचर बना के दे देंगे कॉपर सल्फेट और एन ए के टी का, तो आपको वो ध्यान देना है। दूसरा पॉइंट, इसमें आपको ये भी ध्यान रखना है कि ये भी एल्डिहाइड का रिएक्शन है, जिसमें वो किसमें कन्वर्ट होगा, वही कार्बोक्सिलिक एसिड में, और लेकिन ये भी आपका अल्कलाइन मीडियम में होता है, तो इसलिए आपको आंसर आर सी ओ नेगेटिव मतलब कार्बोक्सिलेट एनायन ही यहाँ पे बनता है। उसके बाद इंपॉर्टेंट लाइन कि ये आपको दे देंगे, बहुत सारे ऑप्शन दे देंगे, इसमें से एक होगा आपका एरोमेटिक एल्डिहाइड, ठीक है, मान लो आपका बेंजल्डिहाइड बना के दे दिया है, ठीक है, तो और पूछ रहे हैं कि इनमें से कौन सा फेलिंग्स टेस्ट नहीं देगा, तो आपको आंसर यही टिक करना है, ठीक है, क्योंकि एरोमेटिक एल्डिहाइड फेलिंग्स टेस्ट नहीं देते हैं। तो अगर मैं आपको यहाँ पे समराइज करके बताऊँ, चाहे आप टॉलेंस टेस्ट की बात करो या फेलिंग्स टेस्ट की बात करो, Ketone तो दोनों ही नहीं दिखाते, ठीक है, क्योंकि टॉलेंस फेलिंग्स दोनों ही माइल्ड है, और Ketone को ऑक्सीडाइज करने के लिए आपको विगरस कंडीशन मतलब स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट लेने पड़ते हैं, ठीक है। पहला तो ईजी कंसेप्चुअल समझ जाओगे। दूसरा, एलिफेटिक एल्डिहाइड दोनों ही दिखाते हैं, डिफरेंस आता है एरोमेटिक एल्डिहाइड में। टॉलेंस जो है आपका एरोमेटिक एल्डिहाइड देता है, लेकिन फेलिंग्स एरोमेटिक एल्डिहाइड नहीं देता है, ठीक है। अब आते हैं हम लोग हेलोफॉर्म रिएक्शन में, और NCERT इसमें कुछ कुछ इंपॉर्टेंट लाइंस जो कि कुछ बहुत बच्चों को कंफ्यूज करती है, लिखती है, और इसीलिए ये पैराग्राफ काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है जहाँ से एनटीए क्वेश्चन बना सकती है, ठीक है। तो अब हमें देखना है इसमें क्या क्या लाइन लिखी है NCERT ने। सबसे पहला लाइन जो NCERT लिखती है कि ये रिएक्शन कौन दिखाता है। NCERT कहती है कि ऐसे एल्डिहाइड और कीटोन्स जिसमें एटलीस्ट एक मिथाइल ग्रुप कार्बोनिल कार्बन से जुड़े हों, वो ये रिएक्शन दिखाती है। और ऐसे एल्डिहाइड Ketone को वो मिथाइल कीटोन्स कहती है। ध्यान से देखना कि इन्होंने इन्होंने एल्डिहाइड को भी इसी मिथाइल Ketone में घुस लिया हुआ है, कंसिडर किया हुआ है, तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना है आपको। NCERT ने मिथाइल कीटोन्स में ऐसे एल्डिहाइड ऐसे Ketone को लिया है जिसमें जो कार्बोनिल ग्रुप है उससे एटलीस्ट एक C H three group group जुड़ा हो। मतलब अगर मैं आपको एग्जाम्पल दूं तो एल्डिहाइड अगर आप देखते हो तो ये आपका एल्डिहाइड है, जिसका नाम अगर आप पूछोगे मुझसे तो एसिटाल्डिहाइड है ये, इसमें कार्बोनिल ग्रुप से सी एच थ्री ग्रुप जुड़ा हुआ है, ठीक है। वैसे ही ये आपका Ketone है, इसमें भी कार्बोनिल ग्रुप से सी एच थ्री जुड़ा हुआ है, ठीक है। ये हो गया आपका मिथाइल Ketone, और इसको भी NCERT मिथाइल Ketone में ही गिन रही है, ठीक है। तो अगर आपसे कभी क्वेश्चन आता है which of the following gives haloform reaction, और उसमें एक ऑप्शन है मिथाइल Ketone, तो आप उसको टिक करोगे अगर सीधे सीधे ऐसे पूछा हुआ है। अब अगर मैं आपसे पूछूँगी कौन सा ग्रुप देख के आप पहचान सकते हो कि ये हेलोफॉर्म रिएक्शन देगा नहीं देगा, तो आपको बेसिकली देखना है ये ग्रुप सी ओ सी एच थ्री, मतलब कि कार्बोनिल ग्रुप के बगल में आपको सी एच थ्री दिखना चाहिए। अगर ये दिख रहा है कार्बोनिल ग्रुप के बगल में तो वो तो हेलोफॉर्म रिएक्शन देगा ही देगा। अगर अब मैं इसमें कीटोन्स की बात करूं, ऐसे कीटोन्स को क्या बोलते हैं, तो ऐसे कीटोन्स जिसमें कि बगल में सी एच थ्री हो उसको हम लोग मिथाइल कीटोन्स बोलते हैं, ठीक है। और इसमें एक तरफ तो सी एच थ्री होना ही चाहिए, बाकी दूसरी तरफ कुछ भी हो सकता है, कोई भी एल्काइल ग्रुप आपका लगा हो सकता है। लेकिन अगर मैं एल्डिहाइड की बात करूं तो ऐसा सिर्फ एक ही एल्डिहाइड है जिसमें सी एच थ्री लगा होता है, जिसको हम लोग बोलते हैं एसेटाल्डिहाइड। मतलब कि एल्डिहाइड तो एकदम स्पेसिफिक है, सिर्फ एसेटाल्डिहाइड हेलोफॉर्म रिएक्शन देगा, इसके अलावा कोई भी एल्डिहाइड नहीं देगा। बहुत इंपॉर्टेंट समझा रहा हूं मैं, क्योंकि अगर आप एल्डिहाइड में और कुछ भी बढ़ाने जाओगे तो यहाँ पे फिर सी टू एच फाइव हो जाएगा, सी एच थ्री बचेगा ही नहीं, और आपको हेलोफॉर्म रिएक्शन के लिए सी एच थ्री चाहिए होता है, है ना।
इसलिए इसको याद कर लो कि अगर मैं एल्डिहाइड पूछता हूँ कि which are the following aldehyde will give haloform test, तो एक ही एल्डिहाइड है एसेटाल्डिहाइड, इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। क्यों? क्योंकि इसके अलावा कोई भी ऐसा एल्डिहाइड नहीं है जिसमें सी एच थ्री ग्रुप आता हो। अच्छा, लेकिन कीटोन्स की अगर बात करूँ तो कीटोन्स में बस सिंपल रूल है, उसमें एक तरफ एटलीस्ट सी एच थ्री आपको दिखना चाहिए, ठीक है। और ऐसे कीटोन्स को हम लोग मिथाइल कीटोन्स बोलते हैं। इसके अलावा NCERT कहती है कि कुछ ऐसे अल्कोहल्स भी हैं जो कि आपका हेलोफॉर्म रिएक्शन देती है। कौन कौन से अल्कोहल? एक हो गया आपका स्पेसिफिकली, अगर मैं वन डिग्री अल्कोहल की बात करूँ तो सिर्फ एक ही वन डिग्री अल्कोहल है जो कि ये देगा, जो कि है इथेनॉल। सिमिलरली अगर टू डिग्री अल्कोहल की बात करूँ तो आपका टू डिग्री अल्कोहल जिसमें भी आपको C H three C H O H group दिख जाए वो आपका हेलोफॉर्म रिएक्शन देगा, ठीक है। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि कौन कौन हेलोफॉर्म रिएक्शन देता है, क्या ग्रुप देख के आप पहचान सकते हो कि हेलोफॉर्म रिएक्शन देगा, तो आप सिंपल बोलोगे अगर मुझे, अगर मुझे C O C H three group दिख जाए, ठीक है, कार्बोनिल ग्रुप के बगल में सी एच थ्री दिख जाए, या फिर मुझे अगर वो अल्कोहल है तो मुझे अगर C H three C H O H group दिख रहा है, C H three C H O H group दिख रहा है, तो वो हेलोफॉर्म रिएक्शन देगा। ये चीज़ मैं मन से नहीं बोल रहा हूँ, NCERT यहाँ लिखती है जो कि कंफ्यूजिंग है, और ये लाइन पी ब्लॉक में भी है। मेरे से एक बच्चे ने डाउट पूछा था, तो उस, अगर वो इसको देख रहा है उसका क्लियर हो जाएगा ये चीज़ कि ऐसे ग्रुप्स जिसमें C H three C O group हो या फिर C H three C H O H group हो, ये आपके हेलोफॉर्म रिएक्शन देते हैं। अब आपके दिमाग में आया कि भैया अभी NCERT ने ऊपर कहा था कि एटलीस्ट एक मिथाइल ग्रुप होना चाहिए कार्बोनिल ग्रुप से लगा हुआ, तभी वो हेलोफॉर्म रिएक्शन देती है। तो इसका तो हमें समझ में आता है, इसमें कार्बोनिल ग्रुप से एक सी एच थ्री लगा है, लेकिन C H three C H O H जो आपने यहाँ पे बताया इसमें कहाँ पे कार्बोनिल ग्रुप के बगल में तो सी एच थ्री है नहीं, तो ये कैसे दे रहा है? तो NCERT यहाँ पे इसका आंसर भी देती है कि ये जो ग्रुप है इसका जब ऑक्सीडेशन होगा तो ये basically C H three C O group produce करता है। अब अगर मैं आपको बोलता हूँ कि वन डिग्री अल्कोहल है, उसका आप जब ऑक्सीडेशन कराओगे तो आपको याद है अल्कोहल का जब ऑक्सीजन कराते हो तो या तो देखते थे माइल्ड है या स्ट्रॉन्ग है। अगर मान लो माइल्ड है तो एल्डिहाइड बनाएगा, तो जब एल्डिहाइड इससे बनेगा तो कैसा दिखेगा, C H three C double one O H दिखेगा। तो यहाँ पे देखो कार्बोनिल ग्रुप के बगल में सी एच थ्री आ गया कि नहीं आ गया। वही NCERT कह रही है कि ये ग्रुप्स इसलिए दिखा पाते हैं हेलोफॉर्म रिएक्शन क्योंकि इनका ऑक्सीडेशन होने पे C H three C O group produce होता है। वैसे जब आप इसका भी ऑक्सीजन करोगे तो यहाँ पे भी डबल बॉन्ड ओ आ जाएगा और फिर कार्बोनिल ग्रुप के बगल में आपको सी एच थ्री मिल रहा है। इसीलिए H three C H O H वाले ग्रुप जो हैं आपके हेलोफॉर्म रिएक्शन दिखाते हैं क्योंकि वो ऑक्सीडेशन होने के बाद ये ग्रुप्स प्रोड्यूस कर लेते हैं जो कि हेलोफॉर्म रिएक्शन दिखाते हैं। तो बेसिक रूल है कि उसके पास C H three C O group होना चाहिए। अब या तो उसके पास पहले से हो, ठीक है, जैसे कि आपके, अ, मिथाइल कीटोन्स में होता है या फिर एसेटाल्डिहाइड में होता है, या फिर अगर वो अल्कोहल है तो वो ऑक्सीडाइज होने के बाद प्रोड्यूस कर ले। इसीलिए वन डिग्री अल्कोहल में सिर्फ इथेनॉल ये रिएक्शन देता है और टू, टू डिग्री अल्कोहल में आपको बेसिकली चेक करना है कि उसके पास C H three C H O H group है या नहीं, ठीक है। इस तरीके से आपके सारे क्वेश्चन हो जाएंगे। तो इसको एकदम अच्छे से कंडीशंस को याद कर लो, आपका सारा क्वेश्चन हो जाएगा। अब इस रिएक्शन में पहचानना कैसे इसको, जैसे टॉलेंस का आपने बताया था एमोनिकल सिल्वर नाइट्रेट है, वैसे ही आपने फेलिंग्स का बताया, वैसे इसको कैसे पहचानना है कि ये हेलोफॉर्म रिएक्शन है। तो हेलोफॉर्म रिएक्शन पहचानने के लिए आप सिंपल देखो कि आपके पास ये रिएजेंट होना चाहिए एन ए ओ एक्स, ठीक है, कोई भी हो सकता है, एन ए ओ सी एल हो सकता है, एन ए ओ आई हो सकता है, ठीक है। और दूसरा या तो एन ए ओ सी एल ऐसे डायरेक्टली लिखा हो या फिर उसको ब्रेक करके ऐसे लिखा हो X two slash N A O H, मतलब कि C L two slash N A O H हो सकता है, I two slash N A O H हो सकता है। ये रीजेंट देखते हुए आपको समझ आना है कि हाँ अगर एल्डिहाइड Ketone के साथ ये रीजेंट है मतलब ये आइडोफॉर्म रिएक्शन, क्लोरोफॉर्म रिएक्शन ये करवाना चाह रहा है। ये तो हो गई पहचानने की बात। अब इसमें रिएक्शन में करना क्या होता है, ठीक है, कुछ नहीं करना होता, सिंपल चीज़ है।
इसमें जो भी कार्बोनिल ग्रुप के बगल में सी एच थ्री है, इसमें हम लोग का रिक्वायरमेंट क्या था कि कार्बोनिल ग्रुप के बगल में सी एच थ्री होना चाहिए, होना चाहिए मतलब उसका कुछ यूज होगा, इसलिए हम लोग को इतना इंपॉर्टेंट है। तो वो जो भी सी एच थ्री है उसको आपको हटाना है और इसमें से जो ओ एन ए है उसको वहां पे लगा देना है, ठीक है। यही आपको इस रिएक्शन में करना है बेसिकली, ठीक है। मैंने क्या बोला, ध्यान देना, कार्बोनिल ग्रुप के बगल वाला सी एच थ्री, जैसे आपको यहाँ पे बहुत सारे सी एच थ्री देखने को मिल रहे हैं, लेकिन किसको हटाओगे, सिर्फ उसको हटाओगे जो कार्बोनिल ग्रुप के बगल में है। तो इसलिए उस सी एच थ्री को हटाया आपने ये वाला, और इसके बगल में आपने क्या लगा दिया, ओ एन ए लगा दिया, तो आपका ये प्रोडक्ट बन गया, ठीक। इंपॉर्टेंट चीज, इसमें साइड में कुछ बनता है वो भी आपको पता होना चाहिए। अब ये कैसे बनाना है, इसमें कुछ नहीं करना होता है, जो आपने सी एच थ्री हटाया था उसी से बनता है। कैसे बनेगा, एक कार्बन है तो कार्बन तो चेंज करना नहीं है आपको, इसमें बनाना है या तो क्लोरोफॉर्म, आइडोफॉर्म, डिपेंडिंग ऑन कि आपने यहाँ पे क्या लिया है। मान लो यहाँ पे सी एल होता है, N A O C L लिया है आपने, जैसे यहाँ पे लिया एन ए ओ सी एल, तो आपको यहाँ पे बनाना है क्लोरोफॉर्म। क्लोरोफॉर्म कैसा बनता है, सी एच सी एल थ्री। मान लो आपने यहाँ पे लिया होता है N A O I, N A O I, तो यहाँ पे आप क्या बनाते हैं, आइडोफॉर्म बनाते हैं, तो सी एच आई थ्री बनता, ठीक है। ये आपको करना है, ठीक, सिंपल है। तो ये मैंने समझा दिया रिएक्शन कैसे करना है आपको। अब एक इंपॉर्टेंट चीज, अभी आपने देखा कि इसमें हम लोग क्या कर रहे हैं कि सी एच थ्री हटा रहे हैं और उसकी जगह हम लोग ओ एन ए लगा रहे हैं। तो बेसिकली हम लोग एक कार्बन कम वाला कंपाउंड बना रहे हैं। तो वही चीज़ NCERT लिखती है कि इस हेलोफॉर्म रिएक्शन में जो आपका प्रोडक्ट बनता है उसमें एक कार्बन एटम कम होता है। वेरी इंपॉर्टेंट लाइन, एनटीएस में से क्वेश्चन आपके पूछ सकते हैं। उसके बाद जो हेलोफॉर्म है वो कहाँ से बनना था, मैंने बताया जो आप सी एच थ्री निकाल रहे हो वही आपका हेलोफॉर्म में कन्वर्ट हो रही है। तो वही यहाँ लिख रहा है कि जो मिथाइल ग्रुप है वही आपका हेलोफॉर्म में यहाँ कन्वर्ट हो रहा है। इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, एक और लाइन NCERT लिखती है कि अगर उस रिएक्टेंट में जो आप रिएक्टेंट जिसका रिएक्शन करवा रहे हो इसमें अगर कहीं भी डबल बॉन्ड है, कार्बन कार्बन के बीच डबल बॉन्ड है, तो वो इसमें इफेक्ट नहीं होता है, ठीक है। वही चीज़ NCERT लिखती है कि it does not affect any carbon carbon double bond, ठीक है। तो अगर ये लाइन आ सकता है डायरेक्टली कि हेलोफॉर्म रिएक्शन की कौन सा स्टेटमेंट सही है, एक हो सकता है it forms product having one carbon atom more, it forms product having one carbon atom less, it does not affect carbon carbon double bond. तो दोनों जो सेकंड और थर्ड स्टेटमेंट मैंने बोला वो दोनों ही सही है हेलोफॉर्म रिएक्शन के लिए। ऐसा क्वेश्चन बना के दे सकते हैं। अच्छा, हेलोफॉर्म कहाँ से बनता है, मिथाइल ग्रुप से बनता है, ये मैंने बता दिया। ये चीज़ मैंने समझा दी कि यहाँ पे मिथाइल कीटोन्स में उन्होंने एल्डिहाइड को भी इंक्लूड किया है, ऐसे एल्डिहाइड जिसमें एटलीस्ट वन मिथाइल ग्रुप हो, और वैसा एक ही एल्डिहाइड है जिसका नाम मैंने बताया था एसेटाल्डिहाइड, ठीक। फिर ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट थी जिसको समझ नहीं आता मैंने समझा दिया। यहाँ पे ये ग्रुप की बात कर रहे हैं। उसके बाद एक और चीज़ ध्यान देना, ये जो इन्होंने लिखा है एन ए ओ आई, इसको बोलते कैसे हैं, मान लो कभी इन्होंने लिख के नहीं दिया, उन्होंने एक आ, उसका नाम लिख के दे दिया, तो कैसे पहचानोगे वही दिया है, तो इसको बोलते हैं हम लोग सोडियम हाइपोआयोडाइड, ठीक है, ये आपको ध्यान देना है। तो अब हम लोग को देखना है एग्जाम्पल 8.4। तो सिखा के जाता है कि कैसे आपको टॉलेंस टेस्ट और फेलिंग्स टेस्ट क्वेश्चन देखने को मिल सकता है आपके एग्जाम में, कैसे आपको इनको यूज करके पहचानना होगा एग्जाम में कि क्या रिएक्टेंट हो सकता है, ठीक है। वही चीज हम लोग यहाँ पे सीखने वाले हैं इसी कंसेप्ट। तो सबसे पहले पढ़ना स्टार्ट करते हैं, देखते हैं क्या क्या बोला है इसमें। सबसे पहले बोला है कि an organic compound A with molecular formula C eight H eight O, मतलब बोल रहा है कि एक Organic कंपाउंड ए है जिसका फॉर्मूला ये है, और ये क्या करता है, ऑरेंज रेड प्रेसिपिटेट देता है आपके टू कॉमा फोर डीएनपी के साथ। तो अगर आप याद करोगे, मैंने आपको जब एल्डिहाइड Ketone के रिएक्शन कराए थे तो मैंने आपको बोला था कि अगर 2,4 DNP के साथ येलो, ऑरेंज या रेड प्रेसिपिटेट मिलता है तो मतलब जो आपका रिएक्टेंट था वो या तो एल्डिहाइड होगा या तो Ketone होगा। तो ये चीज़ आपने यहाँ से कंफर्म कर ली इस लाइन से। तो अगर कभी भी आपको एग्जाम में ये लाइन देखने को मिलता है कि 2,4 DNP के साथ कोई कंपाउंड है जो कि ऑरेंज रेड प्रेसिपिटेट या कोई प्रेसिपिटेट दे रहा है, ठीक है, येलो ऑरेंज या रेड कलर का, समझ जाना है वो या तो एल्डिहाइड होगा या तो Ketone होगा। तो पहली चीज़ आपने यहाँ पे ये कर लिया कि ये अल्कोहल तो नहीं है, ठीक है, अल्कोहल तो नहीं, ये आपने यहाँ से डिफरेंशिएट कर लिया। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, and gives yellow precipitate on heating with iodine in the presence of sodium hydroxide. Iodine in the presence of sodium hydroxide, क्या ये देखते ही आपको याद आ रहा है कि ये हेलोफॉर्म रिएक्शन है जिसमें X2 in the presence of NaOH होता था। देखो अभी ऊपर हमने डिस्कस किया था ये चीज, ठीक है। और ये कह रहे हैं कि इसके साथ जब हम लोग रिएक्शन करवा रहे हैं, मतलब जो हेलोफॉर्म रिएक्शन करवा रहे हैं तो वो कलर दे रहा है, मतलब वो हेलोफॉर्म रिएक्शन पॉजिटिव है। तो आपने देखा था कि हेलोफॉर्म रिएक्शन कौन देता है, कीटोन्स देते हैं, मतलब बेसिकली मिथाइल कीटोन्स देते हैं, ऐसे कीटोन्स जिसमें सी डबल बॉन्ड ओ के बगल में सी एच थ्री लगा हो, या फिर अगर एल्डिहाइड की बात करोगे तो सिर्फ एक ही एल्डिहाइड देता था, एसेटाल्डिहाइड। अब देखो वही चीज मैंने यहाँ पे लिखी है, पहले रिएक्शन से आपने कंफर्म किया या तो ये एल्डिहाइड होगा या तो Ketone होगा, ठीक है, जो भी यहाँ पे ये फॉर्मूला दिया था। अब दूसरे से आपने कंफर्म किया क्योंकि ये हेलोफॉर्म रिएक्शन दे रहा है तो या तो वो एसेटाल्डिहाइड होगा या फिर वो Ketone में कौन सा कोई भी मिथाइल Ketone होगा जिसमें एक तरफ तो सी एच थ्री लगा ही होगा। अब देखो अगर आप फॉर्मूला ध्यान से देखोगे तो इसमें कितने कार्बन है, 8 कार्बन है। तो यहां से आप सीधे कंफर्म कर सकते थे अगर इसमें 8 कार्बन है तो एसेटाल्डिहाइड तो नहीं हो सकता क्योंकि इसमें तो 2 ही कार्बन पॉसिबल है। तो अब आपका ये पॉसिबिलिटी यहां से खत्म हो गया। बाकी अगले स्टेप में इसको और कंफर्म करता है, वो ज्यादा इंपॉर्टेंट लाइन है, आपको वो देखना है, ठीक है। अगले लाइन में क्या कह रहा है कि इट नाइडर रिड्यूसेस टॉलेंस और फेलिंग्स रिएजेंट, ठीक है। ये आपने देखा कि हेलोफॉर्म रिएक्शन तो दे रहा है, मतलब ये Ketone हो सकता था या फिर आपका एसेटाल्डिहाइड हो सकता था, लेकिन ये ना ही टॉलेंस को रिड्यूस कर रहा है ना ही फेलिंग्स को रिड्यूस कर रहा है। इसका मतलब क्या है, अगर आप याद करोगे टॉलेंस और फेलिंग्स टेस्ट में, उसमें हमने देखा था कि एक ही था जो दोनों ही नहीं देता था, जो कि था Ketone, मतलब कि आपका ये कंफर्म हो गया कि ये Ketone ही है, तभी ये टॉलेंस और फेलिंग्स के साथ रिएक्शन नहीं दिखा रहा है। तो अब यहाँ से आपने जो आपको आपके दिमाग में आया था कि एसेटाल्डिहाइड नहीं हो सकता क्योंकि कार्बन वहां पे 8 है लेकिन इसमें 2 ही होता है, ये आपने कंफर्म कर लिया इस पॉइंट से कि टॉलेंस और फेलिंग्स नहीं दे रहा है, मतलब कि ये आपका Ketone ही होगा, और कैसा Ketone होगा, मिथाइल Ketone होगा। इस तरीके से आपको एग्जाम में एलिमिनेट करना है। मान लो आपने जैसे एलिमिनेट किया कि अच्छा एल्डिहाइड नहीं होगा तो जो भी एल्डिहाइड वाले ऑप्शन है वो आप वहां से एलिमिनेट कर सकते हो। उसके बाद क्या कह रहा है कि इस, जब आप इस कंपाउंड को बेयर्स रिएजेंट के साथ रिएक्शन करवा रहे हो तो इसमें कोई भी डीकलराइजेशन नहीं देखने को मिल रहा है, ठीक है। और आपको अगर याद है बेयर्स रिएजेंट किसके लिए यूज होता था, अनसैचुरेशन टेस्ट के लिए, मतलब अगर कहीं भी आपको पाई बॉन्ड है तो आपको बता देता था। अब आपके दिमाग में क्या आएगा कि जब आपने स्टार्टिंग में कंपाउंड देखा होगा तो आपके दिमाग में आया होगा कि इसमें पाई बॉन्ड तो है, क्योंकि एल्केन का फॉर्मूला में क्या होता है C N H two N plus two, ठीक है। तो मतलब अगर सी टू है तो सी टू एच सिक्स होगा, मतलब कार्बन और हाइड्रोजन के नंबर्स इक्वल नहीं होता है जब एल्केन, जब अगर पाई बॉन्ड नहीं होता है उस कंपाउंड में। लेकिन इसको देखते आपको दिमाग में आना चाहिए तो पाई बॉन्ड होगा इसमें, क्योंकि ऑलमोस्ट सी सिक्स एच सिक्स जैसे बेंजीन है उसमें पाई बॉन्ड कितना सारा होता है, बहुत सारा, 3 पाई बॉन्ड होता है। तो वैसे ही इसको देखते आपके दिमाग में आना चाहिए कि ये पाई बॉन्ड तो है इस कंपाउंड में, ठीक है। और लेकिन यहाँ पे इस रिएक्शन से पता चल रहा है कि इसमें कोई भी अनसैचुरेशन टेस्ट ये नहीं दे रहा है, तो इससे आपको समझना है इसमें पाई बॉन्ड तो है लेकिन ऐसा पाई बॉन्ड है जिसमें हम लोग एडिशन नहीं करवा सकते हैं बी आर का, ठीक है। और ये किसमें मिलता है आपको, बेंजीन में मिलता है, क्योंकि आपको पता है बेंजीन बहुत ज्यादा स्टेबल होता है। तो ये आपको समझ में आया कि यहाँ पे आपका एरोमेटिक रिंग है।
ठीक। वैसे भी मैं आपको एक ट्रिक बताता हूँ, जब भी आपको ऐसा कंपाउंड दिखे जिसमें सी सिक्स एच सिक्स से ज़्यादा कार्बन और हाइड्रोजन है, समझ आना कि इसमें एक बेंजीन रिंग तो होगा, क्योंकि इसके अलावा आपको आपके सिलेबस में कोई भी ज़्यादा एरोमेटिक रिंग यूज होती नहीं है, ठीक है। तो ये आप यहाँ से आइडिया लगा सकते थे कि इसमें कोई ना कोई सी सिक्स सिक्स तो होगा ही, मतलब एक बेंजीन रिंग तो होगा ही। तो उस चीज़ को यहाँ पे ऐसे कंफर्म करते हैं कि अगर बेयर्स एजेंट के साथ रिएक्शन करने पर वो डीकलरेशन नहीं दे रहा है, मतलब कि इसमें अनसैचुरेशन नहीं होगा, लेकिन इसको देख के पता चला कि इसमें तो होना चाहिए था, मतलब इसमें अनसैचुरेशन ऐसा वाला है जो कि रिएक्शन नहीं देगा, मतलब इसमें एरोमेटिक रिंग के कारण अनसैचुरेशन है। ये आपने इस लाइन से कंफर्म किया, ये कंफ्यूज मत होना, ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन थी। तो आपने यहाँ पे क्या क्या सीखा, अगर डीएनपी के साथ रिएक्शन है मतलब एल्डिहाइड Ketone हो सकता था, हेलोफॉर्म दे रहा है मतलब या तो एल्डिहाइड में अब एक ही ऑप्शन बचा एसिटाल्डिहाइड या फिर मिथाइल Ketone कोई भी हो सकता है। आगे आपने कंफर्म किया क्योंकि ये टॉलेंस फेलिंग्स नहीं दे रहा है, मतलब ये आपका पक्का Ketone ही है, क्योंकि एल्डिहाइड तो देते हैं, तो इससे आपने कंफर्म किया कि एल्डिहाइड नहीं हो सकता है, ठीक। और फिर आपने इस डीकलराइजेशन वाले पॉइंट से पता किया कि इसमें आपका एक एरोमेटिक रिंग होगा, ये आपने कंफर्म किया। तो अभी तक आप कहां पे पहुंच गए हो, आप पहुंच गए हो कि जो आपका ए है वो आपका एक मिथाइल Ketone है जिसमें आपका एक एरोमेटिक रिंग है। अब अगर आगे चलते हो तो यहाँ पे बोल रहा है कि जब इस इस ए का रिएक्शन हम लोग क्रोमिक एसिड के साथ करवा रहे हैं, अगर आपको याद है क्रोमिक एसिड मैंने बताया था अल्कोहल वाले पॉइंट में स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट में आता है क्रोमिक एसिड, तो ये कार्बोक्सिलिक एसिड दे रहा है। अगर मैं आपको बोलता हूँ कि Ketone है उसको ऑक्सीडेशन करवाना है, तो क्या आप Ketone का ऑक्सीडेशन करवा क्या बनाओगे? आप कार्बोक्सिलिक एसिड बनाओगे, अल्कोहल तो बनाओगे नहीं, क्योंकि अल्कोहल से ऑक्सीडाइज होने के बाद Ketone बनता है, और Ketone से फाइनली कहाँ बनेगा, कार्बोक्सिलिक एसिड बनेगा। तो अगर ये नहीं भी बताते यहाँ पे कि यहाँ पे ऑक्सीडेशन करने पे कार्बोक्सिलिक एसिड मिला है, तो आपको खुद से समझ जाना चाहिए था कि अगर Ketone का ऑक्सीडेशन हो रहा है तो आपका कार्बोक्सिलिक एसिड मिलेगा। और उस कार्बोक्सिलिक एसिड का इन्होंने फॉर्मूला भी बताया हुआ है C seven H six O two. और मैंने बोला था कि जैसे आपको सी सिक्स एच सिक्स से ज़्यादा कार्बन हाइड्रोजन दिखे, समझ जाना इसमें एरोमेटिक रिंग है, और ये आपने कंफर्म भी अभी कर लिया था। तो अगर मैं आपको बोलता कि इस इन्फॉर्मेशन से जहाँ से आपने पता किया कि ये Ketone है, आप बताओ कि कौन सा Ketone होगा ये, तो मैंने आपको बोला कि इसमें मिथाइल Ketone है, तो आपको एक सी एच थ्री तो बनाना दिया, ठीक है। किससे जुड़ा होता है, कार्बन कार्बन से, ये आपने बना दिया। आपने और कंफर्म क्या किया था, इसमें एक एरोमेटिक रिंग है, और अगर आप ध्यान से देखो कितने कार्बन थे इसमें, तो आठ कार्बन थे, जिसमें से आपने दो बना दिए, तो बचे कितने, छः। तो आपके इसमें आपका कौन सा ऐसा कौन सा एरोमेटिक रिंग है जिसमें छह कार्बन होता है, आपको पता है बेंजीन होगा, तो आपने यहाँ पे क्या कर दिया, अपना नॉर्मल बेंजीन बना दिया, ठीक। ये तो ये आपका आपने फाइनली पता कर लिया कि आपका ए क्या था, मिथाइल Ketone था। उसके बाद ये कह रहे हैं कि जब इसका आपने ऑक्सीडेशन करवाया तो आपका एक कार्बोक्सिलिक एसिड बन रहा है, तो इसका कार्बोक्सिलिक एसिड कैसे बनाओगे, अभी बताया था मैंने ऊपर कि कार्बो जब भी Ketone का ऑक्सीडेशन कराओगे तो इसमें आपको कार्बन कार्बन के बीच बॉन्ड तोड़ना पड़ता है, ठीक है, और दोनों से फिर आप अपना अपना कार्बोक्सिलिक एसिड बना दोगे, तो इसमें आपका बन जाएगा बेंजोइक एसिड। ओ तो वही चीज़ यहाँ पे बनाई है कि बी जो है आपका बेंजोइक एसिड है और ए अपना मिथाइल Ketone है, ठीक। तो इस तरीके से आपको जो पॉइंट्स लिखे होंगे एग्जाम में इसको यूज़ करके कंक्लूजन तक पहुंचना है कि कौन सा रिएक्टेंट हो सकता है या फिर कौन सा प्रोडक्ट हो सकता है, ठीक है। मैंने सारे चीज़ का जो भी लाइन लिखी होगी यही सारे लाइन सबको मिलेंगे कि वो टॉलरेंस नहीं दिखाता है, वो फेलिंग्स नहीं दिखाता है, वो डीएनपी के साथ रिएक्शन कर रहा है, उसका ऑक्सीडेशन हो रहा है तो ये दे रहा है, या फिर बेयर्स एजेंट के साथ रिएक्शन नहीं देता है या देता है, ये सारे पॉइंट्स मिलेंगे। उससे क्या कंक्लूजन निकालना है मैंने आपको समझा दिया। और जो मैंने ट्रिक बताया कि अगर आपको सी सिक्स एच सिक्स से ज़्यादा कार्बन हाइड्रोजन दिखे, समझाना उसमें एक एरोमेटिक रिंग हो सकता है। आगे चलो, अब यहाँ पे आप बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन पढ़ने वाले हो, तो उससे पहले यहाँ पे एक पॉइंट है जिससे आपका A R क्वेश्चन बन सकता है। तो इस पैराग्राफ से आपका एक ही क्वेश्चन बन सकता है, A R क्वेश्चन, वो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहली चीज आपको ये पता होना चाहिए कि एल्डिहाइड और Ketone में जो अल्फा हाइड्रोजन होता है वो एसिडिक नेचर का होता है, ठीक है। ये आपके स्टेटमेंट में कभी आता है तो आपको ये इसको सही मानना है। क्यों एसिडिक होता है ये आपको समझना है।
ये देखो, सबसे पहले तो अल्फा हाइड्रोजन किसको बोलते हैं? जो कार्बन कार्बन के बगल वाला कार्बन है, इस पे जो हाइड्रोजन है इसको आप बोल रहे हो अल्फा हाइड्रोजन, और ये आपका एसिडिक नेचर का होता है, ये आपकी NCERT लाइन कहती है जो कि एकदम सही है। अब इसका रीजन क्या है? मान लो कभी आता है कि ये एसोसिएशन आ गया और रीजन इसका कुछ लिखा होगा, तो आपको पता होना चाहिए रीजन, सही रीजन क्या है इसका। तो ये सिंपल ये समझना है कि कभी भी कोई चीज एसिडिक क्यों हो सकता है या कोई एसिडिक नेचर क्यों दिखाता है, जब वो H प्लस दे और H प्लस देने के बाद जो कंजुगेट बेस बने वो आपका स्टेबल हो, तो H प्लस देने के बाद जो चार्ज बचता है वो कैसा बचता है? कार्बन पे नेगेटिव चार्ज बचता है। तो अगर यहाँ पे इस में कुछ ऐसा ग्रुप लगा हो जो इस कार, इस, इस कार्बन पे जो नेगेटिव चार्ज है उसको कम करे, क्योंकि आपको पता है चार्ज स्पीसीज जो है अनस्टेबल होता है, तो इस चार्ज को आपको कम करना पड़ता है। तो अगर इस पे इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप्स लगे हों तो इसको स्टेबल करेगा। अब आपको पता है कि जो कार्बोनिल कार्बन है वो अच्छा इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग इफेक्ट दिखाता है रेजोनेंस के कारण, ठीक है, मतलब रेजोनेंस के कारण ये इलेक्ट्रॉन विड्रॉ कर रहा है जो कि काफी स्टेबल कर देता है अपने कंजुगेट बेस को। वही आपको यहाँ पे दिख रहा है, देखो कार्बन से नेगेटिव चार्ज खींच के अपने मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव आइटम पे आ गया, ठीक। तो ये काफी ज्यादा स्टेबलाइज कर देता है, इसीलिए जो अल्फा हाइड्रोजन होता है एल्डिहाइड और Ketone का वो एसिडिक, ठीक है। रीजन समझ में आया? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, A/R क्वेश्चन आपका यहाँ से बन के आ सकता है, आपको समझना है। तो अब ये जो आपने देखा कि अल्फा हाइड्रोजन एसिडिक नेचर का होता है, इसके जो भी रिएक्शन है उसको देखने के लिए हम लोग रिएक्शन कॉपी खोलते हैं और इसके रिएक्शंस को देखते हैं। तो यहाँ तक हमने देख लिया था 21 नंबर रिएक्शन तक, जहाँ पे हमने हेलोफॉर्म रिएक्शन की बात की थी। अब हमने, अब हमें देखना है 22 नंबर रिएक्शन, जिसमें आपको क्या दिख रहा है कि एक एल्डिहाइड है, ठीक, उसका रिएक्शन डाइल्यूट NaOH और यहाँ पे सेकंड स्टेप में हीट डाला हुआ है। अब देखो सीधे याद करो, जब भी आपको दिख जाए एल्डिहाइड या फिर Ketone, क्या दिख जाए? एल्डिहाइड या Ketone दिख जाए, मतलब बेसिकली कार्बोनिल ग्रुप वाले कंपाउंड्स आपको दिख जाए और उसका रिएक्शन डाइल्यूट NaOH slash heat के साथ हो, आपको या तो ये रिएजेंट देखने को मिले या फिर आपको BaOH whole twice और हीट देखने को मिले। दोनों ही केस में आपको सेम रिएक्शन करवाना पड़ता है। सबसे पहले तो रिएजेंट याद करो, अगर मेरे को कार्बोनिल कंपाउंड दिखता है एल्डिहाइड Ketone और डाइल्यूट NaOH हीट दिखता है या फिर BaOH whole twice और हीट दिखता है, दोनों ही केस में मेरे को करवाना पड़ता है सेम रिएक्शन, जिसका नाम होता है एल्डोल कंडेंसेशन रिएक्शन। बहुत इंपॉर्टेंट नाम है, इसको याद करो अच्छे से। क्या करवाते हो आप, कौन सा रिएक्शन? एल्डोल कंडेंसेशन रिएक्शन करवाते हो। कैसे याद करोगे? एल्डिहाइड दिखे, डाइल्यूट NaOH और हीट दिखे, मेरे को क्या करवाना है? एल्डोल कंडेंसेशन करवाना है। करना क्या होता है, सिंपल याद रखो, ठीक है। बेसिक ट्रिक बताता हूँ कैसे आपको सॉल्व करना है इस रिएक्शन को। कुछ नहीं करना है आपको, ये जो आपको ये एल्डिहाइड दिख रहा है उसको ऐसे लिखना है कि जो कार्बोनिल ग्रुप वाला कार्बन है वो सीधा है, ठीक है। मतलब आप इसको ऐसे लिख सकते थे C H three C double one O H, लेकिन ऐसे आपको नहीं लिखना है, ठीक है, क्योंकि इसमें आप सही से सॉल्व नहीं करोगे, आपको मजा नहीं आएगा सॉल्व करने में। तो आप इसमें क्या करो, ऐसे लिखो इसको सी एच थ्री, मैं कहीं अच्छे से, हाँ, तो इसको कैसे लिखोगे, इसको ऐसे लिखो C H three C double bond O, ठीक है। आपने इसको ऐसे लिखा कि डबल बॉन्ड ओ जो है वो सीधा स्ट्रेट आपको स्ट्रेट लाइन में आ रहा है, ठीक है। इसी चीज को आपको एक बार फिर लिखना है, मतलब इसी कंपाउंड को आपको एक बार फिर लिखना है। एक बार तो आपने ऐसे लिखा कि जो डबल बॉन्ड है वो स्ट्रेट लाइन में आ रहा है, और दूसरे बार क्या लिखोगे, ऐसे लिखोगे जो इसका अल्फा हाइड्रोजन है वो इस ओ के पास है, मतलब कि इसमें अगर अल्फा हाइड्रोजन की बात करूं तो ये डबल बॉन्ड ओ के बगल वाले कार्बन पे जो हाइड्रोजन वो होगा, तो इसको आपने ऐसे लिखा C H three C H O, ठीक है, ये हो गया आपका अल्फा हाइड्रोजन और ये आपके ओ के पास आता है, तो इसको आपको ऐसे लिख देना है, मतलब। और इसमें से या तो मैंने आपको लिखने के लिए दिखाया था, इसको आपको एक्जैक्टली ऐसे लिखना है कि इसमें से एक एच को निकाल के लिखो, ठीक है, सी एच टू एच करके लिखो। अब करना क्या है आपको, कुछ नहीं, इस एच को इस ओ में लगा दो और अल्कोहल बना दो, ठीक है। तो आपका कुछ ऐसा हो जाएगा सी एच थ्री सी, इस ओ को आपने इस ओ में लगा दिया और यहाँ पे बन गया आपका ओ एच, ये पाई बॉन्ड आपका हट गया है और यहाँ पे पहले से एच था, और इस कार्बन और इस कार्बन को जोड़ दो तो ये आपका सी एच टू। तो दिख रहा है हमने क्या किया, इस एच को लिया, इस ओ के साथ जोड़ दिया, यहाँ पे ओ एच लग गया, और इस का, इस इन दोनों मॉलिक्यूल को जोड़ दिया हमने, ठीक है, इस, इस कार्बन से इस कार्बन को जोड़ दिया। ये आपको करना है। कभी भी आपका ये क्वेश्चन आए तो जब भी आप सिर्फ डाइल्यूट NaOH डाल रहे हो तो आपका जो प्रोडक्ट बनेगा वो ये बनेगा जो आपने यहाँ पे बनाया। अभी हमने हीट नहीं किया है, हीट करने पे आपको पता है क्या होगा, यहाँ पे एच टू निकल जाएगा, यहाँ पे पाई बॉन्ड आ जाएगा, जो कि आपने पहले भी किया हुआ है, एलिमिनेशन रिएक्शन किया हुआ है, तो वो हमें बाद में करना है, लेकिन ये स्टेप आपको बनाना आना चाहिए क्योंकि यहीं पे मोस्टली लोग गलत करेंगे। तो करना क्या होगा, कुछ नहीं, आपको ऐसे लिखना है इस चीज़ को कि डबल बॉन्ड ओ जो है आपका स्ट्रेट लाइन में आए, फिर उसी चीज़ को एक बार फिर लिखो ताकि जो अल्फा एच है वो ओ डबल बॉन्ड ओ के पास रहे, उस एच को लेके ओ में लगा दो, ओ एच बना दो, ठीक, पाई बॉन्ड आपका टूट चुका है। और उसके बाद इन दोनों कार्बन को जो पास पास थे उनको जोड़ दो, सिंगल बॉन्ड से। उसके बाद जब हीट करेंगे तो हीट करने में इसमें कोई भी ऐसा कंसेप्ट नहीं लगाना है कि हम लोग को OH निकालना है, कार्बोकेटाइन बनाना है, फिर रीअरेंजमेंट करना है, इसमें कुछ ऐसा दिक्कत नहीं है। इसमें कुछ नहीं करना है, जो आपको सी एच ओ दिख रहा है, ठीक है, उसके बगल में जो कार्बन है, ठीक है, ये आपका फर्स्ट नंबर कार्बन है, ये आपका अल्फा कार्बन है, ये आपका बीटा कार्बन है, तो अल्फा और बीटा के बीच आपको पाई बॉन्ड लगा दे, ठीक, ये आपको सिंपल करना है। तो हीट करने के बाद आपको ऐसा दिख, चलो इसी चीज को हम लोग अगले रिएक्शन में करके देखते हैं। ये तो आपने समझा, फिर से आपको वही सेम चीज अप्लाई करनी जो भी मैंने बताया। क्या करोगे, इसको आपको ऐसे लिखना है कि C double bond O straight chain में आए, तो इसको ऐसे लिखो C H three C double bond O, ये करना था। उसके बाद आपको अगले स्टेप में सेम चीज को फिर लिखना था, लेकिन ऐसे लिखना है कि जो अल्फा हाइड्रोजन है वो इस डबल बॉन्ड ओ के पास है। तो आपको पता है इसमें दो अल्फा हाइड्रोजन है, या तो इधर से लिखो इधर से लिखो, एक ही बात है, तो आप कहीं से भी लिख दो। तो ये आपको कुछ ऐसा दिखेगा, सी एच टू, एच को बाहर निकाल के लिख लिया है, सी डबल बॉन्ड ओ, ठीक। उसका क्या करना था, कुछ नहीं, इस एच को लेना था, इस ओ में लगा देना था, तो वही कर, वही कर रहे हो आप अभी, C H three C O में एच लगा दिया तो ये आपका ओ एच हो गया, यहाँ पे पहले से सी एच थ्री था ही। उसके बाद इस कार्बन को इस कार्बन के साथ जोड़ दोगे तो C H two C double bond O आ गया। उसके बाद क्या करना है अगले स्टेप पे, कुछ नहीं, जो भी कार्बोनिल कार्बन के बगल वाला कार्बन था वह हो गया आपका अल्फा कार्बन, जिसको आपने यहाँ पे अल्फा माना है, और उसके बगल वाला बीटा है, तो वहाँ से आप OH निकाल दोगे, यहाँ से एच निकाल दोगे और अपना पाई बॉन्ड लगा दो। यहाँ पे मैं OH निकाला गया, हाँ यहाँ OH निकल जाएगा, ठीक है, OH और एच निकल जाएगा तब पाई बॉन्ड लगेगा। तो ये OH निकाल दिया आपने और यहाँ पे आपने पाई बॉन्ड लगा दी, तो ये आपका फाइनल प्रोडक्ट बन गया जब आपने हीट कर दिया। और जब हीट नहीं किया था तो आपका जो हमने पहले बनाया था OH के साथ वो बनेगा। तो ये आपको करना है। तो अगर मैं आपको NCERT खोल के दिखाता हूँ तो आपको और अच्छे से समझ में आएगा। सबसे पहले हमने इथेनॉल लिया था, डाइल्यूट NaOH डाला तो आपका ये बना, जिसमें OH भी आ रहा है और CHO भी आ रहा है। अब ध्यान देना इसका नाम कैसे करना है। सबसे पहले आपने क्या लिया था, एल्डिहाइड, ये तो इथेनॉल है, सबको दिख रहा है यहाँ पे। उसके बाद जो आपका सेकंड प्रोडक्ट बन रहा है, क्या आपको इसमें एल्डिहाइड भी दिख रहा है और क्या आपको यहाँ पे अल्कोहल भी दिख रहा है? तो एल्डिहाइड का ALD और अल्कोहल का ओल, क्या बोलोगे इसको, एल्डोल बोलोगे। तो इसलिए इस प्रोडक्ट को हम लोग क्या बोलते हैं, एल्डोल बोलते हैं। और क्योंकि इसके बाद जब हम लोग हीट करते हैं तो H2 निकल जाता है, इसको हम लोग बोलते हैं बाद में एल्डोल कंडेंसेशन प्रोडक्ट। इतना समझ में आएगा कि इसको हम लोग एल्डोल कंडेंसेशन रिएक्शन क्यों बोलते हैं, क्योंकि पहले इसमें एल्डोल बनता है, उसके बाद इसका जब हम लोग कंडेंसेशन करवाते हैं, मतलब H2 निकालते हैं, तो इसमें एल्डोल कंडेंसेशन प्रोडक्ट फाइनल आपका बन जाता है। अब सेम यहाँ पे देखो, यहाँ पे आपको क्या क्या दिख रहा है, एक OH दिख रहा है और एक आपको यहाँ पे दिख रहा है Ketone, यहाँ पे एल्डिहाइड नहीं है, तो इसलिए आपका Ketone का के ई टी आया और अल्कोहल का ओ आया, तो ये ये आपका बन गया क्या, कीटोल। तो यहाँ आपका एल्डोल बना था क्योंकि इसमें एल्डिहाइड और OH था, लेकिन यहाँ पे आपका Ketone और OH है इसलिए ये कीटोल बना है। लेकिन फाइनल प्रोडक्ट दोनों में ही हम लोग एल्डोल कंडेंसेशन बोलते हैं, तो ये आपको कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। ये आपको ध्यान देना है कि दोनों में ही हम लोग फाइनल प्रोडक्ट को क्या बोलते हैं, एल्डोल कंडेंसेशन प्रोडक्ट बोलते हैं। बोल सकते थे हम लोग अलग नाम, लेकिन यहाँ सिमिलरिटीज के कारण दोनों को हम लोग एल्डोल कंडेंसेशन प्रोडक्ट ही बोलते हैं, तो ये आपको ध्यान देना है। बाकी इंपॉर्टेंट चीज़ ये थी कि इसमें जो पहले स्टेप में अगर सिर्फ डाइल्यूट NaOH डाल के दिया हुआ है तो आपने सिर्फ यहाँ पे जो बनाया पहले स्टेप में वो एल्डोल है, लेकिन अगर Ketone से बनना है तो यहाँ पे आपका कीटोल बनता है। क्यों, रीजन मैंने आपको समझा दिया। उसके बाद फाइनली आपने क्या करना है, जब H2 निकालोगे तो आपको जो भी कार्बन ग्रुप के बगल वाला कार्बन अल्फा कार्बन, उसके बगल वाला बीटा, अल्फा बीटा के बीच में आपको डबल बॉन्ड लगा देना है। ऐसे लगाना है कि OH आपने हटा दिया और H हटा दिया, ठीक है, सिंपल। ये मैं ट्रिक बता रहा हूँ आपको। अब चलो NCERT में क्या क्या पॉइंट्स मैंने हाईलाइट किए उसको हम लोग देख लेते हैं। सबसे पहली चीज, इसमें रिएजेंट मैंने बता दिया था, अगर आपको डाइल्यूट NaOH या हीट दिख जाए या फिर आपको BaOH whole twice या हीट दिख जाए, दोनों ही केस में आपको एल्डोल कंडेंसेशन करवाना पड़ता है अगर कार्बोनिल कंपाउंड दिया हुआ है। अच्छा, करवाना कैसे है, कुछ नहीं, इसको ऐसे लिखना है कि जो डबल बॉन्ड ओ है वो स्ट्रेट चेन में आए, और सिमिलरली जो आपका उसी मॉलिक्यूल को आपको फिर से ऐसे लिखना है कि अल्फा हाइड्रोजन इस ओ के पास है। उसके बाद इस H को लेना है, ओ में लगा देना है और आपका OH बना देना है, और इन दोनों कार्बन को जो पास पास थे उनको जोड़ देना है। ये आपने किया जब सिर्फ डाइल्यूट NaOH डाला है। उसके बाद जब हीट करते हो तो कुछ नहीं करना है आपको, जो आपका अल्फा और बीटा कार्बन है उनके बीच डबल बॉन्ड लगा देना है, OH और एक H हटा देना है। एक कार्बन से OH हटा दिया, दूसरे कार्बन से H हटा दिया और पाई बॉन्ड आपने लगा दिया। ये आपने पहले भी किया हुआ है, वही चीज़ मैंने यहाँ पे बताया आपको। और क्योंकि यहाँ पे अल्फा और बीटा के बीच लगा दिया इसलिए इसको क्या बोलते हैं, अल्फा बीटा अनसेचुरेशन प्रोडक्ट बोलते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट, ये आपको ध्यान देना है कि एल्डोल कंडेंसेशन में कैसा प्रोडक्ट बनता है, तो आपको याद रखना है कि एल्डोल कंडेंसेशन में अल्फा बीटा अनसेचुरेशन प्रोडक्ट बनता है। अब इंपॉर्टेंट चीज, क्वेश्चन आ सकता है कि इनमें से कौन सा जो भी हमने ऑप्शन दिया हुआ है एल्डोल कंडेंसेशन रिएक्शन नहीं दिखाएगा, तो उसमें आपको सिंपल ये चेक करना पड़ता है कि किसमें sp3 कार्बन पे अल्फा हाइड्रोजन नहीं है। अगर एक भी अल्फा हाइड्रोजन नहीं होगा sp3 hybridise carbon पे तो एल्डोल कंडेंसेशन रिएक्शन नहीं दिखाएगा, ये आपको ध्यान देना है, ठीक है। तो अगर चेक करना हो कभी भी तो हमेशा चेक करो कि अल्फा हाइड्रोजन है या नहीं है, और अल्फा हाइड्रोजन जो है वो sp3 hybridise carbon पे होना चाहिए, तभी वो एल्डोल कंडेंसेशन रिएक्शन दिखाएगा। इसमें जो पहले स्टेप पे बना था उसको एल्डोल बोलते हैं, अगर एल्डिहाइड से बना है और Ketone से बना है तो कीटोल बोलते हैं, ये मैंने समझा दिया था। और इसको अगर और अच्छे से देखोगे तो ये बीटा हाइड्रोक्सी एल्डिहाइड है, अगर आप देखोगे ध्यान से तो एल्डिहाइड ये रहा, ये अल्फा कार्बन, ये बीटा कार्बन, तो बीटा कार्बन पे OH लगा है, तो इसलिए क्या हो गया, बीटा हाइड्रोक्सी एल्डिहाइड है। तो अगर मैं आपको बोलता हूँ कि बीटा हाइड्रोक्सी एल्डिहाइड को क्या बोलेंगे तो उसको ही एल्डोल बोलते हैं। सिमिलरली बीटा हाइड्रोक्सी Ketone को क्या बोलेंगे तो उसी को कीटोल बोलते हैं। और ये जो आपने यहाँ तक रिएक्शन दिखा वो आपका एल्डोल रिएक्शन था, और पूरे रिएक्शन को जहाँ पे H2 भी निकल जाता है उसको हम लोग बोलते हैं एल्डोल कंडेंसेशन। ठीक है, वही चीज़ NCERT में बोलती है कि ये जो आपने यहाँ तक बनाया जिसमें बीटा हाइड्रोक्सी एल्डिहाइड या फिर बीटा हाइड्रोक्सी Ketone बन रहा है उसको हम लोग बोलते हैं एल्डोल रिएक्शन। तो कभी ये स्टेटमेंट आए कि आ, इन रिएक्शन जिसमें वो घुमाएंगे आपको कि बोलेंगे कि sp3 hybridise carbon पे अल्फा हाइड्रोजन प्रेजेंट है, ताकि आपका दिमाग एल्डोल कंडेंसेशन के नाम पे जाए। उसके बाद बोलेंगे कि इसमें आपका सिर्फ बीटा हाइड्रोक्सी एल्डिहाइड या बीटा हाइड्रोक्सी Ketone बन रहा है, तो बहुत लोग वहाँ पे ऑप्शन दोनों होगा, aldol reaction, aldol condensation reaction, तो आपको टिक करना है एल्डोल रिएक्शन। ये तो मैंने बता दिया कि एल्डोल जो है वो एल्डिहाइड और अल्कोहल से डिराइव होता है, इसलिए उसका नाम एल्डोल आता है। इसमें alpha beta unsaturated carbonyl compounds बनते हैं, तो ये मैंने यहाँ पे आपको समझा दिया। अब मान लो ये तो मैंने आपको तब बताया जब इन्होंने स्टेप वाइज लिख के दिया हो, मतलब एक स्टेप में डाइल्यूट NaOH दिया हो, तब उन्होंने बीच का कुछ पूछ लिया, मतलब एल्डोल वाला जो प्रोडक्ट है वो पूछ लिया, आपको फाइनल प्रोडक्ट नहीं पूछा है।
उस केस में आपको ऐसे करना है जिसमें आपको OH लगाना पड़ता है। मान लो उन्होंने दोनों लिख के दे दिया और, और आपसे फाइनल प्रोडक्ट पूछे, तो उस केस में क्यों आप फालतू टाइम वेस्ट करोगे OH लगाने का, ये तो आपको फाइनल आंसर निकालना आना चाहिए। कैसे करोगे? कुछ नहीं, सेम जैसे आपने लिखा था वैसे लिख लेना। उसके बाद इस कार्बन से डबल बॉन्ड ओ को हटा देना, इस कार्बन से आपने दो एच को हटा देना है और इसको जोड़ देना है। अगर आप ध्यान से देखोगे हमने ऐसा क्यों किया, हमने कुछ नहीं एच वाटर निकाला है, ठीक है, एच टू और ओ हटा दिया हमने और दोनों कार्बन को जोड़ दिया किससे, डबल बॉन्ड से, ये आपका बन जाएगा फाइनल प्रोडक्ट। तो वही मैंने यहाँ लिखा है कि अगर आपको कभी भी फाइनल प्रोडक्ट बनाना पड़े तो एक कार्बन से ओ निकालो, डबल बॉन्ड ओ, दूसरे से आप दो अल्फा हाइड्रोजन निकाल लो, जैसे पहले उसको लिख लेना जैसे मैंने समझाया था कैसे लिखना है उसको। उसके बाद कार्बन को डबल बॉन्ड कार्बन से जोड़ दो, इस, इससे आप फाइनल प्रोडक्ट तक चले जाओगे। ये तो हमने देख लिया कि एल्डोल कंडेंसेशन रिएक्शन, और इसमें आपने देखा कि दोनों हमने जो एल्डिहाइड लिए थे वो सेम को एक ही एल्डिहाइड को दो बार लिखा था, मतलब इसमें आपने सेल्फ एल्डोल किया। और वही चीज NCERT यहाँ लिखती है कि दो दो मोल लिया हुआ है, देखो ठीक है, दो मोल क्यों लिया, क्योंकि इसी चीज को आप करते थे, जो भी आप अगर दो मोल नहीं भी लिख के दिया है और कुछ मेंशन नहीं किया उसमें आपको एक ही रिएक्टेंट को दो बार लिख के, जैसे मैं यहाँ, मैंने यहाँ पे बताया वैसे लिख के आपको प्रोडक्ट बनाना पड़ता है। लेकिन अगला रिएक्शन है आपका क्रॉस एल्डोल कंडेंसेशन। इसमें आपको कैसे पहचानना है, कुछ नहीं, रिएजेंट आपका सेम रहेगा, डाइल्यूट NaOH या फिर आपका BOOH होल ट्वाइस, या फिर सीधे सीधे OH नेगेटिव भी लिख के दे सकते हैं जैसे यहाँ पे आपको दिख रहा है, और हीट दिखेगा आपको। एल्डोल और क्रॉस एल्डोल में कैसे डिफरेंशिएट करना है कि एल्डोल में वो एक ही आपको रिएक्टेंट लिख के देंगे, या तो सिर्फ एल्डिहाइड लिख देंगे या तो सिर्फ Ketone लिख देंगे, लेकिन क्रॉस में वो आपको दो अलग अलग एल्डिहाइड लिख के देंगे, ठीक है। जैसे यहाँ पे आपको दिख रहा है तो ये इथेनॉल है और ये आपका प्रोपेनल है, ठीक है। वैसे आपको यहाँ दिख रहा है ये एक एल्डिहाइड, ये आपका Ketone है। इस तरीके से अगर आपको दो रिएक्टेंट लिख के देते हैं तो समझ जाना है कि करना हमें इसमें सेम चीज़ ही है जैसे हम वहाँ करते थे, बस इसमें हम लोग क्या कर रहे हैं, इस रिएक्शन का नाम क्या होगा, तो इस रिएक्शन का नाम होगा क्रॉस एल्डोल कंडेंसेशन। बस इतना डिफरेंस, डिफरेंस कैसे पता करना है पता चल गया कि रिएजेंट आपका दोनों में सेम रहेगा, बस हमें रिएक्टेंट देख के पता करना है। अगर रिएक्टेंट एक ही बार लिख के दिया है, मतलब कोई भी एक टाइप का एल्डिहाइड है तो वो आपका नॉर्मल एल्डोल कंडेंसेशन है। लेकिन अगर दो अलग अलग लिख के दिए हैं, दो अलग अलग एल्डिहाइड हो सकते हैं या फिर एक एल्डिहाइड एक Ketone हो सकता है, तो दोनों अलग हो गया। तो अगर दो अलग अलग हैं तब उस केस में क्रॉस एल्डोल कंडेंसेशन करना है आपको। करना सेम चीज़ है जो अभी आपने किया था, मैं अभी आपको करके दिखाता हूँ। अब देखो एक एक टाइप का क्वेश्चन करते हुए इसमें जाते हैं। सबसे पहला डेफिनेशन कि अगर दो डिफरेंट टाइप के एल्डिहाइड और कीटोन्स हैं तो उसमें हम लोग क्या बोलेंगे, उस रिएक्शन का नाम एल्डोल कंडेंसेशन बोलेंगे या फिर क्रॉस एल्डोल कंडेंसेशन बोलेंगे, तो इसका नाम बोलेंगे हम लोग क्रॉस एल्डोल कंडेंसेशन, ठीक। दूसरा पॉइंट, मान लो मैं आपको डायरेक्टली ये रिएक्टेंट देता हूं और मैं पूछता हूं आपसे, बताओ इसमें कितने प्रोडक्ट्स बनेंगे, कितने टाइप के प्रोडक्ट्स बनेंगे। तो आपको समझना है कि तो उस केस में आपको चेक करना है कि इसमें दोनों के पास अल्फा हाइड्रोजन है या नहीं है, ठीक है। जैसे मैं अगर आपको चेक करके बताता हूँ, ये C H three C H O है, इसको अगर मैं लिख के दिखाऊँ आपको तो ऐसा दिखेगा आपको सी ओ एच और यहाँ पे आपका सी एच थ्री। तो कार्बनिक ग्रुप के बगल वाले कार्बन पे हाइड्रोजन है, मतलब इसमें अल्फा हाइड्रोजन है। इसको लिख के देखो, तो जब इसको लिखोगे तो इसमें आपको दिखेगा कि इसमें भी अल्फा हाइड्रोजन है, ठीक है। दिख रहा है आपको कार्बन, कार्बन के जो बगल वाले कार्बन उस पर हाइड्रोजन दिख रहा है, मतलब इसमें अल्फा हाइड्रोजन है, तो मतलब दोनों के पास अल्फा हाइड्रोजन है। तो अगर ये सीधे सीधे याद रखो, अगर दोनों ही रिएक्टेंट के पास अल्फा हाइड्रोजन प्रेजेंट है तो ये चार प्रोडक्ट्स देता है, मिक्सचर ऑफ फोर प्रोडक्ट्स आपको मिलता है, जिसमें दो आपका मिलता है, दो सेल्फ प्रोडक्ट मिलता है, दो क्रॉस मिलता है। अब दो सेल्फ क्या है, दो क्रॉस क्या है, उसको हम लोग बाद में देखेंगे। पहले ये समझ लो कि आपको चेक करना, अगर उन्होंने डायरेक्टली पूछा इसमें कितने प्रोडक्ट्स मिलेंगे, तो आपको चेक करना है कि जो रिएक्टेंट है उन दोनों के पास अल्फा हाइड्रोजन है या नहीं, अपना अपना अल्फा हाइड्रोजन। अगर दोनों के पास अल्फा अल्फा है तो दोनों चार प्रोडक्ट देंगे टोटल, जिसमें से दो जो है आपका सेल्फ एल्डोल कंडेंसेशन होगा और दो आपका क्रॉस एल्डोल कंडेंसेशन होगा। ठीक है, ये क्या चीज़ है अभी आपको समझाता हूँ। वैसे ही अगर आप नीचे आओगे, इसको देखो तो इसमें भी चेक करो, इसमें मैं मान लो आपसे पूछता हूँ कि ये दो रिएक्टेंट है, मुझे बताओ इसमें कितने प्रोडक्ट्स बनेंगे, तो आप चेक करो अल्फा हाइड्रोजन है या नहीं है। इस कार्बन ग्रुप के बगल में जो कार्बन है उस पर आपको अल्फा एच दिख रहा है, तो इसमें मतलब इसमें तो अल्फा एच है। इसमें चेक करो तो ये आपका कार्बन कार्बन है, इधर तो कोई आपका कार्बन है नहीं, तो इधर चेक करोगे तो इधर एक दो तीन चार बार बना चुका है, मतलब इसमें कोई भी हाइड्रोजन नहीं होगा, तो इसके पास कोई भी अल्फा हाइड्रोजन नहीं है, तो जीरो अल्फा एच है यहाँ पे। तो मतलब इसमें सिर्फ सिर्फ एक ही रिएक्टेंट के पास अल्फा एच है, तो वहां पे जब दोनों के पास था अल्फा एच तो आपको कितने प्रोडक्ट्स मिले थे, चार। यहाँ पे सिर्फ एक ही के पास अल्फा एच है तो कितने प्रोडक्ट्स मिलेंगे आपको, सिर्फ दो प्रोडक्ट्स मिलेंगे, मतलब आधे हो गए। वही चीज़ मैंने आपको बताया। तो कभी भी अगर डायरेक्टली ये क्वेश्चन पूछा है कितने प्रोडक्ट्स बनेंगे तो आप ऐसे चेक कर लो कि अल्फा एच है नहीं है। अगर दोनों के पास अल्फा एच है तो चार प्रोडक्ट, एक ही के पास अल्फा एच है तो आधा हो जाएगा, दो प्रोडक्ट मिलेगा। और इसमें जैसे वहां पे था दो सेल्फ दो क्रॉस, इसमें एक सेल्फ एक क्रॉस। ठीक है, अब सेल्फ क्या है क्रॉस क्या है, देखो सिंपल समझो। अगर मैं आपको ये दो रिएक्टेंट दे देता हूँ, अगर मैं आपको ये दो रिएक्टेंट देता हूँ और बोलता हूँ मुझे इसका एल्डोल कंडेंसेशन करके दिखाओ, मैंने आपको बोला नहीं कि मुझे सेल्फ करो या क्रॉस करो, ठीक है। अगर मैं क्रॉस बोल देता हूँ तब तो आप दोनों का अलग अलग करोगे। अगर मान लो मैं आपको ये रिएक्टेंट लिख के देता हूँ और मैं आपको बोलता हूँ मुझे इसका एल्डोल कंडेंसेशन करके दिखाओ, तो इसमें आप क्या क्या कर सकते हो, देखो आप इसको ले सकते हो एक बार और इसी का इसी के साथ अपना एल्डोल कंडेंसेशन करा सकते हो। अब मान लो मैं आपको क्या बोलता हूँ, अब हम लोग देखते हैं जो मैंने बात की थी आपको दो सेल्फ मिलेगा दो क्रॉस मिलेगा, ये क्या चीज़ है, देखो नाम में ही है, सेल्फ मतलब खुद के साथ। तो यहाँ पे आपको दो रिएक्टेंट दिख रहे हैं। एक बार मान लो ये जो इथेनॉल है ये खुद के साथ, जैसे हमने ऊपर किया था एल्डोल कंडेंसेशन, वही करके आपका प्रोडक्ट बना ले। एक बार ये प्रोपेनल खुद के साथ एल्डोल कंडेंसेशन करके प्रोडक्ट बना ले, उस केस में आपके दो प्रोडक्ट्स मिल जाएंगे। तो ये दोनों प्रोडक्ट्स आपके सेल्फ एल्डोल वाले होंगे क्योंकि दोनों खुद के साथ करके बनाए हैं। दूसरा क्या हो सकता है, ये दोनों आपस में करें, लेकिन आपस में आपके दिमाग में कि भैया आपस में तो एक ही ऑप्शन है, चाहे आप इसको इसके साथ कराओ या इसको इसके साथ कराओ, नहीं फर्क आएगा। क्यों? क्योंकि एक बार ये अपना कार्बोनिल कार्बन दे सकता है और ये आपका अल्फा एच देगा, और एक बार ये आपका कार्बन कार्बन दे सकता है और ये आपका अल्फा एच, ठीक है। इसलिए यहाँ पे दो क्रॉस भी मिलते हैं। अब कैसे करना है समझना है, देखो अभी मैंने आपको बताया था क्या ट्रिक बताया था, कुछ नहीं, एक से डबल बॉन्ड ओ निकालो, दूसरे आपके कार्बन से दो अल्फा एच निकालो और कार्बन को डबल बॉन्ड कार्बन से जोड़ दो। इसको अगर मैं खोल के आपको लिख के दिखाता हूँ तो सबसे पहले मैंने आपको लिखना सिखाया था, कैसे लिखना है, ऐसे लिखना है कि जो कार्बन कार्बन का ओ है वो स्ट्रेट स्ट्रेट लाइन में है, तो C H three C double bond O H ऐसे आपने लिख दिया, ठीक है। और उसी चीज़ को आप अभी आप सेल्फ करा दो तो उसी चीज़ को आप फिर से लिखोगे एक बार, तो ऐसे लिखना है कि अल्फा एच जो है आपको यहाँ पे ओ के पास है, तो यहाँ पे आपने H C H two C O H मतलब सी एच ओ, ठीक है। उसके बाद क्या बोलता मैंने ट्रिक, अगर आपको फाइनल देखो यहाँ पे एन ओ एच सात दिया हुआ है तो आपको फाइनल प्रोडक्ट बनाना है, कैसे करोगे, कुछ नहीं, यहाँ से ओ हटा दिया आपने, यहाँ से आपने ओ हटा दिया, यहाँ से आपने दो एच हटा दिए और कार्बन को डबल बॉन्ड कार्बन से जोड़ दिया, तो आपका बनेगा क्या ऐसा C H three C double bond C C H O, ठीक है। यहाँ पे भी अपना इसका एच है तो ये एच यहाँ पे लिख दिया, यहाँ पे भी एक एच है तो यहाँ एच ये लिख दिया। अगर मैं आपको चेक कराऊँ तो यहाँ पे आपको दिख रहा है यही सेम चीज़ बना के रखा है, C H three C H double bond C H C H O but two enal, एक प्रोडक्ट आपने बना लिया। तो ये पहला सेल्फ प्रोडक्ट आपने बना लिया। अब ये तो आपने इथेनल के लिए बना लिया, अब आपको क्या करना है, प्रोपेनल के लिए भी एक सेल्फ बनाना होगा। तो कैसे लिखोगे इसको, वैसे ही सबसे पहले इसको ऐसे लिखो कि जो कार्बोनिल ग्रुप का ऑक्सीजन है वो आपके स्ट्रेट लाइन में आ जाए, तो C H three C H two C double bond O ये लिख लिया। उसके बाद उसको वैसे ही वापस से लिखो ताकि जो अल्फा एच है, जो अल्फा एच है वो आपका ओ के पास है। अब यहाँ एक इंपॉर्टेंट चीज सीखने वाले हो, क्या क्या सीख रहे हो यहाँ पे, देखो बहुत लोग यहाँ पे ये गलती कर देंगे कि जैसे अभी तक हम लोग दो कार्बन वाले ले रहे थे तो इजीली लिख दे रहे थे, वहीं यहाँ पे ये गलती करेंगे। वो क्या करेंगे, यहाँ पे सीधे ऐसे लिख देंगे H C H two H two C H O, ठीक है। ये गलत है क्योंकि मैंने क्या बोलता, कार्बोनिल ग्रुप के जो ऑक्सीजन है उसके पास ऐसे लिखो कि अल्फा एच है। क्या ये अल्फा एच है? नहीं, ये तो बीटा एच है। अल्फा कार्बन तो ये रहा, कार्बन ग्रुप के बगल वाले कार्बन तो एच होता है, वो आपका अल्फा एच होता है। तो यह है आपका अल्फा एच। तो आपको ऐसे लिखना था कि ये इसके पास है और आपने इसको ऐसे लिख दिया कि बीटा एच इसके पास है, तो यहाँ पे ये गलती नहीं करनी है, इसको आपको इस तरीके से लिखना है कि अल्फा एच पास है ऑक्सीजन के। तो यहाँ देखो इसको कैसे लिखना था। तो अगर आप इसको ध्यान से देखते हो तो इसमें अल्फा कार्बन ये है, तो आपको इसको लिखना है ऑक्सीजन के पास। तो कैसे लिखोगे, इसमें देखो सी एच टू है तो आपने एक एच निकाल लिया, सी एच बचा, उसके बाद इस, इसी कार्बन पे सी एच थ्री लगा हुआ है तो आपने यहाँ पे सी एच थ्री लगा दिया, और इसी कार्बन पे आपका क्या है, सी एच ओ है, तो इसमें आपने लिख दिया सी एच ओ। अब आप यहाँ से जो आप करते थे सेम चीज़ करोगे, मतलब यहाँ से आपने ऑक्सीजन हटा दिया, यहाँ से दो एच हटाने थे इस कार्बन से, दोनों एच हटा दिए, उसके उसके बाद दोनों कार्बन को डबल बॉन्ड से जोड़ दिया, आपका फाइनल प्रोडक्ट बनता है C H three C H two C double bond C C H O, और इस कार्बन पे क्या था, सी एच थ्री था, तो यहाँ पे सी। अगर मैं इसको मैच करता हूँ तो देखो सेम चीज़ आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट था, ये एग्जाम्पल ध्यान से रखना कि हमेशा ये गलती बहुत लोग गलती करेंगे, सीख जाएंगे अच्छे से कि हाँ भैया डबल बॉन्ड ओ को स्ट्रेट में लिखना है, फिर अल्फा एच को आ, उसके पास लिख के हम लोग को एच टू हटा देना है और जोड़ देना है। और ये बोलते बोलते वो गलती क्या करेंगे कि वो अल्फा एच की जगह बीटा एच को सामने रख के अपना एच टू निकाल लेंगे। ये गलती नहीं करनी, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ थी मैंने जो आपको समझाई। तो ये जो आपने दो अभी बनाए दोनों क्या थे, सेल्फ प्रोडक्ट थे। लेकिन क्रॉस में क्या करोगे, क्रॉस में कुछ नहीं, नाम बता रहे, एक बार आप इथेनॉल लोगे, एक बार आप अपना प्रोपेनल लोगे। डिफरेंस क्या आएगा कि एक बार आप इससे ऑक्सीजन निकालोगे और इससे अल्फा एच, और दूसरे बार इससे ऑक्सीजन निकालोगे और इससे अल्फा एच, ठीक है। तो करके देखते हैं। तो एक बार मैं क्या करता हूँ, इथेनॉल से ओ निकालता हूँ, तो इसको मैं लिखूंगा ऐसे C H three C double bond O H, ठीक है। और जिससे मेरे को अल्फा एच निकालना है तो उसको मैं ऐसे लिखूंगा कि अल्फा एच ओ के पास है, तो फिर वही चीज़ जो अभी हमने की थी, एच सी एच, इसी में सी एच थ्री लगा है और इसी में सी एच ओ लगा है। क्या करना है हम लोग को फाइनल प्रोडक्ट बनाने के लिए, कुछ नहीं, यहाँ से एच हटाया, दोनों एच, यहाँ से ओ हटा दिया और कार्बन कार्बन को डबल बॉन्ड से जोड़ दिया, तो C H three C double bond C C H three, पहला क्रॉस प्रोडक्ट जो है आपका ऐसा ही बना है, दिख रहा है। दूसरी बार क्या करेंगे, इस बार हमने क्या किया था, इथेनॉल से ओ निकाला था, अगले बार हम लोग प्रोपेनल से ओ निकालेंगे, तो, तो उसको कैसे लिखेंगे, कुछ नहीं, C H three C H three C H two C double bond O H, ऐसे लिखा कि हम लोग को जो ओ है वो स्टेट में आ गया। उसके बाद हम लोग इससे अल्फा एच निकालें तो इसमें कोई दिक्कत नहीं अल्फा एच का, सीधे सीधे जो कार्बन है उसके बगल वाला कार्बन ये रहा, इससे अल्फा आपको अल्फा एच निकालना है तो इसको लिख दो H H C H two C H O. करना क्या है, कुछ नहीं, अल्फा एच से आपने दोनों एच हटा दिया, यहाँ से ओ हटा दिया और जोड़ दिया, तो C H three C H two C double bond C, ठीक है, एच अपना देख लेना, मैं एच नहीं लिख रहा हूँ। फाइनल प्रोडक्ट आपका ये बना, ठीक है। इस तरीके से आपको करना है। तो ये जो दोनों प्रोडक्ट्स आपका क्रॉस थे और ये दोनों प्रोडक्ट्स आपके क्या थे, सेल्फ थे। तो कितने नंबर ऑफ प्रोडक्ट्स बनेंगे ये कैसे पहचानना है ये मैंने बता दिया। प्रोडक्ट्स बनाने कैसे एक्चुअली वो मैंने बता दिया। सेल्फ कैसे बनाना है, क्रॉस कैसे बनाना है ये बता दिया मैंने आपको। जो गलती आप यहाँ पे कर सकते थे अल्फा एच की जगह बीटा एच लेने का या फिर गामा एच लेने का, वो मैंने आपको समझा दिया। हमेशा कार्बोनिल ग्रुप के बगल वाले कार्बन से अल्फा एच निकालना है, तो हमेशा जब भी लिखोगे तो ऐसे लिखना कि ओ के पास वो वाला कार्बन आए जिसमें अल्फा एच है। अब हम लोग ने जो सीखा इसी चीज़ को यहाँ पे अप्लाई करते हैं। यहाँ में हमने डिस्कस किया था कि इसमें सिर्फ दो ही प्रोडक्ट्स बनेंगे क्योंकि इसमें एक के पास जो है जीरो अल्फा एच है, ठीक। अब देखो हमने डिस्कस किया था कि अगर सेल्फ देना है तो उसके पास अल्फा एच तो होना ही चाहिए, एस पी थ्री कार्बन। तो यहाँ पे तो जीरो अल्फा एच है, तो क्या ये सेल्फ एल्डोल कंडेंसेशन देगा? तो नहीं देगा। तो आप इससे तो सेल्फ नहीं बना सकते, तो सेल्फ आपका सिर्फ इससे बनेगा। तो इससे आप हम लोग सेल्फ बना लेते हैं एक बार, कैसे बनाएंगे? अब देखो ये हमने डिस्कस किया कि ये सेल्फ नहीं देगा, सेल्फ आपका सिर्फ ये देगा क्योंकि इसके पास अल्फा एच है, इसके पास अल्फा एच नहीं है, जीरो अल्फा एच है। पहले तो इसको ऐसे लिखो कि जो कार्बन ग्रुप पे ऑक्सीजन है वो स्ट्रेट लाइन में है, तो इसको आप अगर लिखते हो तो ऐसा दिखेगा आपको C double bond O C H three. उसके बाद उसी चीज को ऐसे लिखोगे जो अल्फा हाइड्रोजन है, जो अल्फा हाइड्रोजन है वो ऑक्सीजन के पास है। तो अल्फा हाइड्रोजन कौन था, कौन सा था? इधर तो अल्फा हाइड्रोजन था नहीं, अल्फा हाइड्रोजन ये रहा, तो इसको आपको उसके पास लाना है। तो इसमें इसको आपको कैसे लिखोगे, H C H two C double bond O और इधर क्या है अपना बेंजीन है, ठीक है, ये रहा अपना। उसके बाद क्या करना था, कुछ नहीं, अगर आपको फाइनल, क्योंकि यहाँ पे हीट भी दिया है और अपना एल्कली भी दिया हुआ है, तो आपको फाइनल प्रोडक्ट देना है। तो उसमें मैंने बताया था कुछ नहीं, इस कार्बन से एच टू हटाओ, इस कार्बन से ओ हटाओ और जोड़ दो डबल बॉन्ड से, तो आपका फाइनल प्रोडक्ट ऐसा दिखेगा, सी थ्री है, double bond C C double bond O C, sorry, ये आपका, ये हमने क्या बनाया, सेल्फ बनाया। अब जब आप आंसर मैच करने जाओगे तो आपको दिखेगा भैया ये तो आंसर नहीं है, यहाँ पे देखो यहाँ तो कोई सी एच थ्री है ही नहीं। क्यों? क्योंकि हमने जो अभी प्रोडक्ट बनाया वो सेल्फ बनाया, यहाँ पे सेल्फ नहीं मांग रहे थे। देखो क्वेश्चन में अगर आपको मान लो डायरेक्टली दो अलग अलग एल्डिहाइड या दो अलग अलग Ketone दिया है, उन्होंने कुछ स्पेसिफाई नहीं किया कि हमें सेल्फ चाहिए या क्रॉस चाहिए, तो आपको हमेशा क्रॉस बनाना है क्योंकि उन्होंने दिया ही अलग अलग है, क्योंकि उनको क्रॉस चाहिए। लेकिन मान लो उन्होंने अलग अलग दे दिया, आपके साथ खेल गए, आपको हमेशा याद आएगा कि अच्छा अलग अलग दिया मतलब क्रॉस एल्डोल करना है, और आपको ये पता ही नहीं कि वो सेल्फ भी दिखा सकता है, और उन्होंने मान लो क्वेश्चन में लिख दिया है कि हमें इसका सेल्फ एल्डोल दो, ठीक है, तो इसमें एक ही प्रोडक्ट बनने वाला है सेल्फ का, क्योंकि ये तो दिखाएगा नहीं, तो वो बहुत अच्छा क्वेश्चन बन जाएगा फिर आप। तो ये आपको ध्यान देना है। तो इसमें सेल्फ आपको बनाना आना चाहिए, जो कि मैंने आपको पहले सिखा दिया, ठीक है। सेल्फ में क्या करना है, कुछ नहीं, ऐसे क्वेश्चन में आपको पता चल गया कि एक ही सेल्फ बनेगा क्योंकि एक के पास अल्फा एच है नहीं, तो जो सेल्फ बनाएगा उसको उससे सेल्फ आपको बनाना आता है तो आप बना लेना, जैसे मैंने अभी आपको बताया। अब क्रॉस बनाना देख लेते हैं, क्रॉस कैसे बनाना है। क्रॉस में तो ईजी है। अब क्रॉस में क्या कर सकते थे, दो ऑप्शन था, एक बार आप एक से कार्बोनिल ऑक्सीजन निकाल सकते थे और एक बार आप उसी से अल्फा एच निकाल सकते थे। मतलब आप या तो एक बार इससे ओ निकाल सकते थे और इससे एच, एक या तो फिर एक बार इससे ओ निकाल सकते थे, इससे एच निकाल सकते थे। लेकिन इसमें दिक्कत क्या आई, दिक्कत ये आई कि इसके पास तो अल्फा एच है नहीं, तो ये अल्फा एच वाला कभी भी पॉसिबिलिटी देगा नहीं। तो आपके पास एक ही ऑप्शन है कि आप अल्फा एच इसी से निकालो और इससे आप ओ निकालो, ठीक है। तो इसलिए आपको इसको ऐसे लिखना होगा कि C double bond O एच, क्योंकि यहाँ से ओ डबल बॉन्ड ओ निकालना है और इससे आपको अल्फा एच निकालना है, तो इसको ऐसे लिखो कि अल्फा एच जो है वो ऑक्सीजन के पास है, तो ये आप लिख, आपने लिख दिया इसको H two C double bond O. उसके बाद क्या करना था, कुछ नहीं, एच टू हटाओ, यहाँ से ओ हटाओ, जोड़ दो, तो आपका कुछ ऐसा दिखेगा। बेंजीन देख लेना भाई, मैंने बना रहा हूँ, ठीक है। ये आपका देखो यहाँ पे कोई सी एच थ्री नहीं आया जो कि आपको यहाँ पे दिख रहा था, हम्म, वही चीज़ बना क्योंकि यहाँ पे क्रॉस बनाया था। प्रोडक्ट बनाना सीख गए हम लोग, कब क्या बनाना है ये हम लोग को समझ में आना चाहिए। अब इसमें तो चलो एक के पास अल्फा एच नहीं था, ठीक है, मान लो इसके पास अल्फा एच होता, ठीक है, तब क्या करते, तब मेजर प्रोडक्ट क्या देते, इसमें तो चलो मेजर प्रोडक्ट क्रॉस का एक ही बनता। तो वही चीज़ मैंने यहाँ लिखी है कि अगर मान लो एल्डिहाइड और Ketone का क्रॉस करवाना है आपको और दोनों के पास अल्फा एच प्रेजेंट है, दोनों के पास आपका अल्फा एच प्रेजेंट है, उस केस में आपको एल्डिहाइड से कार्बोनिल ऑक्सीजन निकालना है और Ketone से आपको अल्फा एच निकालना है, ठीक है। ये याद रखो, ये ट्रिक याद रखो, कभी आता है ऐसा क्वेश्चन, चांस कम है लेकिन अगर आता है तो ये आपको याद रखना है कि अगर सिर्फ एक ही मेजर देना है क्रॉस के केस में और एल्डिहाइड और Ketone है और दोनों के पास अल्फा एच है, तभी आपके पास ऑप्शन बनेगा। अगर एक के पास अल्फा एच तो आपका क्रॉस का एक ही ऑप्शन है, ठीक है, जिसका, जिसके पास अल्फा एच होगा वो अल्फा एच देगा, जिसके पास नहीं होगा वो नहीं दे पाएगा। लेकिन मान लो दोनों के पास अल्फा एच है तो उस केस में आप एल्डिहाइड से ओ निकालोगे और Ketone से अल्फा एच निकालोगे, ठीक है, और अपना मेजर प्रोडक्ट दे दो। तो यहाँ पे आपका एक बहुत important reaction aldol condensation reaction और क्रॉस एल्डोल कंडेंसेशन रिएक्शन खत्म हुआ। अच्छे से जो मैंने पॉइंट्स आपको यहाँ पे डिस्कस किए हैं इसको अच्छे से देख लेना, क्योंकि यहाँ पे बहुत लोग कंफ्यूज करते हैं। यही इन वीडियोस का खासियत है कि मैं आपको यहाँ पे गलतियाँ बता रहा हूँ, क्योंकि मैं खुद जानता हूँ कि ये गलती मैं कर सकता था जिसको मैंने सुधारा है, इसलिए मैं आपको ये बता पा रहा हूँ। अब आते हैं एक बहुत इंटरेस्टिंग रिएक्शन में, कैनिज़ारो रिएक्शन, क्योंकि एल्डोल कंडेंसेशन जो अभी आपने देखा उससे ये बहुत सारी चीज़ें इसमें आपकी कॉन्ट्राडिक्ट कर रही है। पहला चीज़ आपने देखा कि अगर एल्डोल कंडेंसेशन दिखाना है तो उसके पास क्या होना चाहिए, S P three hybridise carbon पे अल्फा हाइड्रोजन होना चाहिए। कैनिज़ारो रिएक्शन के लिए क्या कंडीशन है, इसमें कोई भी अल्फा हाइड्रोजन प्रेजेंट नहीं होना चाहिए, तब ये रिएक्शन दिखाता है, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट, पूछ देंगे कि इनमें से कौन सा कैनिज़ारो रिएक्शन देगा, तो उसमें आपको चेक करोगे कि किसमें अल्फा हाइड्रोजन नहीं है। वहीं पे अगर पूछते हैं कि एल्डोल कंडेंसेशन कौन सा देगा तो उसमें आप चेक करोगे कि कौन किसमें अल्फा हाइड्रोजन प्रेजेंट है, पहला पॉइंट। दूसरा, अगर मैं आपसे पूछता हूँ कि कैनिज़ारो रिएक्शन किस टाइप का रिएक्शन है, तो आपको एकदम याद रखना है कि कैनिज़ारो रिएक्शन में डिसप्रोपोर्शनेशन होता था, मतलब ये डिसप्रोपोर्शनेशन टाइप का रिएक्शन है जिसमें एक का ऑक्सीडेशन होगा और उसी का आपका रिडक्शन होगा। वही चीज़ यहाँ पे लिखिए कि यहाँ पे सेल्फ ऑक्सीडेशन और सेल्फ रिडक्शन होता है। पहचाना कैसे है, सबसे पहले एल्डोल कंडीशन में क्या आपके रिएजेंट क्या देखने को मिलता था, आपको एल्कली देखने को मिलता था हीट के साथ, और अगर आपने ध्यान दिया होगा तो आपको डाइल्यूट एल्कली हीट देखने को मिलता था, लेकिन यहाँ पे आपको कंसंट्रेटेड देखने को मिलता है और हीट दिखता है, तो ऑलमोस्ट सेम है, ऑलमोस्ट सेम है। जैसे यहाँ पे आपको दिख रहा है कंसंट्रेटेड NaOH और हीट, वहाँ पे आपको दिखा था डाइल्यूट NaOH और हीट, या फिर सिर्फ NaOH हीट दिया। लेकिन कैसे आप पता करोगे भैया यहाँ पे कैनिज़ारो करना है या फिर आपका एल्डोल कंडेंसेशन करना है, तो आपको याद रखना है कुछ नहीं, सिंपल देखो इसके पास क्या अल्फा हाइड्रोजन है, नहीं है। अगर अल्फा हाइड्रोजन नहीं है मतलब क्या दिखाएगा, कैनिज़ारो करवाएगा। लेकिन अगर इसमें अल्फा हाइड्रोजन होता तो हम लोग अपना एल्डोल करवाते हैं। तो इसलिए यहाँ पे बोला है कि अगर अल्फा हाइड्रोजन नहीं है तब तभी आप कैनिज़ारो कराओगे, ठीक है। तो ऐसे पहचानना है। रिएजेंट आपको ऑलमोस्ट सिमिलर देखने को मिलेगा। मान लो अगर कंसंट्रेटेड लिखा है तब तो थोड़ा पहचान जाओगे कि उसमें डाइल्यूट होता है, इसमें कंसंट्रेटेड होता है। लेकिन इससे बेटर तरीका है कि आप देखो क्या इसमें अल्फा हाइड्रोजन है, तो इसमें आपको दिख रहा है अल्फा हाइड्रोजन नहीं है, अल्फा कार्बन ही नहीं है तो कहाँ से होगा, इसमें आपका अल्फा हाइड्रोजन नहीं है, देखिए चारों उसकी वैलेंसी फिल, और इसलिए क्या दिखाएगा, कैनिज़ारो दिखाएगा। करना क्या होता है, कुछ नहीं, जो भी आपको यहाँ पे दिख रहा है उसी का एक बार ऑक्सीडेशन, उसी का रिडक्शन। इसमें मेनली जो रिएक्शन दिखाते हैं वो कौन दिखाते हैं, एल्डिहाइड्स दिखाते हैं। ये आपको ध्यान देना है कि कैनिज़ारो कौन रिएक्शन दिखाता है, एल्डिहाइड दिखाता है। Ketone का मोस्टली नहीं दिखाता क्योंकि Ketone में आपको अल्फा हाइड्रोजन मिल ही जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ है, इसलिए एल्डिहाइड ये रिएक्शन। तो अगर ये आपसे पूछते हैं कि इनमें से कौन सा, एक तो ये पूछेंगे कि इनमें से कौन सा कैनिजारो दिखाएगा, तो आपको चेक करना होता है अल्फा एच, और उसमें आप मोस्टली देख सकते हो कि Ketone तो नहीं दिखाएंगे क्योंकि Ketone के पास अल्फा एच मिल जाता है। अब आपने देखा कि कैनिजारो में क्या करवाना है, जो भी आपका रिएक्टेंट है उसका एक बार ऑक्सीडेशन, एक बार रिडक्शन, और आपने देखा मोस्टली इसमें एल्डिहाइड रिएक्शन दिखाएगा। तो अगर मैं आपको याद दिलाता हूँ कि जब आपने अल्कोहल चैप्टर किया था तो आपने देखा था कि अल्कोहल का ऑक्सीडेशन करने पर क्या बनता है, एल्डिहाइड, जब माइल्ड डालते हो, और जब उसमें और स्ट्रॉन्ग डाल देते हो तो क्या बन जाता है, कार्बोक्सिलिक एसिड बन जाता है। अब यहाँ पे रिएक्शन हो रहा है एल्डिहाइड का, तो अगर एल्डिहाइड का ऑक्सीडेशन कराओगे तो क्या बनाओगे, कार्बोक्स, और एल्डिहाइड का अगर रिडक्शन कराओगे तो क्या बनाओगे, अल्कोहल। मतलब आपको कुछ नहीं करना है, जब भी एल्डिहाइड दिया है तो एक बार एल्डिहाइड से कार्बोक्सिलिक बना दोगे एक बार, और एक बार एल्डिहाइड से अल्कोहल। तो एल्डिहाइड से जब आपने कार्बोक्सिलिक बनाया तो उसका आपने ऑक्सीडेशन करवा दिया, एल्डिहाइड से जब आपने अल्कोहल बनाया तो आपने उसका रिडक्शन, तो आपने करवा दिया क्या, डिसप्रोपोर्शनेट रिएक्शन, मतलब कि कैनिजारो रिएक्शन। बस आपको ध्यान रखना है कि कार्बन नंबर चेंज नहीं करना है, बाकी मेरे को जो बोला है बना देंगे। तो यहाँ पे आपको एल्डिहाइड है, एक कार्बन है, तो एक कार्बन वाला आपने क्या किया, कार्बोक्सिलिक एसिड बना दिया, और यहाँ पे आप सॉल्ट बनाते हो क्योंकि आपने यहाँ एल्कली लिया है, तो सी ओ ओ एच ना लिख के जो भी यहाँ पे मेटल आयन है वो आप यहाँ लगा देते हो, तो सी ओ ओ के हो गया यहाँ पे, तो ये हो गया पोटेशियम फॉर्मेट, नाम याद रखना। दूसरा, आपने एक एल्डिहाइड से तो कार्बोक्सिलिक बना दिया, एक से आप क्या बनाओगे, अपना अल्कोहल बनाओगे, तो वही एक कार्बन वाला आपने अल्कोहल बना दिया मिथेनॉल। फिर इसको देख लो, एक बार आप इसका कार्बोक्सिलिक बनाओगे तो क्या बनेगा, बेंजोइक एसिड, लेकिन यहाँ पे क्योंकि एल्कली था तो इसलिए यहाँ पे सॉल्ट बन गया सोडियम बेंजोनोइट। सिमिलरली यहाँ पे आप एक बार इसका अल्कोहल बनाओगे तो आपका बन गया बेंजाइल अल्कोहल। ठीक है, देखो कार्बन नंबर चेंज नहीं करना, मतलब यहाँ पे बहुत लोग ये बना देंगे फिनॉल, फिनॉल नहीं बनाना, देखो यहाँ पे कार्बन कम हो गया, ठीक है, ये गलती नहीं करनी, आपको कार्बन नंबर सेम रखना है। यहाँ पे बेंजीन में जितने कार्बन और एक कार्बन यहाँ पे है, तो इसलिए आपको यहाँ पे बेंजाइल अल्कोहल बनाना था, ये आपको ध्यान देना है। बहुत लोग ये बेसिक चीज़ समझ के गलती कर देंगे, नंबर ऑफ कार्बन चेंज नहीं होना चाहिए, ऐसे बनाना है कि नंबर ऑफ कार्बन चेंज, इसलिए यहाँ पे बेंजाइल अल्कोहल बनाया ना कि फिनॉल। सिमिलरली यहाँ पे तो आपको कुछ नहीं करना था, बेंजोइक एसिड बनाना था, और क्योंकि यहाँ पे अल्कोहल है इसलिए यहाँ पे सॉल्ट बन गया सोडियम बेंजोनाइट। तो ये आपने करवा दिया कैनिजारो रिएक्शन। अब बात कर लेते हैं हम लोग जो हमने रिएक्शन बहुत पहले से पढ़ी हुई है, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। सबसे पहले हाइड्रोकार्बन में देखा था हमने, तो इसकी बेसिक थी कि कब एक्टिवेटिंग ग्रुप इसको बोलते हैं, डीएक्टिव इसको बोलते हैं, क्या करता है, पैरा डायरेक्टिंग होता है, मेटा डायरेक्टिंग होता है, ऑर्थो डायरेक्टिंग होता है, तो उसी को उसी को हम लोग को यहाँ पे फिर देखना है। अगर मैं आपको बोलता हूँ मुझे बताओ कि सी एच ओ ग्रुप है, एक्टिवेटिंग या डीएक्टिवेटिंग, तो आपको सबसे पहले जैसे मैंने समझाया था आपको, क्या इसमें आपको लोन पेयर दिख रहा है, नहीं दिख रहा है, मतलब ये एक्टिवेटिंग तो नहीं होगा। यहाँ पे आपको दिख रहा है कि कार्बन एक मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम से जुड़ा है और वो पाई बॉन्ड से जुड़ा है, तो मतलब ये कैसा आपका डी, ये मैंने आपको बताया था। इसी तरीके से आप एन ओ टू पहचानते थे, उसके साथ भी यही था, एन अपने से ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव का एटम से जुड़ा था पाई बॉन्ड से, इसलिए ये भी क्या था अपना डीएक्टिवेटिंग ग्रुप था। सिमिलरली आपका एल्डिहाइड भी आपका डीएक्टिवेटिंग ग्रुप है। डीएक्टिवेटिंग ग्रुप कैसे डायरेक्टिंग होते थे, तो मेटा डायरेक्टिंग होते, इसलिए ये कैसा हो गया, मेटा डायरेक्टिंग हो गया। तो सिंपल ये सारे कंसेप्ट हैं, इसमें आपको कुछ भी याद नहीं करना है। तो अगर मैं आपको बेंजल्डिहाइड में ये रिएजेंट डाल के देता हूँ तो आपको पता है ये रिएजेंट क्या, कौन सा इलेक्ट्रोफाइल निकाल के देता है, एनओ टू निकाल के देता है। एनओ टू आप कहाँ लगाओगे, ये डिसाइड करता था ये ग्रुप, और ये ग्रुप कैसा डायरेक्टिंग है, मेटा डायरेक्टिंग है, तो इसलिए आपने मेटा पे क्या लगा दिया, सिंपल, खत्म। तो अब आते हैं हम लोग इंटेक्स क्वेश्चन पे, और इसमें सबसे पहला क्वेश्चन क्या है कि हम लोग को न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन के अकॉर्डिंग इसको अरेंज करना है। ठीक है, तो मैंने यहाँ पे पहले से अरेंज कर दिया, मैं आपको समझाता हूँ कैसे करना है। अगर आपको याद है न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन एकदम स्टार्ट में हमने पढ़ा था दो कंडीशन हमने देखनी पड़ती है, एक इलेक्ट्रॉनिक रीजंस और एक स्टेरिक रीजन। इलेक्ट्रॉनिक रीजन में क्या था कि अगर इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप लगा होगा तो वो पॉजिटिव चार्ज को कम करेगा, पॉजिटिव चार्ज को कम करेगा तो न्यूक्लियोफाइल अटैक करना नहीं चाहेगा, क्योंकि न्यूक्लियोफाइल को क्या चाहिए, पॉजिटिव चार्ज चाहिए कार्बन पे। और इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप जो है चार्ज को बढ़ाता है, पॉजिटिव चार्ज को बढ़ाता है, इसलिए न्यूक्लियोफाइल इजीली अटैक करता है। पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट हमने देखा था कि जितना ज़्यादा बल्कि ग्रुप होगा स्टेरिक हिंड्रेंस उतना ज़्यादा होगा और न्यूक्लियोफाइल को आने में दिक्कत, ठीक है। इसी दो रीजन के कारण हमने वहाँ देखा था Ketone का एल्डिहाइड से कम होता है न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन का रेट ऑफ, ठीक है। तो अगर डायरेक्टली देखोगे तो एल्डिहाइड हमेशा ज़्यादा होगा Ketone से, पहला पहला पॉइंट तो ये ध्यान रखो। तो कभी भी आपको जब भी कंपेयर करने आएगा तो एल्डिहाइड Ketone आएगा तो आप कंपेयर कर सकते हो। सबसे पहले देखना कि एल्डिहाइड कहाँ है, Ketone क्या है। तो आपको दिख रहा है कि यहाँ पे एल्डिहाइड है, एल्डिहाइड है, Ketone, Ketone, तो थ्री और फोर तो पीछे ही होंगे, ठीक है। आप पता करना है कि सबसे पीछे कौन होगा, तो सबसे पीछे आपको दिख रहा है कि ब्यूटेनॉन सबसे ज्यादा बल्कि ग्रुप्स यहाँ पे मिलेंगे आपको, ठीक, इसलिए फोर सबसे पीछे होगा स्टेरिक रीजन के कारण। उससे आगे थ्री होगा क्योंकि आपको पता है टू और वन तो थ्री से ज्यादा ही होंगे क्योंकि दोनों एल्डिहाइड है, ये आपने कंफर्म कर लिया। अब टू और वन में आगे कौन होगा, अब इसमें आप दो तरीके से देख सकते हो। एक इथेनॉल में आपका स्टेरिक हिंड्रेंस कम है क्योंकि छोटे ग्रुप्स लगे हैं तो इसलिए इसका न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन ज्यादा होगा। दूसरा देख सकते हो कि इसमें जो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है वो भी कम है एज कंपेयर टू प्रोपेनल, इसलिए इथेनॉल का जो है आपका न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन ज्यादा होगा। ऐसे आपको कंपेयर कर लेना था। अब आते हैं हम लोग मेन क्वेश्चन जो कि सेकंड नंबर ही ज्यादा इंटरेस्टिंग है इससे, उसको हम लोग देखते हैं। सबसे पहले आपको दिख रहा है कि एल्डिहाइड, एल्डिहाइड, एल्डिहाइड और आपका यहाँ पे Ketone, तो Ketone सबसे कम होगा, तो इसलिए मैंने लिख दिया देखो फोर नंबर तो सबसे पीछे। अब हम लोग को तीनों एल्डिहाइड में कंपेयर करना था, तो इसका मैंने स्ट्रक्चर बना दिया है। पहला अपना बेंजल्डिहाइड है, दूसरा अपना पी टोल्यू एल्डिहाइड है और पी नाइट्रो बेंजल्डिहाइड है, ठीक है, ये तीन बना दिए मैंने। अब आपको क्या देखना था इसमें, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप लगा है या फिर इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप। आपको दिख रहा है कि सी एच थ्री जो है इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है, तो प्लस चार्ज को कम करेगा, तो ये तो इनके मुकाबले सबसे पीछे चला जाएगा, इसलिए टू नंबर देखो सबसे फोर के बाद जो ज्यादा है वो आपका। उसके बाद हम लोग को वन और थ्री में कंपेयर करना था, तो आपको दिख रहा है कि एन ओ टू क्या है, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है, तो पॉजिटिव चार्ज को बढ़ाएगा, तो इससे भी ज्यादा न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन ये दिखाएगा, इसलिए आपका थ्री सबसे आगे आ गया और वन से इस तरीके से आपको कंपेयर करना है। यही दो कंसेप्ट, कौन चार्ज को बढ़ाएगा और कहाँ पे स्टेरिक हिंड्रेंस ज्यादा है। अब आते हैं हम लोग इंटेक्स क्वेश्चन के एट पॉइंट फाइव पे, और आपने देखा था कि जब भी न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन कराते थे तो उसमें हमने देखा था अमोनिया एन एच डेरिवेटिव्स के साथ कैसे न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन करवाना है, तो वही सेम रिएक्शन हमको यहाँ पे करना है। अगर आपको याद है क्या करते थे इसमें, कुछ नहीं, एच टू हटाओ, ठीक है, यहाँ से ओ हटाओ, एच टू निकल जाएगा और एन को डबल बॉन्ड के साथ जोड़ दो, ठीक है, तो आपका कुछ ऐसा दिखेगा, ये बना के दिखाता हूँ मैं, डबल बॉन्ड एन के साथ जुड़ गया तो एन एच टू हट चुका है, ओ एच, ये आपका अच्छा। आगे चलते हैं, यहाँ पे देखो एन एच टू आपको सिर्फ एक जगह दिख रहा है, तो यहाँ से आपका एच टू हटेगा, यहाँ से ओ हटेगा और जुड़ जाएगा, ये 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 double bond N N H benzene या एन ओ, ठीक है, दिख रहा है कि नहीं, ठीक। आगे चलते हैं, इसको देखते हैं। देखो यहाँ पे भी अपना कार्बोनिल ग्रुप है और यहाँ पे देखो, यहाँ पे दिक्कत क्या है कि यहाँ दो एन एच टू, तो कौन सा एन एच टू यूज करते हो? मैंने आपको यहाँ पे समझाया था जब हमने सेमी कार्बाजाइड वाला एग्जाम्पल लिया था कि उस एच टू को आपको यूज करना है जिसमें डीलोकलाइजेशन ऑफ इलेक्ट्रॉन नहीं है। जैसे यहाँ पे अगर देखोगे तो ये जो लोन पेयर है, लोन पेयर सिग्मा पाई के साथ रेजोनेंस में, इसलिए डीलोकलाइज है, लेकिन ये लोन पेयर नहीं है, इसलिए आपको यहाँ से अटैक करवाना है। तो आपको जहाँ प्रोडक्ट बनेगा वो ऐसा दिखेगा, R C H double bond C H C, यहाँ और एच रहेगा यहाँ पे क्योंकि डबल बॉन्ड हो तो हट जाएगा। उसके बाद ये अटैक होगा इधर से, तो यहाँ पे एन, ये एच टू हट गया, एन एच, सॉरी यहाँ पे डबल बॉन्ड आएगा, ठीक, N H C double bond O N H two, ये बना आपका, ठीक है। ऐसे आपको प्रोडक्ट बनाना है, ये हमने ऑलरेडी सीख लिया, मैं बस सॉल्व करके दिखा रहा हूँ। उसके बाद यहाँ पे कुछ नहीं, कार्बोनिल ग्रुप आपको दिख रहा है, ऑक्सीजन है, यहाँ से ओ हटाओगे, यहाँ पे आप एच टू हटाओगे, जोड़ दोगे, ये बन गया सी डबल वन से आपका एन जुड़ गया, C H two C H three, और इस कार्बन पे क्या था आपका सी एच थ्री था, इसको यहाँ लिख दिया, ये बन गया। बस इस तरीके से आपको प्रोडक्ट बनाना। मैं जितने भी आपने रिएक्शंस किए थे सबके एप्लीकेशन भी देख लिए, और यहाँ पे आपका एल्डिहाइड Ketone का जितना भी केमिकल रिएक्शन था वो खत्म होता है। अब बचा बस इस चैप्टर में कार्बोक्सिलिक एसिड। काफ़ी बड़ा चैप्टर है, इसमें थोड़े रीजेंट्स कंफ्यूजिंग है, तो इसमें आपको बार बार करना पड़ेगा याद, तभी ये हो पाएगा। तो इसमें इसलिए मैंने जब भी अभी जो आपको वीडियो बना के दी थी जिसमें मैंने revision का बताया था, उसमें बोला था कि एल्डिहाइड Ketone कार्बोक्सिलिक एसिड को अलग से रिवाइज करना, एक चैप्टर को अकेले करना, क्योंकि इसमें टाइम लगेगा और क्योंकि इसमें कंसेप्ट काफ़ी सारे हैं और यहीं से आपको घुमाएंगे वो लोग, ठीक है। तो इसमें बार बार चीज़ों को अप्लाई करो तभी आपको याद होगा कि किस रिएजेंट में क्या करना है और कैसे आपको प्रोडक्ट बनाना है, आपको पता होना चाहिए। तो चलो बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक टेक केयर, पढ़ते रहो और इसको शेयर करो अपने दोस्तों के साथ जिनको नहीं पता है कि Heuristic जैसी सीरीज भी एग्जिस्ट करती है, ठीक है। चलो बाय।